दोस्तों, इस वीडियो में हम पूरा भौतिक विज्ञान, जो विज्ञान का आपका सिलेबस है, जहां से प्रश्न आते हैं, पूरा भौतिक विज्ञान कवर करेंगे। आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स दिया है वहां पे लिंक हमने दे रखा है टेलीग्राम का लोअर पीसीएस के लिए, आप उसको ज्वाइन कर लीजिए। बाकी अन्य ग्रुप्स में भी इसका पीडीएफ मैं दे दूंगा, बहुत महत्वपूर्ण है। तो वैज्ञानिक यंत्र और उपकरण जो महत्वपूर्ण है देख लीजिए। अल्टीमीटर किसके लिए? यह ऊंचाई मापक यंत्र है जिसका उपयोग विमानों में किया जाता है ऊंचाई मापने के लिए, अल्टीमीटर। ऑडियोमीटर यह ध्वनि की तीव्रता का मापन करता है। एनीमोमीटर वायु शक्ति और वायु की गति को मापने वाला यंत्र है एनीमोमीटर। आमीटर दोस्तों, इससे विद्युत धारा को मापा जाता है। ऐसे पूछ सकता है विद्युत धारा किससे मापा जाता है, तो आमीटर से। वायुमंडलीय दाब को मापने वाला यंत्र कौन है? बैरोमीटर। उष्मीय विकिरण को मापने का यंत्र बोलोमीटर, याद रखिएगा बोलोमीटर उष्मीय विकिरण को मापने का यंत्र है। क्रोनोमीटर क्या है? यह यंत्र जलयानों पर लगा होता है जिससे सही समय का पता लगता है, ठीक है, जलयानों पे सही समय का पता लगाने के लिए क्रोनोमीटर। क्रेस्कोग्राफ, ये पौधों की वृद्धि को मापने का यंत्र है क्रेस्कोग्राफ। साइक्लोट्रॉन, थोड़ा मैं तेजी से चल रहा हूं क्योंकि लंबा थोड़ा सा है। साइक्लोट्रॉन इस यंत्र की सहायता से आवेशित कणों को त्वरित करते हैं, ठीक है, गति प्रदान करते हैं साइक्लोट्रॉन से। साइटोट्रॉन, देखिए साइक्लोट्रॉन और साइटोट्रॉन अलग अलग हैं। साइटोट्रॉन कृत्रिम मौसम उत्पन्न करने में काम आने वाला यंत्र साइटोट्रॉन है। फैदोमीटर मीटर यह समुद्र की गहराई मापने का यंत्र है। फैदम, कितने फैदम गहराई है ये। ग्रेविमीटर यह पानी की सतह पर तेल की उपस्थिति ज्ञात करने में प्रयोग होता है। ग्रेविमीटर पानी की सतह पर तेल की उपस्थिति ज्ञात करने के लिए। गाइगर मूलर काउंटर यह किसी रेडियो एक्टिव स्रोत से निकलने वाले विकिरण की गणना करता है। गीगर या गाइगर मूलर काउंटर से किसी रेडियो एक्टिव पदार्थ है उस स्रोत से निकलने वाले विकिरण की गणना इससे की जाती है। गायरोस्कोप, इसका प्रयोग घूमती हुई वस्तुओं की गति मापने के लिए किया जाता है गायरोस्कोप। हाइड्रोमीटर यह द्रवों की आपेक्षिक घनत्व को मापने का यंत्र है। हाइग्रोमीटर, देखिए हाइड्रो और हाइग्रो में अंतर है। हाइग्रोमीटर यह वायुमंडल की आर्द्रता को मापने वाला यंत्र है। हिप्सोमीटर क्या है? यह द्रवों की क्वथनांक को ज्ञात करने वाला यंत्र है हिप्सोमीटर। अब विभिन्न उपकरणों की बात करेंगे और उनसे ऊर्जा किस रूप से किस रूप में परिवर्तित होती है, बहुत पूछता है। यह भी पूछेगा आपकी परीक्षा में तो आना ही आना है। विद्युत बल्ब या विद्युत ऊर्जा से ऊष्मा एवं प्रकाश ऊर्जा में बदलता है। विद्युत ऊर्जा को ऊष्मा एवं प्रकाश ऊर्जा में बदलता है विद्युत बल्ब।
विद्युत सेल दोस्तों यह रासायनिक जो बैटरी होती है रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करती है। फोटो वोल्ट या फोटो इलेक्ट्रिक सेल क्या करती है? प्रकाश ऊर्जा से वैद्युत ऊर्जा, प्रकाश ऊर्जा से वैद्युत ऊर्जा, फोटो इलेक्ट्रिक सेल, या फिर इसकी जगह पे आप सौर सेल भी कह सकते हैं इसको, ठीक है। डायनमो यांत्रिक ऊर्जा से वैद्युत ऊर्जा, डायनमो जो होता है। अच्छा, मोटर वैद्युत ऊर्जा से यांत्रिक, ये इन दोनों में अंतर समझिएगा, ठीक है। डायनमो यांत्रिक ऊर्जा से वैद्युत ऊर्जा, मोटर वैद्युत ऊर्जा या विद्युत मोटर भी देता है या मोटर देगा वैद्युत ऊर्जा से यांत्रिक ऊर्जा में। माइक्रोफोन क्या करेगा? ध्वनि ऊर्जा से वैद्युत ऊर्जा। इसके साथ ही माइक्रोफोन को लाउड स्पीकर के साथ पढ़िए, इसमें कंफ्यूजन होती है। माइक्रोफोन क्या करेगा? ध्वनि ऊर्जा को वैद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करेगा। वहीं लाउड स्पीकर क्या करेगा? वैद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में परिवर्तित करेगा, ठीक है। और सितार जो है दोस्तों यांत्रिक ऊर्जा से ध्वनि ऊर्जा, ये याद रखना है आपको, यांत्रिक ऊर्जा से ध्वनि ऊर्जा सितार। और इंजन ऊष्मा से यांत्रिक ऊर्जा, इंजन ऊष्मा से यांत्रिक ऊर्जा में कन्वर्ट करता है, ऊष्मा ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में। लैक्टोमीटर किस काम आता है दोस्तों? दूध की शुद्धता का मापन करने के लिए लैक्टोमीटर का प्रयोग करते हैं। मैनोमीटर, इससे गैसों का दाब ज्ञात करते हैं मैनोमीटर से। और मैक मीटर से यह यंत्र वायु की गति को ध्वनि की गति के पदों में मापता है, अर्थात वायु की गति ध्वनि के गति के पदों में कितना है, मैक मीटर यह ज्ञात करता है। मैक संख्या होती है उसमें यह ज्ञात करता है। पेरिस्कोप दोस्तों यह क्या है? मुख्यतः पनडुब्बी में प्रयुक्त होता है। इसकी सहायता से समुद्र की सतह का आकलन किया जाता है। पेरिस्कोप से समुद्र की सतह का आकलन किया जाता है, पनडुब्बी में यह प्रयुक्त होता है। फिर है पायरोमीटर। उच्च ताप का मापन पायरोमीटर से किया जाता है। बहुत उच्च ताप है तो उसका मापन पायरोमीटर से। रेन गेज, यह वर्षा का मापक यंत्र है। रेन गेज, रेन से वर्षा होती है, रेन गेज वर्षा मापक यंत्र है। कितनी तीव्रता की वर्षा हुई, कितनी सेंटीमीटर वर्षा हुई। सिस्मोग्राफ या भूकंप के झटकों का स्वतः ही ग्राफ चित्रित हो जाता है, वह एक प्रकार से भूकंप मापक है सिस्मोग्राफ, ग्राफ बनाता है। स्फिग्मोमैनोमीटर यह रक्त दाब का मापन करता है। टेलीस्कोप दूर स्थित वस्तुएँ देखी इससे जा सकती हैं, उसका मापन करता है, दूर स्थित वस्तुएँ। ट्रांसफार्मर दोस्तों एसी विद्युत धारा के वोल्टेज को कम या अधिक किया जाता है। एसी ये याद रखिएगा कि जो अल्टरनेटिंग करंट है एसी केवल उसमें प्रयुक्त होता है। ट्रांसफार्मर क्या करता है? विद्युत धारा के वोल्टेज को कम या अधिक करता है। अब प्रमुख चिकित्सकीय उपकरण एवं उनकी विधियाँ, प्रयोग क्या है? पेसमेकर, हृदय की गति कम हो जाने पर उसे सामान्य स्थिति में लाया जाता है पेसमेकर के द्वारा। इस उपकरण की सहायता से हृदय में नियमित रूप से स्पंदन तथा धमनियों में रक्त प्रवाहित होता है। इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफ ईसीजी इसको कहते हैं, ये क्या करता है? हृदय संबंधी बीमारियों का पता लगाया जाता है इससे। इलेक्ट्रोएन्सेफेलोग्राफ।
ईईजी, ये क्या करता है? मस्तिष्क संबंधी बीमारियों का निरूपण होता है। ऑटो एनालाइजर, इसका प्रयोग ग्लूकोज, यूरिया, कोलेस्ट्रॉल इत्यादि की इससे जांच की जाती है। सीटी स्कैन दोस्तों, इसके द्वारा संपूर्ण शरीर के किसी भाग में असामान्यता या रोग का पता लगाया जाता है। बायोप्सी क्या होता है? कैंसर की जांच करने की एक विधि होती है। एलिसा टेस्ट क्या होता है? एड्स परीक्षण के लिए प्रयोग होता है। ट्यूबोक्टॉमी क्या होता है? ट्यूब, ट्यूबेक्टॉमी, स्त्री की नसबंदी को ट्यूबेक्टॉमी कहते हैं। इसमें अंड उत्पन्न नहीं हो पाता है। वैसेक्टॉमी क्या होता है? पुरुष की नसबंदी को वैसेक्टॉमी कहते हैं। याद रखिएगा, ट्यूबेक्टॉमी स्त्री संबंधित है, वैसेक्टॉमी पुरुष से। तो शुक्राणु ले जाने वाली नली को काट या बांध दिया जाता है इसमें। ऑटोप्सी क्या है? मृतक शरीर की जांच या पोस्टमार्टम को ऑटोप्सी कहते हैं। विज्ञान संबंधी शब्द संक्षेप जो बार बार पूछे जाते हैं, लेजर, इसका पूर्ण रूप क्या है? Light amplification by stimulated emission of radiation. Maser का क्या पूर्ण रूप है? Microwave amplification by stimulated emission of radiation. LPG का पूर्ण रूप क्या है? लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, द्रवित पेट्रोलियम गैस। सीएनजी का पूर्ण रूप कंप्रेस्ड नेचुरल गैस। बीएमआई का पूर्ण रूप ये बहुत बार पूछा गया है, बॉडी मास इंडेक्स। एड्स का पूर्ण रूप क्या है? Acquired immuno deficiency syndrome. SIM का पूर्ण रूप क्या है? Subscribers identity module, subscribers identity module. MNR का क्या पूर्ण रूप है? Magnetic nuclear resonance, magnetic nuclear resonance, ठीक, एमएनआर। फिर है रडार। रडार का पूर्व, रडार का पूर्ण रूप क्या है? Radio detection and ranging. Sonar का पूर्ण रूप क्या है? Sound navigation and ranging. AC का पूर्ण रूप क्या है? Alternating current. CFC का पूर्ण रूप क्या है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन। एलएसडी का पूर्ण रूप क्या है? Lysergic acid diethylamide, diethylamide, lysergic acid diethylamide. DDT क्या है? इसका पूर्ण रूप dichloro diphenyl trichloroethene, dichloro diphenyl trichloroethene. ATM का पूर्ण रूप ऑटोमेटेड टेलर मशीन। एमआरआई बहुत बार पूछा गया, मैग्नेटिक रिजोनेंस इमेजिंग। सीएफएल का पूर्ण रूप कॉम्पैक्ट फ्लोरोसेंट लैंप। एलईडी का पूर्ण रूप लाइट इमिटिंग डायोड। यह भी प्रश्न जो है विज्ञान के प्रमुख आविष्कार, आविष्कारकर्ता, यह भी बार बार पूछता है, याद रखिए। इंसुलिन बैंटिंग, इंसुलिन की खोज बैंटिंग ने की। हृदय परिवर्तन डॉक्टर क्रिश्चियन बर्नार्ड। हैजे का टीका, देखिए ये सब चीजें आपको बार बार पढ़नी है, रटनी है, ये बार पूछा जाएगा, ठीक है। हैजे का टीका रॉबर्ट कोच।
आरएनए आर्थर वर्ग एवं James Watson, DNA James Watson तथा क्रिक, वाटसन या वाटसन तथा Crick, penicillin sir Alexander Fleming, रक्त परिवहन की खोज विलियम हार्वे, होम्योपैथिक चिकित्सा हैनीमैन, चेचक का टीका एडवर्ड जेनर, टीबी की चिकित्सा रॉबर्ट कोच, हाइड्रोफोबिया या रेबीज लुई पाश्चर। आप हाइड्रोफोबिया से कंफ्यूज मत होइएगा, रेबीज का टीका Louis Pasteur. Vitamin A McClellan, vitamin B McClellan, vitamin C Hughes Holcutt, vitamin D F G Hopkins, bacteria जीवाणु ल्यूवेन हॉक, विषाणु वायरस की खोज इवानोव्स्की, पोलियो का टीका John Salk, polio drop Albert Sabin, polio टीका पोलियो ड्रॉप याद रखिएगा, polio drop Albert Sabin, BCG का गर्भ निरोधक गोलियाँ पिनेकस, बीसीजी का टीका यूरिन कॉलमेट, बेरी बेरी की चिकित्सा आइजक मैन, मलेरिया की चिकित्सा doctor Ronald Ross, genetic code हर sir Har Gobind Khorana, DDT doctor Paul Muller, aspirin Dresser. परमाणु भट्टी की खोज या एटॉमिक रिएक्टर की खोज एनरिको फर्मी, एरोप्लेन वायुयान की खोज राइट बंधु, बाइसिकल के Macmillan, computer Charles Babbage, barometer Torricelli, computer electronic computer की ब्रेनर्ड इंकर्ट व मैन्युअली ने। ठीक है, कंप्यूटर का वैसे खोज चार्ल्स बेबेज ने किया था, लेकिन इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का खोज ब्रेनर्ड इंकर्ट व मैन्युअली। तो इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर पूछेगा तो आप यह ऑप्शन टिक करेंगे। Printing press J Gutenberg, radar Taylor एवं यंग, टेलर भी अलग से पूछता है, यंग भी अलग से पूछता है, तो आप याद रखिएगा, अगर दोनों साथ पूछ लेगा तो कोई दिक्कत नहीं। Safety lamp sir Humphry Davy, television John Logie Baird या जेएल बेयर्ड, लिफ्ट एलिवेटर की खोज एलिशा ग्रेविस ओटिस, रेखा गणित की स्थापना यूक्लिड, रेखा गणित की खोज, telescope Galileo, revolver Colt, theory of relativity सापेक्षिकता का सिद्धांत आइंस्टाइन, अंधों के लिखने पढ़ने की लिपि लुई ब्रेल, गुरुत्वाकर्षण इसीलिए ब्रेल लिपि कहते हैं उसको, गुरुत्वाकर्षण गति के नियम न्यूटन ने दिए, लॉगरिथम या लघुगणक की खोज जॉन नेपियर, क्रेस्कोग्राफ की खोज जेसी बोस, जो जगदीश चंद्र बोस थे भारत के, उन्होंने, सिलाई मशीन इलियास हो। अब विद्युत चुंबकीय तरंगों की बात कर लें। विद्युत चुंबकीय तरंगे जैसे प्रकाश तरंगे होती हैं दोस्तों, इनके संचरण संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। ये तरंगे निर्वात में चल सकती हैं, प्रकाश की गति से चलती हैं तथा अनुप्रस्थ प्रकार की तरंगे होती हैं। प्रकाश विद्युत चुंबकीय तरंगों के रूप में यह संचारित होता है। हालाँकि आपको जो जानना है फैक्ट, रात्रि दृष्टि उपकरण में प्रयोग किया जाता है किसका? अवरक्त तरंगों का, इंफ्रारेड रेज का। आंतों के रोगों के निदान में प्रयोग किया जाता है एक्स किरणों का।
सीटी स्कैन करने में प्रयोग में लाई जाती है एक्स किरणें। क्रिस्टल की संरचना जानने के लिए प्रयुक्त होती है एक्स किरणें या एक्स रेज। जो गामा और जो किरणें हैं उनके तरंग दैर्ध्य, अन्य बातें जान लेते हैं। गामा किरणों की तरंग दैर्ध्य क्या है? दस एंगस्ट्राम से एक एंगस्ट्राम तक। इसकी वेधन क्षमता दोस्तों सबसे अधिक होती है। इसका उपयोग पूछता है सबसे अधिक वेधन क्षमता तो गामा किरणों की। इसका उपयोग नाभिकीय अभिक्रिया तथा कृत्रिम रेडियो धर्मिता में की जाती है। एक्स किरणों की क्या होती है तरंग दैर्ध्य परिसर एक एंगस्ट्राम से सौ एंगस्ट्राम तक। चिकित्सा एवं औद्योगिक क्षेत्र में प्रयोग किया जाता है। पराबैंगनी किरण का सौ एंगस्ट्राम से चार हजार एंगस्ट्राम तक। अदृश्य लिखावट को देखने में, अंगुली के निशानों का पता लगाने में, नकली करेंसी का पता लगाने में, प्रकाश वैद्युत प्रभाव को उत्पन्न करने में और बैक्टीरिया को नष्ट करने में पराबैंगनी किरणों का प्रयोग होता है। दृश्य किरणें दोस्तों चार हजार एंगस्ट्राम से अठहत्तर सौ एंगस्ट्राम, इससे हमें वस्तुएँ दिखलाई, जो दृश्य विकिरण है इससे हमें वस्तुएँ दिखलाई पड़ती हैं। औरक किरण जो औरक किरणों का तरंग दैर्ध्य दोस्तों अठहत्तर सौ एंगस्ट्राम से दस की power seven, ten to the power seven angstrom होता है। ये किरणें उष्मीय विकिरण है, ये जिस वस्तु पर पड़ती हैं उसका ताप बढ़ जाता है। उसका उपयोग कोहरे में फोटोग्राफी करने एवं रोगियों की सेकाई करने में, टीवी के रिमोट कंट्रोल में किसका प्रयोग किया जाता है? अवरक्त किरणों का, इंफ्रारेड रेज का। अब रेडियो तरंगे दो तरह की होती हैं, लघु और दीर्घ। तो लघु रेडियो तरंगे या हर्टजियन तरंगे जिनको कहते हैं, इनका जो तरंग दैर्ध्य होता है दस ten to power seven angstrom से ten to power ten angstrom तक होता है। ये रेडियो, टेलीविजन एवं टेलीफोन में इसका उपयोग होता है। वहीं दीर्घ रेडियो तरंगे दोस्तों दस की घाते दस एंगस्ट्राम से दस घाते फोर्टीन एंगस्ट्राम तक सबसे अधिक दीर्घ रेडियो तरंगों की तरंग दैर्ध्य होती है। इसका उपयोग जो है रेडियो एवं टेलीविजन में उपयोग होता है। ठीक है, तो सबसे अधिक जो तरंग दैर्ध्य है दीर्घ रेडियो तरंगों की है या रेडियो तरंगों की, और सबसे कम जो है वो गामा किरणों की होती है। ठीक है, ये आपको याद रखना है। श्रव्यता की सीमा अर्थात जो सुनने की हमारी सीमा है, कितने हर्ट्ज तक की वेव हम सुन सकते हैं, तो 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज तक। और 20 हर्ट्ज से 20,000 हर्ट्ज वाली तरंगें कहलाती हैं श्रव्य तरंगें, जिसे हम सुन सकते हैं। 20 हर्ट्ज से नीचे की आवृत्ति वाली ध्वनि तरंगें अवश्रव्य या अपश्रव्य इंफ्रासोनिक वेव्स कहलाती हैं। 20,000 हर्ट्ज से अधिक आवृत्ति वाली ध्वनि तरंगें कहलाती हैं पराश्रव्य। हम पराश्रव्य और अपश्रव्य दोनों तरंगे नहीं सुन सकते हैं। पराश्रव्य तरंगों के उपयोग क्या है दोस्तों? संकेत भेजने में, समुद्र की गहराई मापने में, गठिया रोग के उपचार में, मस्तिष्क का ट्यूमर का पता लगाने में इसका प्रयोग किया जाता है। चमगादड़ उड़ते समय किस प्रकार की तरंगे उत्पन्न करता है? पराश्रव्य तरंगे। पराश्रव्य तरंग सबसे पहले एक सीटी द्वारा किसने उत्पन्न की थी? तो गाल्टन ने। सोनार जो होता है उसमें कौन सी ध्वनि तरंगों का प्रयोग होता है? सोनार में क्या है? समुद्र में गहराई का पता लगाया जाता है, किसी वस्तु का पता लगाया जाता है, तो पराश्रव्य तरंगों का प्रयोग किया जाता है। जब ध्वनि एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो ध्वनि की चाल तथा तरंग दैर्ध्य, देखिए याद रखिएगा, ये सब बदल जाती है, लेकिन क्या बदलता नहीं है? तो आवृत्ति, आवृत्ति नहीं बदलती, फ्रीक्वेंसी नहीं चेंज हो जाती होती है। तो आपको याद रखना है, ध्वनि की चाल अर्थात वेग बदल जाता है, चाल बदल जाती है, तरंग दैर्ध्य बदल जाती है, लेकिन आवृत्ति अपरिवर्तित रहती है। विभिन्न माध्यमों में ध्वनि की चाल होती है भिन्न भिन्न, ठीक है, भिन्न भिन्न चाल होती है। किसी, किस, किसी माध्यम में ध्वनि की चाल निर्भर करती है माध्यम की प्रत्यास्थता, इलेस्टिसिटी एवं घनत्व पर। ध्वनि की चाल का मान सबसे अधिक होता है ठोस में, जितना ज्यादा घनत्व रहेगा उतना ज्यादा ध्वनि की चाल रहेगी। माध्यम का तापमान बढ़ने पर ध्वनि की चाल का मान बढ़ जाता है, तापमान बढ़ा दिया जाए तो ध्वनि की चाल का मान बढ़ जाता है, याद रखिएगा। दाब के मान में वृद्धि या कमी होने पर गैस में ध्वनि का चाल का मान अपरिवर्तित रहता है, दाब से कोई फर्क नहीं पड़ता यानी, लेकिन ताप से पड़ता है, ताप बढ़ाने पर चाल बढ़ जाती है, ठीक है। आर्द्रता का मान बढ़ने पर ध्वनि की चाल बढ़ जाती है, तो आर्द्रता का भी इफेक्ट पड़ता है। किसका इफेक्ट नहीं पड़ता है? दाब का। देखिए ध्वनि का गमन नहीं होता है तो निर्वात में ध्वनि का गमन नहीं होता है। पराध्वनि विमान सुपरसेन सोनिक प्लेन की गति होती है ध्वनि की चाल से अधिक, ठीक। हल्की गैस में ध्वनि की चाल भारी गैस में ध्वनि की चाल से अधिक होगी। देखिए एक बात याद रखिएगा कि गैसों में जो ध्वनि घनत्व बढ़ने पर, गैसों में घनत्व बढ़ेगा तो ध्वनि की चाल घटेगी, ठीक है। तो गैसों में ये रूल फॉलो नहीं होता जो हमने आपको बताया। गैसों में घनत्व बढ़ेगा तो ध्वनि की चाल घटेगी। तो हल्की गैस में इसीलिए, क्योंकि हल्की गैस का घनत्व तो कम होता है, इसलिए ध्वनि की चाल हल्की गैस में भारी गैस की तुलना में अधिक होती है। ध्वनियों को हालांकि इतना पूछेगा नहीं ध्वनियों, लेकिन याद रखिएगा ध्वनियों के लक्षण होते हैं इंटेंसिटी अर्थात तीव्रता, तारत्व अर्थात पिच और गुणता, ये तीनों ध्वनि के लक्षण हैं। ध्वनि के किस लक्षण, देखिए पूछता है ध्वनि के किस लक्षण के कारण ध्वनि हमें धीमी अथवा तेज सुनाई पड़ती है, तो ये तीनों ऑप्शन दे देगा, तीव्रता, तारत्व, गुणता और चौथा कुछ और दे देगा। तो किसके कारण? तीव्रता के कारण ध्वनि, ध्वनि हमें धीमी और तेज सुनाई पड़ती है। और ध्वनि के किस लक्षण के कारण ध्वनि को मोटी या पतली हम सुनते हैं, तीक्ष्ण सुनते हैं, तो तारत्व के कारण। किसके कारण समान तीव्रता व समान तारत्व की ध्वनियों में अंतर प्रतीत होता है? गुणता। ठीक है, गुणता के कारण हम यह जान पाते हैं कि अंतर पता कर पाते हैं समान तीव्रता या समान तारत्व की ध्वनियों में। ठीक है, ध्वनि का तारत्व किस पे निर्भर कर, करता है? उसकी फ्रीक्वेंसी पर। मोटी ध्वनि का तारत्व कम होता है, बारीक ध्वनि का तारत्व ज्यादा होता है या पतली ध्वनि का तारत्व अधिक होता है। किसी हॉल में ध्वनि स्रोत को एकदम से बंद कर देने के बाद भी ध्वनि का कुछ देर तक सुनाई देता कहना देना कहलाता है अनुरणन। क्या कहलाता है? अनुरणन। सिनेमा हॉल की दीवारों पर थर्माकोल का प्रयोग किया जाता है किसके लिए? अनुरणन से बचाव के लिए। संगीत के कारण खिड़की के शीशों का टूट जाना एवं सैनिकों के एक ताल में परेड करने से पुल का टूटना किसके कारण, किस घटना कारण? रेजोनेंस के कारण घटित होता है, अनुनाद के कारण। रेडियो के कार्य करने का सिद्धांत किस पर आधारित है? विद्युत चुंबकीय अनुनाद पे, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेजोनेंस पर। दिन की अपेक्षा रात में ध्वनि का दूर तक सुनाई देना किसके कारण है? ध्वनि के अपवर्तन के कारण है। ध्वनि दिन में अपवर्तित उतना नहीं हो पाती, लेकिन रात में अपवर्तित होती है। बंद कमरों में भी ध्वनि का सुनाई देने का कारण क्या है? ध्वनि का विवर्तन। बंद कमरों में भी ध्वनि सुनाई देती है, इसीलिए। पास के रेडियो स्टेशनों का प्रसारण कभी-कभी साफ नहीं सुनाई देता, जिसका क्या कारण है? विनाशी व्यतिकरण, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस। समुद्र में साइलेंस जोन या नीरव क्षेत्र का होना किसके कारण है? विनाशी व्यतिकरण के कारण, विनाशी व्यतिकरण के कारण। अच्छा, ये बार बार पूछता है कि प्रतिध्वनि सुनाई देने के लिए श्रोता एवं परावर्तक सतह के बीच की न्यूनतम दूरी कितनी होनी चाहिए? तो 17 मीटर या 16.6 मीटर, याद रखिएगा। इसके स्थान पे 17 मीटर ही पूछता है तो वही सही होगा। तो न्यूनतम 16.6 मीटर या 17 मीटर लगभग, ठीक है। प्रतिध्वनि क्या है? किसी दीवार के पास आप बोलते हैं तो आवाज आपको रिफ्लेक्ट होकर, परावर्तित होकर सुनाई पड़ती है, तो उसमें न्यूनतम दूरी कितनी होनी चाहिए सही सही सुनाई देने के लिए, स्पष्ट सुनाई देने के लिए? तो 16.6 मीटर लगभग। और प्रतिध्वनि का कारण क्या है? ध्वनि का परावर्तन। किसी भी ध्वनि का प्रभाव हमारे कानों में कितने समय तक रहता है? एक बटे दस सेकेंड, अर्थात सेकेंड के एक बटे दसवें भाग तक। ये कुछ माध्यमों में ध्वनि की चाल दी है, इसको आप देख लीजिए। कार्बन डाइऑक्साइड में 260, वायु में 332 मीटर पर सेकेंड है, ठीक है, मीटर पर सेकेंड। भाप में 405, अल्कोहल में 1213, ये जीरो डिग्री सेल्सियस बता रहा है। हाइड्रोजन बारह सौ उनहत्तर, पारा 1450, जल चौदह सौ तिरानवे, समुद्री जल 1533 और लोहा दोस्तों 5130, कांच 5640, एल्यूमिनियम में सबसे ज्यादा 6420।
कुछ ध्वनियों की तीव्रता का स्तर, तीव्रता डेसिबल में जो मापा जाता है, पूछता भी अक्सर, साधारण बातचीत की तीव्रता कितनी होती है? 30 से 40 डेसिबल। फुसफुसाहट की तीव्रता 1500 15 से 20 डेसिबल। जोर या गुस्से में बातचीत की तीव्रता 50 से 60 डेसिबल। ट्रक या मोटरसाइकिल की 90 से 100 डेसिबल, आर्केस्ट्रा की 100 डेसिबल, प्रेस की 100 से 105 डेसिबल, विद्युत मोटर की 110, रॉकेट की 160 से 170, सायरन की 110 से 120, जेट विमान की 140 से 150, मिसाइल की 180 से 190, बिजली की कड़क की 125। अब प्रकाश में आगे चलते हैं, निकट दृष्टि दोष। इस दोष में क्या होता है, व्यक्ति नजदीक की वस्तु को देख लेता है परंतु दूर स्थित वस्तु को स्पष्ट नहीं देख पाता। देखिए वो उल्टा होता है, निकट दृष्टि दोष दिखा है लेकिन ये निकट दिखता है, निकट में कोई दोष नहीं है, निकट वाले में दूर वाले में दोष, अर्थात दूर की वस्तु स्पष्ट नहीं दिखाई पड़ती। इसका निवारण उपयुक्त फोकस दूरी का अवतल लेंस, क्या अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है, कॉन्केव लेंस का प्रयोग किया जाता है। दूर दृष्टि दोष हाइपरमेट्रोपिया जिसको कहते हैं या लॉन्ग साइट डेडनेस कहते हैं। इस दोष में व्यक्ति दूर की वस्तु देख लेता है परंतु नजदीक की वस्तु को स्पष्ट नहीं देख पाता है। इसके निवारण के लिए, उपचार के लिए उपयुक्त फोकस दूरी का उत्तल लेंस, कॉन्वेक्स लेंस का प्रयोग होता है। जरा दृष्टि दोष में पूछता है किस लेंस का प्रयोग होता है, इसमें क्या होता है, व्यक्ति को दूर एवं नजदीक दोनों प्रकार की वस्तुएँ स्पष्ट रूप से दिखाई नहीं पड़ती हैं। इसके निवारण के लिए द्विफोकसी बाईफोकल लेंस का प्रयोग किया जाता है। इसमें ऊपर अवतल लेंस एवं नीचे वाला लेंस उत्तल होता है, ये दोनों आपस में जुड़े होते हैं। दृष्टि वैषम्य या अबिंदुकता जिसको कहते हैं, एस्टिग्मेशन, एक एस्टिग्मेटिज्म। इस दोष में व्यक्ति ऊर्ध्वाधर एवं क्षैतिज रेखाओं में अंतर नहीं कर पाता है। इसके निवारण के लिए सिलेंड्रिकल लेंस या बेलनाकार लेंस का प्रयोग होता है। आगे किसी लेंस की फोकस दूरी का व्युत्क्रम लेंस की क्षमता क्या, व्युत्क्रम क्या कहलाता है, लेंस की क्षमता। जो फोकस दूरी होती है एफ होता है, उसका व्युत्क्रम वन बाई एफ लेंस की क्षमता कहलाता है। इसका मात्रक होता है डायोप्टर। धूप के चश्मे की क्षमता कितनी होती है, जीरो डायोप्टर, शून्य डायोप्टर होती है। उत्तल लेंस की क्षमता धनात्मक जबकि अवतल लेंस की क्षमता ऋणात्मक होती है। दर्पण से जो प्रश्न आते हैं ज्यादातर, उत्तल दर्पण का प्रयोग कहाँ होता है, तो उत्तल दर्पण का प्रयोग दोस्तों ड्राइवर के बगल में, सड़क पर ड्राइवर के बगल में क्या अर्थात जो बगल वाला साइड मिरर होता है जिसको देख, जिसमें देखता है पीछे आने वाली गाड़ियों को वह, ठीक है, तो उसमें क्या होता है, उत्तल दर्पण का प्रयोग होता है। सड़क पर लगे परावर्तक लैंपों में भी उत्तल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। अवतल दर्पण का प्रयोग सोलर कुकर, गाड़ियों की हेडलाइट में, सर्च लाइट में, दाढ़ी बनाने में या दाढ़ी बनाने में बड़ी फोकस दूरी वाला अवतल दर्पण उपयोग प्रयोग होता है। इसके अलावा चिकित्सक या डॉक्टर जो कान, नाक, गले की जांच करता है उसमें जो दर्पण का प्रयोग होता है अवतल दर्पण होता है।
वाहनों की हेडलाइटों में परवलयिक दर्पणों का प्रयोग, परवलयिक दर्पणों, अवतल दर्पण ही होता है एक प्रकार का, उसका प्रयोग किया जाता है। समतल दर्पण, प्लेन मिरर दोस्तों, इससे संबंधित जो प्रश्न आते हैं, यदि दो समतल दर्पण समानांतर स्थित हों, अर्थात एक दूसरे के समानांतर स्थित हों, तो उनके बीच कोई वस्तु रखी जाए तो उसकी प्रतिबिंब की संख्या कितनी होगी? अनंत होगी, अनंत प्रतिबिंब बनेंगे। यदि कभी आप जाते होंगे सैलून में, आप देखते होंगे आपके जब आमने सामने समानांतर दो दर्पण रखे होते हैं तो पता नहीं कि देखते जाइए खत्म नहीं होगा, अनंत आपके प्रतिबिंब उसमें होंगे। यदि दो समतल दर्पण लंबवत स्थित हो तो उनके बीच रखी वस्तु के प्रतिबिंबों प्रतिबिंबों की संख्या तीन होगी, ठीक है, अगर लंबवत रखे हों। रंगों संबंधित प्रश्न, प्राथमिक रंग कौन कौन से हैं पूछता है अक्सर, लाल हरा नीला, लाल हरा नीला। प्रकाश का रंग निर्भर करता है किस पर? तरंग दैर्ध्य पर। तरंग दैर्ध्य से निर्धारित होता है प्रकाश का रंग क्या है। सबसे अधिक तरंग दैर्ध्य होती है लाल रंग की। जब प्रकाश के लाल, हरा व नीला रंगों का समान अनुपात में मिलाया जाता है तो परिणामी रंग क्या होता है? सफेद। प्रिज्म से गुजरने पर सबसे अधिक विचलन दर्शाता है बैंगनी रंग। किसी अन्य वीडियो में हम आपको बता देंगे पूरा एक ग्राफ कि रंग को आप कैसे पता करोगे, यहाँ कौन होगा, यहाँ कौन होगा, यहाँ होगा, यहाँ यहाँ कौन दो के मिलने से कौन कौन बनेगा, ठीक है, किसके मिलने से क्या क्या बनेगा, ये सब हम आपको उसमें बता देंगे। तो सबसे अधिक प्रिज्म से गुजरने पर सबसे अधिक विचलन कौन दर्शाएगा? बैंगनी रंग की तरंग। क्यों? किस, क्योंकि इसका तरंग दैर्ध्य सबसे कम होता है। जिसका सबसे अधिक होगा अर्थात लाल रंग का, उसका विचलन सबसे कम होगा, ठीक है। किसी अपारदर्शी वस्तु का रंग उस रंग के कारण होता है जिससे वह परावर्तित करता है। अर्थात जैसे कोई पीली कलर की वस्तु आपको दिख रही है, इसका मतलब वो पीले कलर की तरंग को वह परावर्तित कर रहा है, ठीक है। इसीलिए कोई चीज पीला या हरा हरा दिखाई देगी, अर्थात हरे कलर को परावर्तित कर रही है। हरे पत्तों वाला पौधा लाल प्रकाश में देखने पर दिखाई देगा काला, याद रखिएगा। यदि किसी पीली वस्तु को लाल प्रकाश में देखा जाए तो वह कैसी दिखाई देगी? काली। हम आपको बताया ना कि हम कल आपको एक वीडियो में वो बता देंगे कि किसके मिलने से कौन सा रंग बनता है। इससे आपको यह प्रश्न हल हो जाएँगे सब। इंद्रधनुष में रंगों की संख्या है कितनी? सात। इंद्रधनुष में किनारों पर कौन कौन से रंग होते हैं? एक तरफ आर होगा, रेड होगा, एक तरफ बैगनी होगा, वी होगा, ठीक है, विबग्योर। एक उत्तल दर्पण से बनने वाला प्रतिबिंब होगा सदैव वस्तु से छोटा, आभासी एवं सीधा। पूछता है प्रश्न, याद रखिएगा। समतल दर्पण से बनने वाला प्रतिबिंब वस्तु के बराबर होगा, आभासी होगा और पार्श्व उल्टा होगा। किस दर्पण का प्रयोग वस्तु का आवर्धित, आभासी एवं सीधा प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए किया जाता है? तो अवतल दर्पण का।
एक अवतल लेंस से बनने वाला प्रतिबिंब होगा सदैव आभासी। उत्तल लेंस द्वारा आभासी प्रतिबिंब वस्तु की किस स्थिति में बनता है? जब वस्तु प्रकाशिक केंद्र तथा फोकस के बीच होती है। आप घबराइए मत, ये सभी प्रश्न पूछता नहीं, लेकिन थोड़ा सा जिक्र कर दे रहे हैं, मान लीजिए पूछ लेता है तो याद रहेगा। प्रश्न पूछेगा आपसे ये कि किस माध्यम में प्रकाश की चाल क्या होती है, तो निर्वात में सबसे अधिक होती है, याद रखिएगा। निर्वात में वायु की चाल या वायु का वेग, सॉरी प्रकाश का वेग सबसे अधिक होता है कितना? तीन, तीन गुणते दस, ten to the power eight metre per second. जल की, जल में कितना होता है? Two point two five into ten power eight. तारपीन के तेल में two point zero four into ten to the power eight और कांच में two into ten to the power eight. चारों रहेगा तो सबसे कम पूछेगा तो कांच, सबसे अधिक पूछेगा तो निर्वात। पूर्ण आंतरिक परावर्तन के उदाहरण पूछता है, हीरे का चमकना किसका उदाहरण है? पूरा पूर्ण आंतरिक परावर्तन का। रेगिस्तान में मृग मरीचिका जो बनती है पूर्ण आंतरिक परावर्तन का। ठंडे देशों में मरीचिका ऑप्टिकल फाइबर कार्य करता है प्रकाश के पूर्ण आंतरिक परावर्तन पे। पेट के अंगों की जानकारी के लिए एंडोस्कोपी जो प्रयोग की जाती है उस वो इसी पर आधारित है पूर्ण आंतरिक परावर्तन पे। आसमान का नीला दिखाई देना, और देखिए ये तो हो गया पूर्ण आंतरिक परावर्तन पे। आसमान का नीला, लाल या किसी भी कलर का दिखाई देना, सूर्योदय एवं सूर्यास्त के समय सूर्य के आसपास लाल दिखाई देना, ये सभी प्रकाश के प्रकीर्णन के कारण होता है। अंतरिक्ष से आकाश का रंग किस, किस रंग का दिखाई देता है? काले रंग का। चंद्रमा से आकाश का रंग दिखाई देता है काला। यदि पृथ्वी पर वायुमंडल नहीं होता तो आकाश का रंग नीले के बजाय कैसा दिखता? काला। जब प्रकाश एक माध्यम से दूस-, दूसरे माध्यम में जाता है तो तीव्रता, वेग, तरंग दैर्ध्य परिवर्तित हो जाते हैं और आवृत्ति अपरिवर्तित। देखिए हमने बताया ध्वनि में भी और वही प्रकाश में आवृत्ति अपरिवर्तित रहेगी, फ्रीक्वेंसी परिवर्तित नहीं होगी। प्रकाश के अपवर्तन से संबंधित घटनाएँ कौन-कौन सी है? तारों का टिमटिमाना पूछता है, तारों का टिमटिमाना किस, किस क्रिया के कारण होता है? प्रकाश के अपवर्तन के। जल से भरे पात्र में पड़े सिक्के का उठा हुआ नजर आना, जल से भरे पात्र में पड़ी छड़ का टेढ़ा दिखाई देना और जल का तालाब कम गहरा दिखाई देने का कारण क्या है? प्रकाश का अपवर्तन। प्रिज्म में प्रकाश के विभिन्न रंगों का विभाजन होना भी अपवर्तन की क्रिया कारण होता है। मानव आँख की रेटिना पर प्रतिबिंब बनता है कैसा? वास्तविक तथा उल्टा। याद रखिएगा, मानव आँख के रेटिना पर प्रतिबिंब वास्तविक तथा उल्टा बनेगा। आँखों में बाहर से पड़ने वाले प्रकाश को नियंत्रित करता है कौन? आइरिस। मनुष्य की आँख में किसी वस्तु का प्रतिबिंब जिस भाग पर बनता है वह क्या कहलाता है? दृष्टि पटल। दृष्टि पटल पर प्रतिबिंब बनता है। प्रकाश में ध्रुवण की घटना से यह सिद्ध होता है कि प्रकाश तरंगे क्या हैं? अनुप्रस्थ।
मोटर कारों में हेडलाइट की चकाचौंध को हटाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? याद रखिएगा, पोलेराइड प्रयोग किए जाते हैं। थ्री डी फ़िल्में देखने के लिए प्रयोग किए जाने वाले चश्मों में प्रयोग होते हैं पोलेराइड, ठीक है ना, जिससे प्रकाश का जो प्रभाव होता है वो चकाचौंध नहीं रहती है। पृथ्वी पर दूरस्थ वस्तुओं को देखने के लिए प्रयुक्त उपकरण है पार्थिव दूरदर्शक, टेरेस्ट्रियल टेलीस्कोप, पूछा भी गया था यूपी ट्रिपल एस सी में। प्रकाश के किसी अवरोध के किनारों पर मुड़ने की घटना को प्रकाश का विवर्तन कहते हैं। पनडुब्बी के अंदर से बाहर की वस्तुओं को देखने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? पेरिस्कोप का, यह भी पूछा गया है। अगला है, पृथ्वी की घूर्णन गति बढ़ जाए तो वस्तुओं के भार पर प्रभाव पड़ेगा। वस्तुओं के भार पर क्या प्रभाव पड़ेगा? अगर घूर्णन गति बढ़ जाए तो ध्रुवों के अतिरिक्त प्रत्येक स्थान पर वस्तुओं के भार में क्या हो जाएगी? कमी हो जाएगी। क्यों? गुरुत्वाकर्षण जो गुरुत्वीय त्वरण है उसके मान में कमी होने के कारण तो भार में कमी हो जाएगी अगर घूर्णन गति बढ़ जाए। पृथ्वी की घूर्णन गति कम हो जाए तो क्या होगा? इसका उल्टा हो जाएगा। वस्तुओं के भार पर ध्रुवों के अतिरिक्त प्रत्येक स्थान पर वस्तुओं के भार में वृद्धि हो जाएगी। तो ध्रुवों में जो ध्रुवों के पर भार रहेगा वो अपरिवर्तित रहेगा, ये आपको याद रखना है, ठीक है। पृथ्वी पर की प्रत्येक स्थिति में ध्रुवों पर भार अपरिवर्तित रह रहा है। पृथ्वी पर भार का मान अक्षांश के साथ साथ होता है, अर्थात जीरो डिग्री अक्षांश पर सबसे कम भार होगा क्योंकि गुरुत्वीकरण गुरुत्वीय त्वरण का मान सबसे कम होगा, और ध्रुवों पर गुरुत्वीय त्वरण का मान सबसे अधिक होगा तो वहाँ भार सबसे अधिक होगा। लिफ्ट के ऊपर जाने पर उस पर स्थित वस्तु का आभासी भार क्या हो जाएगा? बढ़। तो लिफ्ट जब ऊपर जाएगी तो उस पर जो वस्तु स्थित होगी उसका आभासी भार बढ़ जाता है। लिफ्ट के नीचे जाने पर उस वस्तु पर स्थित वस्तु का आभासी भार कम हो जाता है। दुर्घटनावश अगर लिफ्ट टूट जाए तो उस पर स्थित वस्तु भारहीन हो जाती है। लिफ्ट के समान चाल से ऊपर या नीचे जाने पर उस पर स्थिति स्थित वस्तु का आभासी भार वास्तविक भार के बराबर होगा, अर्थात अपरिवर्तित होगा अगर एक समान चाल से जाए, ठीक है। तो अगर त्वरित रहेगी तब तो ऊपर जाने पर क्या होगा? वस्तु का आभासी भार बढ़ा प्रतीत होगा। लिफ्ट अगर नीचे जाएगी त्वरण से, अर्थात चाल में परिवर्तन होगा, तो उस पर स्थित वस्तु का आभासी भार कम हो जाएगा। लेकिन अगर एक समान चाल से जाए, उसमें त्वरण न रहे, तो वास्तविक भार के बराबर ही होगा, अपरिवर्तित यानी रहेगा। जंग लगने पर लोहे के भार में क्या परिवर्तन होगा? लोहे के भार में वृद्धि हो जाती है। याद रखिएगा, पूछता है जंग लगने पर लोहे के भार में क्या परिवर्तन परिवर्तन होता है? लोहे का भार बढ़ जाता है।
चुंबकत्व देख लेते हैं, अनुचुंबकीय पदार्थ, पैरामैग्नेटिक सब्सटेंसेज, वे पदार्थ होते हैं जो चुंबकीय क्षेत्र में रखे जाने पर क्षेत्र की ही दिशा में मामूली से अर्थात थोड़ा बहुत चुंबकित हो जाते हैं, खिंच जाते हैं तथा किसी शक्तिशाली चुंबक के सिरे के समीप लाए जाने पर पूर्णतः आकर्षित हो जाते हैं। इसके उदाहरण कौन-कौन है याद रखिएगा, platinum, sodium, potassium, oxygen, aluminium, manganese, chromium. लौह चुंबकीय पदार्थ क्या होते हैं? जो बहुत तेजी से आकर्षित होते हैं। ये कौन होते हैं? लोहा, कोबाल्ट, निकेल। ठीक। प्रतिचुंबकीय पदार्थ, डायमैग्नेटिक सब्सटेंसेज, वे पदार्थ होते हैं जो चुंबकीय क्षेत्र में रखे जाने पर क्षेत्र की विपरीत दिशा में मामूली से चुंबकित अर्थात खींचते नहीं है बल्कि विपरीत दिशा में हो, प्रतिचुंबकित हो जाते हैं, उनको प्रतिचुंबक कहते हैं, डायमैग्नेटिक कहते हैं। प्रतिकर्षण होता है इसमें। इसका उदाहरण क्या है? चांदी, सोना, जिंक, जल, हाइड्रोजन, कॉपर, हीरा, वायु, नमक, ये सभी प्रतिचुंबकीय पदार्थ हैं। किसी चालक तार में विद्युत धारा प्रवाहित करने पर इसके चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है। चुंबक के चारों ओर का वह क्षेत्र जिसमें चुंबकीय प्रभाव का अनुभव होता है वो चुंबकीय क्षेत्र कहलाता है। विद्युत के बारे में देख लीजिए, पूछता है जो विद्युत धारा एक अदिश राशि है। कौन सा विद्युत यंत्र उच्च एसी वोल्टेज को निम्न एसी वोल्टेज में एवं निम्न एसी वोल्टेज को उच्च एसी वोल्टेज में बदल देता है? तो ट्रांसफार्मर। ट्रांसफार्मर का काम ही होता है वोल्टेज में परिवर्तन करना, और ये केवल एसी में, अल्टरनेटिंग करंट में कार्य करता है, प्रत्यावर्ती धारा में। गैल्वेनोमीटर के द्वारा क्या पता लगाया जाता है? विद्युत धारा का। गैल्वेनोमीटर ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है। माइक्रोफोन। हीटर का तार किसका बना होता है? नाइक्रोम के तार का। ट्रांसफार्मर में किस धारा का प्रयोग होता है? तो केवल प्रत्यावर्ती धारा या अल्टरनेटिंग करंट का, एसी का। शुष्क सेल, ड्राई सेल में एनोड का कार्य करता है कार्बन का छड़। शुष्क सेल है एक प्राथमिक सेल। घरों में लगे बल्ब, ट्यूबलाइट, पंखे आदि किस क्रम में होते हैं? समानांतर क्रम में, पैरेलल क्रम में, पैरेलल ऑर्डर में। ट्रांसफार्मर का कार्य क्या होता है? वोल्टेज को कम या अधिक करना। फ्यूज तार की विशेषता याद रखिएगा, फ्यूज तार उसमें कम गलनांक एवं उच्च प्रतिरोध पाया जाता है। प्रत्यावर्ती धारा एसी को दिष्ट धारा में बदला जाता है किससे? दिष्टकारी धारा रेक्टिफायर द्वारा एसी को डीसी में। आदर्श वोल्टमीटर का प्रतिरोध होता है अनंत। जो आदर्श वोल्टमीटर होता है उसका प्रतिरोध अनंत होता है। घरों में दी जाने वाली विद्युत धारा की आवृत्ति होती है 50 हर्ट्ज। जो घरों में विद्युत धारा दी जाती है उसका 50 हर्ट्ज आवृत्ति होती है। विद्युत प्रेस में भी, जैसे हीटर में उसी तरह विद्युत प्रेस में भी नाइक्रोम के तार का प्रयोग होता है। डायनेमो किस सिद्धांत पर कार्य करता है? विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर। यदि 1000 वाट के विद्युत बल्ब को एक घंटा जलाया जाए, पूछता है तो कितनी यूनिट विद्युत खर्च होगी? एक यूनिट। शुष्क सेल का कैथोड होता है जस्ते का, तड़ित चालक बना होता है तांबे का। जो तड़ित झंझा के बचाव, जो बिजली गिरती है उससे बचाव के लिए तांबे का प्रयोग किया जाता है तड़ित चालक में।
फ्यूज तार किसका बना होता है? तांबा, टिन व सीसा के मिश्र धातु का। एक किलो, ये हम अभी जब रसायन का वीडियो बनाएँगे उसमें पूरा बताएँगे। एक किलो वाट घंटा में कितने जूल होते हैं ये नहीं पूछेगा। विद्युत की सर्वाधिक सुचालक धातु कौन सी है? चांदी सबसे ज्यादा विद्युत सुचालक है। कौन सी अधातु विद्युत का चालक है? ग्रेफाइट एकमात्र अधातु है जो विद्युत का चालक है। विद्युत बल्ब का तंतु बना होता है टंगस्टन का। विद्युत बल्ब का तंतु टंगस्टन का बना होता है। विपरीत आवेशों के बीच कैसा बल लगता है? आकर्षण बल। जो विपरीत आवेश रहेंगे तो आप आकर्षित करेंगे। समान आवेशों के बीच प्रतिकर्षण होगा। अधिक वाट के बल्ब का प्रतिरोध होता है कम। जो अधिक वाट का बल होगा, जितना ज्यादा वाट रहेगा उतना ज्यादा वोल्टेज रहेगा, उतना ज्यादा प्रतिरोध कम रहेगा। विद्युत लेपन के लिए किस धारा का प्रयोग होता है? दिष्ट धारा का, अर्थात डीसी का। विद्युत फ्यूज परिपथ के साथ किस क्रम में जोड़ा जाता है? बहुत बार पूछा गया है, तो श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। गैल्वेनोमीटर को वोल्ट, वोल्ट मीटर में बदला जाता है किसके द्वारा? ये तो नहीं पूछेगा हालाँकि, लेकिन जानते रहिए गैल्वेनोमीटर के श्रेणी क्रम में उच्च प्रतिरोध का तार लगाकर गैल्वेनोमीटर को वोल्ट मीटर में बदला जाता है। गैल्वेनोमीटर को अमीटर में कैसे बदला जाएगा? समानांतर क्रम में कम प्रतिरोध का तार लगाकर। चालकों का ताप घटाने पर विद्युत चालकता क्या हो जाती है? अधिक हो जाए। जब ताप घटाएँगे चालकों का तो विद्युत चालकता उसकी बढ़ जाएगी। ताप घटाने पर, ताप बढ़ाएँगे तो चालकता भी घट जाएगी। ठीक, ताप बढ़ाने पर चालकता घट जाती है, ताप बढ़ घटाने पर चालकता बढ़ जाती है। ट्यूब लाइट में भरी होती है क्या? पारे की वाष्प व आर्गन गैस, पारा और आर्गन, ठीक है, ट्यूब लाइट में। अब अंतिम देख लीजिए, भारत का प्रथम परमाणु रिसर्च रिएक्टर का नाम क्या है? अप्सरा नाम है। यह भारत का प्रथम परमाणु रिसर्च रिएक्टर है। तापीय रिएक्टर में भारी जल का प्रयोग होता है मंदक के रूप में। भारी जल किस रूप में? मंदक के रूप में। इसके अलावा शीतलक के रूप में भी प्रयोग किया जाता है, याद रखिएगा। भारी जल का प्रयोग मंदक और शीतलक दोनों के रूप में किया जाता है। इसके अलावा न्यूट्रॉन का भी प्रयोग मंदक के रूप में, सॉरी कैडमियम की क्षण का भी प्रयोग न्यूट्रॉन मंदक के रूप में किया जाता है। भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र बार्क स्थित है कहाँ पे? ट्राम्बे में। भारत का प्रथम परमाणु विद्युत गृह क्या है? तारापुर परमाणु विद्युत गृह। याद रखिएगा, यह परमाणु विद्युत केंद्र ऊर्जा केंद्र है और यह परमाणु रिसर्च रिएक्टर अप्सरा है। अंतर है। भारत ने प्रथम परमाणु विस्फोट किया 18 मई 1974 में। तारों व सूर्य की ऊर्जा का स्रोत क्या है? नाभिकीय संलयन, न्यूक्लियर फ्यूजन। हाइड्रोजन, दो हाइड्रोजन के परमाणु मिलकर हीलियम बनाते हैं, हीलियम का नाभिक बनाते हैं। तो पर इससे नाभिकीय संलयन की प्रक्रिया से सूर्य में ऊर्जा उत्पन्न होती है, हाइड्रोजन बम एक प्रकार से बनता है। परमाणु बम किस सिद्धांत पर आधारित है? नाभिकीय विखंडन पे, और हाइड्रोजन बम नाभिकीय संलयन पे। परमाणु बम किस अभिक्रिया का उदाहरण है? अनियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया का। नियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया का उपयोग होता है नाभिकीय रिएक्टर या परमाणु भट्टी में। तारों में अक्षय ऊर्जा के स्रोत का कारण क्या है? हाइड्रोजन का हीलियम में परिवर्तन, वही जो सूर्य में ऊर्जा का स्रोत है। सूर्य भी एक प्रकार का तारा है। तापीय रिएक्टर में श्रृंखला अभिक्रिया को नियंत्रित करने के लिए प्रयोग करते हैं कैडमियम या बोरान की छड़ों का, ठीक है। तापीय रिएक्टर में शीतलक के रूप में जल का प्रयोग या भारी जल का प्रयोग करते हैं। फास्ट ब्रीडर रिएक्टर में शीतलक के प्रयोग में द्रवित सोडियम का प्रयोग किया जाता है फास्ट ब्रीडर रिएक्टर में, एफबीआर में। रेडियो आइसोटोप है, इनका प्रयोग किसके लिए किया जाता है? कार्बन 14 का जीवाश्मों की आयु ज्ञात करने में, कोबाल्ट सिक्सटी का कैंसर के उपचार में, यूरेनियम 238 का पृथ्वी तथा पुरानी चट्टानों की आयु का पता लगाने में, या यूरेनियम डेटिंग इसी को बोलते हैं। आयोडीन 131 का थायराइड ग्रंथि का विकार ज्ञात करने में तथा ब्रेन ट्यूमर के उपचार में। आयरन 59 का अरक्तता का रोग ज्ञात करने में, जो न्यूमोनिया होता है उसके लिए। सोड-, सोडियम 24 का परिसंचरण तंत्र में रक्त के थक्के का पता लगाने के लिए। तो याद रखिएगा, ये तो पूछा ही पूछा जाएगा। तो ये था पूरा फिजिक्स आपका। किसी भी परीक्षा में आप जाएंगे, यहाँ से प्रश्न आपके टोटल अगर 15, अ, पूछ रहा है, 99%, 90% से ऊपर आपके प्रश्न यहाँ से पूछे जाएंगे। तो आज के लिए बहुत बहुत इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए रसायन विज्ञान आज कंप्लीट करा देते हैं इस वीडियो में। जितने महत्वपूर्ण प्रश्न रसायन विज्ञान से पूछे जाते हैं, ये सभी परीक्षाओं में आपकी मदद करेंगे, एक ही वीडियो पर्याप्त होगा। फिलहाल जो 15 सितंबर को आप, आपको लोअर देना है, उसमें 50 नंबर में मैथ और साइंस है, तो साइंस का एक बड़ा पोर्शन, ज़्यादा प्रश्न आएंगे, इसलिए जो जो पूछा जा सकता है सब हमने इसमें सम्मिलित कर लिया है, सब इसमें आपको मिल जाएगा। आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अगर अभी तक लिंक नहीं ज्वाइन, ज्वाइन कर सके हैं टेलीग्राम का, तो वहाँ से ज्वाइन कर लिए। बहुत लोगों को दिक्कत आ रही है ज्वाइन करने में, तो उनको मैं बताना चाहता हूँ, उनको करना क्या है कि कॉपी करें, जो लिंक मैंने दिया है उसको कॉपी कर लें, ठीक है। कॉपी करने के बाद उसको टेलीग्राम पे जाकर के सर्च बॉक्स में पेस्ट कर दें और फिर सर्च करें, अपने आप आ जाएगा ग्रुप, और उसको ज्वाइन कर लें। चलिए शुरू करते हैं, तत्व से शुरू करते हैं। एलिमेंट, वह पदार्थ जो एक ही प्रकार के परमाणुओं से मिलकर बना है क्या कहलाता है? तत्व कहलाता है। तो एक ही प्रकार के परमाणुओं से मिलकर बना होता है। तत्व मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, धातु या अधातु। वर्तमान समय में 118 तत्वों की खोज की जा चुकी है। इनमें से 92, बानवे तत्व प्रकृति में पाए जाते हैं, जबकि शेष तत्व वैज्ञानिकों ने प्रयोगशाला में कृत्रिम रूप से संश्लेषित किए हैं, कृत्रिम रूप से बनाए हैं। मानव शरीर में दूसरा सर्वाधिक उपस्थित तत्व जो है क्या है? 18% कार्बन।
तो ये तो दूसरा सर्वाधिक उपस्थित तत्व है कार्बन, सबसे ज्यादा पाया जाता है मानव शरीर में कौन? ऑक्सीजन, ठीक है, सबसे ज्यादा ऑक्सीजन की मात्रा होती है, लेकिन दूसरे स्थान पे पूछा जा चुका है प्रश्न, कार्बन होता है। मानव शरीर में सर्वाधिक प्राप्त धातु तत्व, सबसे ज्यादा धातु तत्व कौन पाया जाता है मानव शरीर में? तो कैल्शियम, ठीक है, हड्डियों के निर्माण में, दांतों में, ठीक, इसका प्रयोग होता है, इसका इस्तेमाल या यह मौजूद होता है। मानव के हीमोग्लोबिन में पाया जाने वाला तत्व कौन है? लोहा। लौह तत्व हीमोग्लोबिन में पाया जाता है। पौधों के पर्णहरिम क्लोरोफिल में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? मैग्नीशियम। तो पूछता है अभी प्रश्न, सारे प्रश्न महत्वपूर्ण हैं। पौधों के क्लोरोफिल में पाया जाने वाला तत्व, बहुत लोग लौह लगा के आ जाते हैं, गलत हो जाता है, मैग्नीशियम। सबसे भारी धातु तत्व कौन सा है? सबसे भारी ऑस्मियम, ओएस, ऑस्मियम। सबसे भारी ठोस अधातु कौन सा है? एस्टेटिन। तो ये एस्टेटिन क्या है? अधातु है, सबसे भारी ठोस अधातु है। सबसे हल्की गैस अधातु कौन सी है दोस्तों? हाइड्रोजन सबसे हल्की गैस है। सबसे भारी गैस अधातु कौन सी है? रेडॉन, सबसे भारी। सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मक वाला तत्व कौन सा है? पूछता है कई बार, फ्लोरीन। सबसे अधिक विद्युत धनात्मक तत्व कौन है? सीजियम। ब्रह्मांड में सबसे अधिक पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? हाइड्रोजन। सूर्य में सबसे अधिक पाया जाने वाला तत्व वही हाइड्रोजन। तारों में भी सबसे अधिक पाया जाने वाला हाइड्रोजन। सबसे चमकदार धातु कौन, तत्व कौन सा है दोस्तों? प्लेटिनम, सबसे चमकदार। सबसे चमकदार और कठोर अधातु कौन सा है दोस्तों? हीरा सबसे चमकदार है और कठोर है, कार्बन का अपर रूप होता है। जल में रखा जाने वाला तत्व कौन सा है दोस्तों? पीला फास्फोरस। पीले फास्फोरस, पीला, लाल, सफेद, हरा दे देगा, लेकिन आपको याद रखना है पीले फास्फोरस को जल में रखा जाता है, बाहर अगर आएगा तेजी से अभिक्रिया करके विस्फोट हो जाता है। समुद्री घास में आयोडीन पाया जाता है। समुद्री घास में क्या पाया जाता है? आयोडीन पाया जाता है। सुरक्षित दिया सलाई में, जो दिया सलाई आप जलाते हैं, लाल फास्फोरस का प्रयोग किया जाता है। सौर सेलों में सिलिकॉन का प्रयोग किया जाता है। सिलिकॉन क्या है दोस्तों? यह एक अर्धचालक है। तो अर्धचालक कौन कौन से हैं? सिलिकॉन, जर्मेनियम, ये सभी क्या है? अर्धचालक है। तो मैक्सिमम सिलिकॉन का प्रयोग होता है क्योंकि ये ज्यादा इसकी उपलब्धता है। जर्मेनियम का भी प्रयोग किया जाता है। सबसे अधिक समस्थानिक वाला तत्व कौन है? पोलोनियम के सबसे ज्यादा समस्थानिक होते हैं। समस्थानिक मतलब जिनका परमाणु क्रमांक बराबर होता है लेकिन परमाणु भार में भिन्नता होती है। इसके कितने हैं? पोलोनियम के 27 समस्थानिक है। उच्चतम इलेक्ट्रॉन बंधुता वाला तत्व कौन सा है? क्लोरीन। इलेक्ट्रॉन बंधुता सबसे ज्यादा किसका है? क्लोरीन का। तत्व जो गर्म करने पर ऊर्ध्वपातित हो जाता है, ऊर्ध्वपातन हो जाता है आयोडीन। ऊर्ध्वपातन क्या होता है? डायरेक्ट अगर किसी चीज को जलाइए तो ठोस से अगर द्रव में न बदल के डायरेक्ट गैस में बदल जाए तो इसको ऊर्ध्वपातन की क्रिया कहते हैं। तो आ, आपका आयोडीन जो है जलाने पर गैस के रूप में परिवर्तित हो जाता है, द्रव में नहीं चेंज होता है। इसी तरह आपका कपूर है। आधुनिक आवर्त सारणी में गैसीय तत्वों की कुल संख्या कितनी है? जो आधुनिक आवर्त सारणी है उसमें गैसीय तत्व कितने हैं? तो कुल ग्यारह हैं। हीलियम और ऑक्सीजन का मिश्रण गोताखोरों द्वारा प्रयोग किया तो बोलते हैं कि गोताखोर किस, किन गैसों का मिश्रण प्रयोग करते हैं? हीलियम और ऑक्सीजन का। उपधातु में धातु एवं अधातु दोनों के गुण प्रकट हो। उपधातु क्या है? जिसमें धातु और अधातु दोनों का गुण प्रकट हो, ये उपधातु तत्व कहलाते हैं। ये कौन कौन से हैं? सिलिकॉन, जर्मेनियम, आर्सेनिक, एंटीमनी एवं टेल्यूरियम। सर्वाधिक गैसीय तत्वों का जो वर्ग है, सबसे ज्यादा गैस तत्व किसमें है? शून्य वर्ग में। इनको अक्रिय गैस तत्व भी कहा जाता है। एक परमाणु तत्व है अक्रिय गैस। ये अक्रिय गैसें अब परमा, एक परमाणु होती हैं। अक्रिय मतलब ये अभिक्रिया नहीं करती हैं किसी दूसरे तत्व के साथ, इसलिए इनको अक्रिय गैसें कहते हैं। इसमें helium, neon, argon, krypton, xenon और रेडान ये शामिल हैं। विद्युत का सबसे अच्छा सुचालक धातु तत्व कौन सा है? चांदी। चांदी सबसे ज्यादा विद्युत का सुचालक है। विद्युत की सुचालक अधातु कौन सी है दोस्तों? ग्रेफाइट। ग्रेफाइट ये अपवाद है, अर्थात एकमात्र अधातु है जो विद्युत की सुचालक है, नहीं तो अधातु जो होते हैं विद्युत के कुचालक होते हैं। सर्वाधिक आयनन विभव, आयनाइजेशन पोटेंशियल वाला तत्व कौन सा है? हीलियम। न्यूनतम आयनन विभव वाला तत्व सीजियम। सबसे अधिक क्रियाशील अधातु तत्व कौन सा है? सबसे ज्यादा क्रिया करता है कौन अधातु? फ्लोरीन। दूध में सर्वाधिक मात्रा में पाए जाने वाला तत्व कौन सा है? कैल्शियम सबसे ज्यादा पाया जाता है। जीवित मानव शरीर में सबसे कम पाए जाने वाला तत्व कौन सा है? मैग्नीज। जीवित मानव शरीर में सबसे कम मात्रा में पाए जाने वाले तत्व है मैग्नीज। वायु का प्रमुख घटक कौन सा है दोस्तों? नाइट्रोजन वायु का प्रमुख घटक है, सबसे ज्यादा, अर्थात सबसे ज्यादा मात्रा में नाइट्रोजन पाया जाता है। पृथ्वी की भूपर्पटी क्रस्ट में पाए जाने वाले तत्वों की प्रतिशतता घटते क्रम में निम्न है, अर्थात पृथ्वी की भूपर्पटी पर क्रस्ट में सबसे ज्यादा कौन सा तत्व पाया जाता है दोस्तों? ऑक्सीजन। फिर दूसरे स्थान देखिए, याद रखिएगा, दूसरे स्थान पे सिलिकॉन, तीसरे स्थान पे एल्युमिनियम, चौथे स्थान पे लोह। बाकी आपको याद न भी रहे तो कोई दिक्कत नहीं है। मानव शरीर में तत्वों की प्रतिशतता घटते क्रम में तो सबसे ज्यादा ऑक्सीजन हमने बताया, दूसरे स्थान पे कार्बन, फिर हाइड्रोजन, फिर नाइट्रोजन, फिर कैल्शियम, इस ढंग से सबसे कम मैग्नीशियम और फिर लोहा।
आगे बढ़ते हैं, रेडियो एक्टिविटी, रेडियो सक्रियता देख लेते हैं, इससे क्या क्या प्रश्न बन सकते हैं। रेडियो सक्रियता के खोजकर्ता कौन है? तो हेनरी बेकरेल। यूरेनियम के खनिज का क्या नाम है, अर्थात कहां से यूरेनियम पाया जाता है? पिच ब्लेंड से। रेडियो सक्रिय पदार्थों से निकलने वाली अदृश्य किरणों को क्या कहते हैं? रेडियो एक्टिव रेज। रेडियो सक्रिय किरणें कौन कौन सी हैं ये? Alpha, beta, gamma. इनमें सबसे कम वेधन क्षमता किसकी होती है? अल्फा किरणों की। सबसे ज्यादा वेधन क्षमता गामा किरणों की। सबसे अधिक वेधन क्षमता गामा किरणों की। इनमें धन आवेशित कौन से हैं? अल्फा किरणें। ऋण आवेशित कौन सी हैं? बीटा किरणें। और विद्युत की उदासीन अर्थात जिनमें कोई आवेश नहीं पाया जाता है तो गामा किरणें। अल्फा, बीटा, गामा किरणों में से सबसे अधिक वेग किसका होता है? गामा किरणों का। लघु तरंग दैर्ध्य वाली विद्युत चुंबकीय तरंगें कौन सी है दोस्तों? गामा किरणें। ये लघु तरंग दैर्ध्य वाली अर्थात तरंग दैर्ध्य इनकी सबसे कम होती है गामा किरणों की, याद रखिएगा। एक रेडियो एक्टिव पदार्थ की आधी मात्रा विघटित होने में लगा समय क्या कहलाता है? अर्ध आयुकाल। रेडियो एक्टिव पदार्थ की सक्रियता की इकाई क्या है? क्यूरी, अर्थात रेडियो एक्टिविटी की इकाई क्या है? क्यूरी। क्यूरी में मापते हैं इसको। सक्रियता के अन्य मात्रक कौन से हैं? रदरफोर्ड और बेकरेल भी ये माप, ये मात्रक मापक भी सक्रियता के मापक हैं। कोबाल्ट सिक्सटी को किन किरणों के उत्सर्जन के कारण विकिरण चिकित्सा में प्रयोग किया जाता है? कोबाल्ट सिक्सटी से गामा किरणों का उत्सर्जन ज्यादा मात्रा में होता है, इसलिए। मैडम क्यूरी को नोबेल पुरस्कार कितनी बार मिला है? दो बार इनको नोबेल पुरस्कार मिला है। रेडियम की खोज इन्होंने की थी, है ना। सिरके में अब अम्ल और क्षार से जो प्रश्न आते हैं, सिरके में कौन सा पाया जाता है अम्ल? एसिटिक अम्ल। नींबू में साइट्रिक अम्ल। अम्ल और अभी लास्ट में बता देता हूं किसमें क्या क्या अम्ल पाया जाता है। अम्ल और क्षार के मिलने से क्या बनता है? लवण। खट्टे दूध में क्या पाया जाता है? Lactic acid. क्या लैक्टोज कभी कभी दे देता है तो वो गलत हो, मिलान करने को आएगा लैक्टिक एसिड की जगह लैक्टोज दे देगा, तो लैक्टोज शर्करा है, वो अम्ल नहीं है, याद रखिएगा। खट्टे दूध में नहीं पाया जाता है, दूध में पाया जाता है, ठीक है। तो खट्टे दूध में लैक्टिक अम्ल। फलों के रसों को सुरक्षित रखने के लिए किस अम्ल का प्रयोग करते हैं? फार्मिक अम्ल का। खट्टे फलों में क्या पाया जाता है? साइट्रिक अम्ल। ग्लूटेमिक खट्टे फल जैसे आपका संतरा हो गया, मौसमी हो गया, इन सब में ग्लूटेमिक अम्ल का प्राकृतिक स्रोत क्या है? गेहूं। गेहूं से ग्लूटेमिक अम्ल पाया जाता है। खाद्य पदार्थों के परिरक्षण के लिए किस अम्ल का प्रयोग होता है? बेंजोइक अम्ल का, याद रखिएगा। विस्फोटक पदार्थ बनाने में किस अम्ल का प्रयोग होता है? सांद्र सल्फ्यूरिक अम्ल और सांद्र नाइट्रिक अम्ल का, ठीक।
संचायक बैटरियों में कई बार पूछा गया है, संचायक बैटरियों में किस अम्ल का प्रयोग होता है? सल्फ्यूरिक अम्ल का। अम्ल का पीएच मान कितना होता है दोस्तों? सात से कम, और क्षार का सात से आधा। अम्ल और क्षार में इसी से अंतर किया जाता है, पीएच मान सात से कम है तो वो अम्ल होगा, पीएच मान सात से अधिक है तो क्षार होगा, सात है तो लवण होगा। क्षार छूने में कैसा लगता है? साबुन जैसा लगता है। कई बार पूछा गया है, साबुन जैसा लगता है। फार्मिक अम्ल का उपयोग है फलों को संरक्षित करने में, चमड़ा उद्योग और रबड़ में फार्मिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है। सिरके का पीएच मान कितना होता है? 2.4 से 3.4 तक पीएच मान है ये। अम्ल स्वाद में कैसा होता है? खट्टा। अम्ल देखिए ये कई बार पूछा जाता है, अम्ल नीले लिटमस पेपर को किस रंग का कर देता है? लाल। क्षार लाल लिटमस पेपर को क्या कर देता है? नीला। जब चींटियाँ काटती हैं तो वे अंतःक्षेपित करती हैं, क्या निकालती हैं? फार्मिक अम्ल। कपड़े से जंग के धब्बे हटाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? ऑक्जेलिक अम्ल का। सोडा वाटर व कोल्ड ड्रिंक में कौन सा अम्ल पाया जाता है? कार्बोनिक अम्ल। सेब में कौन सा अम्ल पाया जाता है? मैलिक अम्ल। अंगूर में टार्टरिक अम्ल। अम्लराज एक्वारेजिया क्या होता है? तो थ्री अनुपाते वन का अनुपात में सांद्र हाइड्रोक्लोरिक अम्ल और सांद्र नाइट्रिक अम्ल का मिश्रण होता है अम्लराज, इसको अम्लराज बोलते हैं। पेट की अम्लीयता को दूर करने में प्रयोग करते हैं किसका? मिल्क ऑफ मैग्नीशिया। कई बार पूछा गया है मिल्क ऑफ मैग्नीशिया का, पेट की अम्लीयता को दूर करने में। वो अम्ल जो जल में पूर्णतः आयनित हो जाते हैं क्या कहलाते हैं? प्रबल अम्ल कहलाते हैं, जो पूर्णतः आयनित हो जाते हैं। प्रबल अम्ल के उदाहरण हाइड्रो हाइड्रोलिक हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, नाइट्रिक अम्ल, ये प्रबल अम्ल। वे अम्ल जो जल में केवल आंशिक रूप से आयनित होते हैं क्या कहलाते हैं? वीक एसिड, दुर्बल अम्ल। दुर्बल अम्ल कौन से हैं? अधिकांश जो कार्बनिक अम्ल होते हैं, जैसे एसिटिक अम्ल हुआ, बेंजोइक अम्ल हुआ, ये सभी दुर्बल अम्ल की श्रेणी में आते हैं। नींबू का पीएच मान दिया है 2.2 यहाँ पे। अच्छा, ईंधन का देख लेते हैं। वे पदार्थ जो जलाने पर ऊष्मा एवं प्रकाश उत्पन्न करते हैं क्या कहलाते हैं? ईंधन। ठोस व द्रव ईंधन की अपेक्षा गैसीय ईंधन हो, कैसे होते हैं? अच्छे होते हैं। जो गैसीय ईंधन है वो सबसे बेस्ट होते हैं, क्योंकि वो सबसे कम प्रदूषण करते हैं और ज्यादा इजी होते हैं वो प्रोसेसिंग में, प्रक्रिया में। कोयले के प्रकार कौन कौन से हैं? कितने प्रकार के कोयले हैं? एंथ्रासाइट, लिग्नाइट, बिटुमिनस और पीट, जिसमें सर्वोत्तम किस्म का जो कोयला होता है एंथ्रासाइट कोयला होता है। वायु की अनुपस्थिति में कोयले को गर्म करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? कोयले का भंजक आसवन। वायु की अनुपस्थिति में किस कोयले को हवा की अनुपस्थिति में जलाने पर क्या प्राप्त होता है? कोक, इसीलिए हवा की अनुपस्थिति में जलाया जाता है। रॉकेट ईंधन को क्या कहते हैं? प्रणोदक, कई बार आप नाम सुनते होंगे प्रोपेलेंट्स का। पेट्रोलियम गैस किसका मिश्रण होता है? ब्यूटेन, प्रोपेन और ईथेन का। अक्सर पूछता है पेट्रोलियम गैस में क्या होता है, तो ब्यूटेन, प्रोपेन और ईथेन। भविष्य का ईंधन कहते हैं किसको? हाइड्रोजन को। प्राकृतिक गैस के घटक हैं मीथेन व इथेन, ये प्राकृतिक गैस में पाए जाते हैं मुख्यतः। जीवाश्म ईंधन के उदाहरण कौन कौन से हैं? कोयला, पेट्रोल, डीजल, केरोसिन तेल और प्राकृतिक, ये सब जीवाश्मों से पाए जाते हैं। बायोगैस का मिश्रण, बायोगैस किसका मिश्रण होती है? मीथेन, कार्बन डाइऑक्साइड, हाइड्रोजन और हाइड्रोजन सल्फाइड का। तो अक्सर पूछता है कि बायोगैस में क्या क्या पाया जाता है, तो methane, carbon dioxide, hydrogen, hydrogen sulphide. भाप अंगार गैस किसका मिश्रण होता है? कार्बन मोनोऑक्साइड, याद रखिएगा, और हाइड्रोजन का। नाइट्रोजन और कार्बन डाइऑक्साइड के मिश्रण क्या कहते हैं? प्रोड्यूसर गैस कहते हैं। मिट्टी के तेल से बनने वाले गैसीय ईंधन को क्या कहते हैं? तेल गैस, ऑयल गैस कहते हैं। अपस्फोट रोधी यौगिक है, कल अक्सर पूछता है अपष्ट, अप, अपस्फोट रोधी कौन सा यौगिक है? टेट्राएथिल लेड। पेट्रोलियम की खोज सबसे पहले किसने की थी? कर्नल ड्रेक ने। गैसोहोल क्या होता है? पेट्रोल तथा अल्कोहल का मिश्रण होता है। अब धातु, अधातु और मिश्र धातु, धातुओं को देख लेते हैं, अधातुओं को मिश्र धातुओं। धातुओं की विद्युत चालकता घटते क्रम में देखा जाए तो सबसे ज्यादा चांदी का, फिर तांबा का, फिर एल्युमिनियम का और फिर टंगस्टन का। धातुएँ अम्लों से अभिक्रिया कर किस गैस को विस्थापित करती हैं? तो हाइड्रोजन गैस को विस्थापित करती हैं अम्लों से अभिक्रिया कर। धातु के ऑक्साइड प्रायः क्या होते हैं? क्षारीय होते हैं। वायुयान के निर्माण में किस धातु का प्रयोग करते हैं? पैलेडियम का, कई बार पूछा है, वायुयान के निर्माण का, निर्माण में पैलेडियम का प्रयोग किया जाता है। किस धातु का उपयोग फोटो इलेक्ट्रिक सेल में होता है? तो सेलेनियम का। रणनीतिक, रणनीतिक धातु किसे कहते हैं? टाइटेनियम को कहते हैं, रणनीतिक धातु कहते हैं टाइटेनियम को। रेडियो सक्रिय द्रव धातु कौन सा है? तो फ्रांसियम, यह द्रव पदार्थ है जो रेडियो एक्टिव भी है। पारा को किस पात्र में रखा जाता है? लोहे के पात्र में। किस धातु के चम्मच से अंडा नहीं खाना चाहिए? चांदी से, ठीक है, अभिक्रिया कर लेता है। क्लोरोफिल में उपस्थित धातु तत्व है मैग्नीशियम। क्लोरोफिल में उपस्थित धातु तत्व है मैग्नीशियम, ये क्लोरोफिल में उपस्थित होता है, अभी हमने आपको बताया भी था। गोल्ड किस अम्ल में घुल जाता है? अभी हमने बताया अम्ल राजा एक्वारेजिया में। आतिशबाजी के दौरान हरा रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? बेरियम के। आतिशबाजी के दौरान लाल चटक रंग किसकी उपस्थिति में होता है? तो स्टांशियम, याद रखिएगा, हरा रंग बेरियम और लाल चटक रंग स्टांशियम। वनस्पति तेलों से कृत्रिम घी के निर्माण में किस धातु का उपयोग तो प्रेरक के रूप में होता है, कैटलिस्ट के रूप में निकेल का। जिरकोनियम का प्रयोग कहाँ होता है? नाभिकीय रिएक्टर में, मंदक के रूप में। चांदी, गोल्ड, तांबा, प्लेटियम तथा बिस्मथ अपने कम अभिक्रियाशीलता के कारण स्वतंत्र या मुक्त अवस्था में पाए जाते हैं। याद रखिएगा, चांदी, सोना, तांबा, प्लेटिनम, बिस्मथ ये सभी कम अभिक्रियाशील हैं, इसलिए मुक्त अवस्था में पाए जाते हैं। अधातुएँ ठोस, द्रव, गैस तीनों अवस्था में पाई जाती हैं। अर्थात अधातुएँ कई ऐसी हैं जो ठोस भी हैं, कई अधातुएँ द्रव में भी हैं, कई अधातुएँ गैस में भी आती हैं। कार्बन, गंधक आदि ठोस अधातु हैं, जबकि ब्रोमीन, द्रव व ऑक्सीजन, नाइट्रोजन आदि गैसें हैं। तो कार्बन, गंधक ये ठोस अधातु हैं, ब्रोमीन ऐसी अधातु है जो द्रव है, और ऑक्सीजन, नाइट्रोजन ये सभी गैस अधातु हैं। कार्बन के क्रिस्टलीय अपरूप कौन से हैं? हीरा एवं ग्रेफाइट। हीरा कठोर एवं विद्युत का कुचालक होता है, इसका प्रयोग आभूषण एवं कांच को काटने में किया जाता है। दो या दो से अधिक धातुओं अथवा एक धातु व एक अधातु के समांग मिश्रण को क्या कहते हैं? मिश्र धातु कहते हैं। जिसमें मिश्र धातु में क्या होते हैं? दो से अधिक धातु रहते हैं या फिर एक धातु और एक अधातु के समांग समान मिश्रण को मिश्र धातु कहते हैं। जब पारा किसी धातु से मिलकर मिश्र धातु बनाता है तो उसे क्या कहते हैं? अमलगम। जब पारा किसी धातु से मिलकर मिश्र धातु बनाते हैं तो उसे अमलगम कहते हैं। पूछता भी अमलगम में क्या उपस्थित होता है तो पारा। देखिए धातु कुछ है, उनके अयस्क हैं, अक्सर पूछता है, याद रखिएगा। एल्युमिनियम के अयस्क बॉक्साइट, क्रायोलाइट, कोरंडम। लोहा के हेमेटाइट, मैग्नेटाइट, सीडेराइट। कॉपर के copper pyrite, copper glance, cuprite. Cuprite के कई बार पूछता है तो कंफ्यूज मत होइएगा। चांदी का सिल्वर ग्लांस या अर्जेंटाइट जिसको कहते हैं, हॉर्न सिल्वर, सीसा का गैलेना, पारा सिनेबार से पाया जाता है, मैग्नीशियम डोलोमाइट, कार्नालाइट और मैग्नेसाइट से पाए जाते हैं। इतना याद कर लीजिए, बहुत है। मिश्र धातु में कम से कम एक धातु तत्व अवश्य, मिश्र धातु में पूछा जाता है कम से कम एक कि क्या होना चाहिए, तो कम से कम एक धातु तत्व अवश्य होगा, बाकी अधातु चाहे जितनी रहे। मिश्र धातु की कठोरता घटक धातु की तुलना में क्या होती है? अधिक होती है, क्योंकि इसमें अधातु मिल जाता है। अभिक्रिया करने के बाद जो मिश्र धातु की कठोरता होती है वो बढ़ जाती है, याद रखिएगा, जो घटक धातु होता है उससे बढ़ जाती है। रोल्ड गोल्ड का संगठन है तांबा और एल्युमिनियम, अर्थात रोल्ड गोल्ड तांबा और एल्युमिनियम के संयोजन से पाया जाता है। पीतल तांबा और जिंक के, कांसा तांबा और टिन से, सोल्डर लेड और टिन से। नाइक्रोम का उपयोग कहाँ होता है? विद्युत तापन अवयव के लिए, जैसे आपका हीटर हो गया और प्रेस हो, सॉरी, वो स्त्री हो गया आपका, उन सब में पाया जाता है। एल्युमिनियम ऑक्साइड होता है A L two O three, उभयधर्मी ऑक्साइड होता है एल्युमिनियम ऑक्साइड। धातुओं के ऑक्साइड सामान्यतः होते हैं क्षारीय बेसिक होते हैं। अधातुओं का ऑक्साइड प्रातः अम्लीय और या उदासीन होते हैं।
कार्बन डाइऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड क्या होते हैं? अम्लीय ऑक्साइड होते हैं। ठोस अधातुएं कौन सी हैं? कार्बन, सल्फर, फास्फोरस, आयोडीन, ये सभी ठोस अधातुएं हैं। और द्रव अधातु कौन सी है? ब्रोमीन। गैसीय धातुएं कौन सी है? हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, क्लोरीन, ऑक्सीजन, ये सभी गैस में होते हैं, गैसीय धातुएं हैं। कार्बन मोनोऑक्साइड, सॉरी कॉप, हाँ, कार्बन मोनोऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड और एनओ नाइट्रोजन ऑक्साइड, ये सभी होते हैं उदासीन ऑक्साइड। विद्युत तापी साधन के लिए तापी घटक बनाने के लिए जिस मिश्र धातु का प्रयोग किया जाता है वह कौन सा है? कौन सा है? नाइक्रोम। अब हेलोजन में देखेंगे, हेलोजन से भी प्रश्न बहुत पूछते हैं। फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन और एस्टेनिन, ये पांचों संयुक्त रूप से हेलोजन कहलाते हैं। इन तत्वों को आवर्त सारणी के उपवर्ग सात ए में रखा गया। पूछा भी जाता है हेलोजन कहाँ है, तो उपवर्ग सात ए में, सेवन ए में। हेलोजन एक ग्रीक भाषा का शब्द है जिसका अर्थ है लवण उत्पन्न करने वाला। यह तत्व धातुओं के साथ क्रिया कर लवण बनाते हैं। ये सभी तत्व अधातुएं हैं, ये बहुत क्रियाशील होते हैं, इसलिए ये मुक्त अवस्था में नहीं पाए जा सकते हैं। फ्लोरीन और क्लोरीन गैसीय अवस्था में, ब्रोमीन द्रव में और आयोडीन ठोस अवस्था में मिलता है। एस्टेटीन रेडियोधर्मी रेडियो एक्टिव पदार्थ है, तत्व है। फ्लोरीन आवर्त तालिका का सबसे अधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व है। क्लोरीन तीखी दम घोटने वाली विषैली गैस है, अक्सर पूछता है। क्लोरीन गैस चूने के साथ क्रिया करके ब्लीचिंग पाउडर का निर्माण करती है। यह गैस फूलों का रंग उड़ा देती है। रोगाणुनाशक एवं पेयजल में उपस्थित रोगाणुओं रोगाणुओं को क्लोरीन द्वारा नष्ट किया जाता है, कई बार पूछता है। आयोडीन में धात्विक चमक पाई जाती है, इसकी कमी से मानव में घेघा रोग हो जाता है। तो घेघा रोग किससे होता है? गाइटर, गाइटर रोग जिसको कहते हैं, किसकी कमी से? आयोडीन कमी से। आयोडीन और इथाइल एल्कोहल या एथिल एल्कोहल का मिश्रण टिंचर आयोडीन कहलाता है। लेमिनेरिया किस्म के समुद्री घासों एक प्रकार की ये शैवाल है लेमिनेरिया, जिसमें आयोडीन प्रचुर मात्रा में, ज्यादा मात्रा में पाया जाता है। आयोडीन का उपयोग टिंचर आयोडीन, आयोडेक्स, जो आयोडेक्स आप लगाते हैं, पीड़ानाशक दवाओं के निर्माण में होता है। एस्टेटीन ठोस अधातुओं में सबसे भारी तत्व है। यह एक रेडियोएक्टिव तत्व है। पृथ्वी की भूपर्पटी में यह सबसे कम पाया जाता है। कार्बन की बात करें तो प्रकृति में कार्बन मुक्त एवं संयुक्त दोनों ही अवस्था में पाया जाता है। कार्बन कोयला सॉरी कार्बन कोयला ग्रेफाइट हीरा के रूप में मुक्त अवस्था में पाया जाता है। तो कार्बन किस किस रूप में? कोयले में, ग्रेफाइट, हीरे के रूप में मुक्त अवस्था में पाया जाता है। संयुक्त अवस्था में देखा जाए तो carbon carbon dioxide, carbon monoxide, protein, carbohydrates आदि में पाया जाता है, हाइड्रोकार्बन्स में। प्रकृति में कार्बन के सबसे अधिक यौगिक पाए जाते हैं। पूछता है कि सबसे अधिक यौगिक किसके पाए जाते हैं प्रकृति में, तो कार्बन के। ग्रेफाइट की बात करें, इससे ही बहुत पूछते हैं। इसे काला सीसा भी कहते हैं। यह विद्युत का सुचालक है। दुर्बल आ, वांडरवाल बल फोर्स के कारण ही ग्रेफाइट नर्म व स्नेहक होता है। तो स्नेहक में किसका प्रयोग होता है? ग्रेफाइट। ठीक है, स्नेहक आपका जो ग्रीस वगैरह होता है। कृत्रिम ग्रेफाइट एचिसन विधि से तैयार किया जाता है। पूछता है कई बार, कृत्रिम ग्रेफाइट एचिसन विधि से तैयार किया जाता है। इसका उपयोग पेंसिल में, इलेक्ट्रोड में, स्नेहक के रूप में एवं तापीय रिएक्टर के में मंदक के रूप में प्रयोग होता है ग्रेफाइट का। ग्रेफाइट की संरचना खटकोणी जालक जैसी होती है। फुलरीन की बात करें तो कार्बन के तीसरे अपर रूप बकमिंस्टर फुलरीन की खोज करने वाले वैज्ञानिक H H W Kroto, R F Curl और आर ई स्माले को उन्नीस सौ छियानवे में रसायन का नोबेल पुरस्कार दिया गया था। तो यह अपर रूप है फुलरीन कार्बन का। ग्राफीन की बात की जाए तो यह भी कार्बन का एक कार्बन से बना पदार्थ है, कार्बनिक पदार्थ है। सूक्ष्म द्विमिमी विद्युत का सुचालक, पतला एवं शक्तिशाली पदार्थ है, बहुत कठोर है। इसके खोजकर्ता आंद्रे जीम एवं कोस्टांटिन नोवोसेलोव हैं। इसका उपयोग कंप्यूटर के chips, touch screen, electrodes, LCD, संचार उपकरणों आदि के निर्माण में हो रहा है। अब बढ़ते हैं एग्जाम के लिए जरूरी जो प्रश्न है। एक कार्बन क्रेडिट समतुल्य होता है। एक कार्बन क्रेडिट जो आप अक्सर सुनते हैं जलवायु परिवर्तन संबंध, परिवर्तन संबंधी, कार्बन क्रेडिट समतुल्य है एक हजार किलोग्राम कार्बन डाइऑक्साइड के। वायु कार्बन डाइऑक्साइड की बढ़ती हुई मात्रा से वायुमंडल का तापमान धीरे धीरे बढ़ रहा है, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड और सौर विकिरण के अवरक्त अंश को अवशोषित करती है। तो आप जानते हैं जलवाष्प हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, इन सब के उपस्थिति से जो सौर विकिरण है, सूर्य की जो उष्मा है, वो परावर्तित नहीं हो पाती है, वापस अवशोषित हो जाती है, जिससे धरती का तापमान बढ़ जाता है। इसी को ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं, जिसका सर्वप्रमुख कारण क्या है? कार्बन डाइऑक्साइड की सांद्रता में वृद्धि। ढलवा लोहा में कार्बन की मात्रा सबसे अधिक, पूछते हैं कार्बन की मात्रा सबसे अधिक किसमें होती है, तो ढलवा लोहा में। सर्वोत्तम किस्म का कोयला कौन सा? एंथ्रासाइट, जिसमें कार्बन की मात्रा सबसे अधिक होती है। कार्बन नैनो ट्यूब्स किसने बनाई थी? सुमिया आईजीमान ने कार्बन नैनो ट्यूब्स बनाई है। कोयला खानों में कार्य करने वालों को क्या कहते, कौन सा रोग हो जाता है? ब्लैक लंग रोग होता है। कोयला खानों में कार्य करने वालों को ब्लैक लंग रोग हो जाता है। वायु में से कार्बन के कण निकालने के लिए कौन से सिद्धांत का प्रयोग किया जाता है? वैद्युत कण संचालन का, इलेक्ट्रोफोरेसिस, वायु में से कार्बन के कण निकालने के लिए। किसी एक संख्या, व्यक्ति या उत्पाद द्वारा किया जाने वाला कुल कार्बन उत्सर्जन क्या कहलाता है? कार्बन फुटप्रिंट। याद रखिएगा, किसी एक संख्या, व्यक्ति या उत्पाद या उत्पाद संस्था द्वारा किया जाने वाला कुल कार्बन उत्सर्जन क्या कहलाता है? Carbon footprint. हालांकि ये सभी पर्यावरण वाला जो वीडियो रहेगा उसमें महत्वपूर्ण पॉइंट बनाए बताएंगे। आगे बढ़ते हैं जल के बारे में। किस प्रकार का जल साबुन के साथ फेन नहीं उत्पन्न करता है?
तो कठोर जल होता है जो, वो साबुन के साथ फेन नहीं उत्पन्न करता है, झाग उत्पन्न नहीं करता है। जल की स्थायी कठोर, देखिए अस्थायी और अस्थायी दो तरह की कठोरताएँ होती हैं जल की। स्थायी कठोरता कब होती है? जब उबालने पर जल मृदु न हो पाए तो जल की कठोरता अगर उबालने पर न दूर हो पाए तो उसको स्थायी कठोरता कहते हैं। जल का जो कठोरता है यदि उबालने से दूर हो जाए तो उसको अस्थायी कठोरता कहते हैं। इसी से हम पहचानेंगे। तो जो जल की इस प्रकार जल की जो अस्थायी कठोरता है वो कैसे दूर हो सकती है? उसको उबाल कर। लेकिन स्थायी कठोरता दूर करते हैं कैसे? परम्यूटिट विधि से। परम्यूटिट किसे कहते हैं? सोडियम जिओलाइट को मिलाकर जल की स्थायी कठोरता को दूर किया जाता है। लेकिन स्थायी कठोरता का कारण क्या होता है? पूछता है कैल्शियम और मैग्नीशियम के क्लोराइड तथा सल्फेट के कारण जल कठोर हो जाता है। कैल्शियम और मैग्नीशियम के क्लोराइड और सल्फेट के कारण ये जल क्या हो जाता है? स्थायी रूप से कठोर हो जाता है। जल की अस्थायी कठोरता के कारण क्या है? कैल्शियम और मैग्नीशियम के बाइकार्बोनेट्स। तो बाइकार्बोनेट अस्थायी कर देता है और क्लोराइड और सल्फेट जो कैल्शियम मैग्नीशियम का वो क्या करता है? स्थायी रूप से कठोर बना देता है जल को। जल में हाइड्रोजन व ऑक्सीजन का अनुपात कई बार पूछा है तो एक अनुपात आठ का। जल में हाइड्रोजन व ऑक्सीजन का अनुपात क्या रहता है? आयतन के अनुसार, भार के अनुसार देख, देखा जाए तो एक अनुपात आठ, भार आयतन अर्थात स्थान घेरने के अनुसार देखा जाए तो टू अनुपाते वन, टू अनुपाते वन। जल का सबसे अधिक घनत्व किस तापमान पे होता है? चार डिग्री सेल्सियस पे। इसके नीचे गर्म करने पर या इसके नीचे ठंडा करने पर या इससे ऊपर जाने पर भी दोनों स्थितियों में आयतन क्या, घनत्व क्या होगा? क्या होगा दोस्तों? घटेगा, क्योंकि मैक्सिमम होगा चार डिग्री सेल्सियस पे। तो ठीक अगर घनत्व बढ़ेगा तो आयतन क्या होगा? कम होगा। इससे कम पे आयतन घट जाएगा, इससे ज्यादा पे भी आयतन घट जाएगा। तो कहते हैं कि इतने ताप से चार डिग्री तक ठंडा करने पर या फिर चार डिग्री से या पांच डिग्री से तीन डिग्री ठंडा करने पर क्या होगा? तो पहले बढ़ेगा, चार डिग्री सेल्सियस तक बढ़ जाएगा, मैक्सिमम हो जाएगा, फिर घटेगा। तो इससे आप अंदाजा लगा लेंगे, फोर डिग्री सेल्सियस को मैक्सिमम करिए, उससे नीचे जाएगा तो भी घटेगा, इससे ऊपर जाएगा तो भी घटेगा। समुद्री जल में सर्वाधिक मात्रा में कौन सा लवण होता है? सोडियम क्लोराइड पाया जाता है सबसे ज्यादा। जल क्यों कैल्शियम ज्यादा जाता है जबकि समुद्र में, लेकिन कैल्शियम को वहां पे जो जानवर होते हैं उसमें जो पाए जाते हैं, जीव जंतु पाए जाते हैं, वो खा जाते हैं, तो इसीलिए सोडियम क्लोराइड ज्यादा मात्रा में पाया जाता है। जल का अणुभार क्या होता है दोस्तों? अठारह। जल का अणुसूत्र क्या होता है? H two O.
भारी जल का अणुभार कितना होता है? बीस, ट्वेंटी, भारी जल डी टू ओ जो होता है। किस प्रकार का जल साबुन के साथ आसानी से और अधिक झाग देता है? मृदु जल, सॉफ्ट जो वाटर होता है साबुन के साथ आसानी से और अधिक झाग देता है, और जो कठोर जल होता है साबुन के साथ झाग नहीं देता है। जल की अस्थायी कठोरता दूर करने की जो भौतिक विधि है दोस्तों कौन सी है? जल को उबाल कर, ये भौतिक विधि है। इसके अलावा बुझा चूना और दुधिया चूना मिला करके ये रासायनिक विधि द्वारा, इस विधि द्वारा जल की कठोरता को, अस्थायी कठोरता को दूर किया जा सकता है। पूछेगा कि किस, किसके द्वारा जल की अस्थायी और स्थायी दोनों कठोरता को दूर किया जा सकता है, तो सोडियम कार्बोनेट डालकर दोनों प्रकार की कठोरता को दूर किया जा सकता है। शुद्ध जल क्या होता है दोस्तों? उदासीन होता है। जल के शुद्धिकरण के लिए किस गैस का प्रयोग किया जाता है? क्लोरीन मिलाया जाता है जल को शुद्ध करने के लिए। कांच में देख लेते हैं सर्वोत्तम श्रेणी का कांच कौन होता है दोस्तों? जेना कांच जो होता है वो सर्वोत्तम श्रेणी का सर्वश्रेष्ठ कांच होता है। विद्युत बल्ब के निर्माण में किस कांच का प्रयोग किया जाता है दोस्तों? फ्लिंट कांच का। धूप चश्मों के लेंस के निर्माण में क्रुक्स कांच का निर्माण होता है। सामान्यतः चश्मों के लेंस बने होते हैं क्राउन कांच के, लेकिन धूप चश्मे बने होते हैं क्रुक्स कांच के। कोबाल्ट ऑक्साइड कांच को अक्सर पूछता है कौन सा रंग प्रदान करता है, तो यह गहरा नीला रंग, कोबाल्ट गहरा नीला रंग प्रदान करता है कांच को। किसकी उपस्थिति के कारण फोटोक्रोमेटिक कांच धूप में स्वतः काला हो जाता है? तो सिल्वर क्लोराइड के, AgCl3 के, सिल्वर क्लोराइड के कारण, AgCl के कारण किसकी उपस्थिति के कारण पूछता है, फोटोक्रोमेटिक कांच जो है वो धूप में स्वतः काला हो जाता है, तो सिल्वर क्लोराइड कारण। कैमरा व दूरबीन के लेंस में किस कांच का प्रयोग करते हैं? फ्लिंट कांच का। कांच एक प्रकार का है मिश्रण। अक्रिस्टलीय ठोस रूप में कांच कौन सा है? अतिशीतित द्रव। अक्रिस्टलीय रूप में अतिशीतित द्रव के रूप में पाया जाता है। कांच को कठोर बनाने के लिए किसका उपयोग करते हैं दोस्तों? पोटेशियम क्लोराइड मिलाते हैं कांच को कठोर बनाने के लिए, याद रखिएगा। अब देखिए कांच है, उनका प्रयोग कहां कहां होता है, अक्सर पूछ लिया जाता है। तो सोडा कांच का प्रयोग ट्यूबलाइट, बोतल, प्रयोगशाला में उपकरणों में। फ्लिंट कांच का विद्युत बल्ब, कैमरा, दूरबीन के लेंस में। क्रुक्स कांच का धूप चश्मा के लेंसों में। पायरेक्स कांच का प्रयोगशाला के उपकरणों, फार्मास्यूटिकल पात्रों में। क्राउन कांच का चश्मे के लेंस में। सीसा क्रिस्टल कांच का महंगे कांच के पात्र में। पोटास कांच का अधिक ताप तक गर्म किए जाने वाले कांच के बर्तन व प्रयोगशाला उपकरण पोटास कांच के बनाए जाते हैं। तो अधिक ताप तक गर्म किए जाने वाले कांच के उपकरण पोटास कांच के बने होते हैं।
विस्फोटक की बात करें तो कुछ प्रमुख विस्फोटक अगर देखा जाए तो डायनामाइट, जिसका आविष्कार किसने किया था? अल्फ्रेड नोबेल ने। टीएनटी, टीएनजी, टीएनपी, आरडीएक्स, ये सभी। आरडीएक्स का पूरा क्या नाम है? Research and developed explosive. RDX के खोजकर्ता कौन है? हैनिंग। सबसे खतरनाक विस्फोटक यही है आरडीएक्स, ठीक है। डायनामाइट के खोजकर्ता अल्फ्रेड नोबेल, जिनके नाम पर नोबेल शांति पुरस्कार दिया जाता है। वे पदार्थ जिनका दहन किए जाने पर अत्यधिक उष्मा व तीव्र ध्वनि उत्पन्न होती है, क्या कहलाते हैं? विस्फोटक कहलाते हैं, ठीक। आरडीएक्स के अन्य नाम भी हैं क्या? अमेरिका में इसको साइक्लोनाइट कहा जाता है, जर्मनी में हेक्सोजन कहा जाता है, इटली में टी फोर के नाम से जाना जाता है। पिक्रिक अम्ल किसके, किसको कहते हैं? टीएनपी को। टीएनटी, टीएनपी को पिक्रिक अम्ल कहते हैं। टीएनटी का पूरा क्या नाम है? टाई नाइट्रो टालवेन। टीएन की, टीएनपी का पूरा नाम टाई नाइट्रोफिनॉल। टीएनपी को क्या कहा जाता है? पिक्रिक अम्ल भी। वहीं टीएनजी का पूरा नाम क्या है दोस्तों? ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन। ट्राई नाइट्रोग्लिसरीन का उपयोग दोस्तों, इसी का उपयोग डायनामाइट बनाने में किया जाता है, इसीलिए इसको, चूंकि नोबेल, अल्फ्रेड नोबेल ने इसका आविष्कार किया था डायनामाइट का, इसलिए इसको टीएनजी को, ट्राइनाइट्रोग्लिसरीन को नोबेल का तेल भी कहते हैं या नोबेल तेल कहते हैं। तो आप याद रखिएगा, टीएनजी का, टीएनजी को ही नोबेल तेल भी कहा जाता है। पूछता है नोबेल तेल कौन है? टीएनजी। सड़ी गली कार उर्वरक देख लेते हैं। सड़ी गली कार्बनिक वस्तुओं से तैयार की गई खाद को क्या कहते हैं? कंपोस्ट। यूरिया में नाइट्रोजन की प्रतिशतता कितनी होती है? अक्सर पूछता है छियालीस परसेंट। यूरिया किस प्रकार का उर्वरक है? नाइट्रोजनी उर्वरक, नाइट्रोजन होता है इसमें। नाइट्रोलियम क्या है? एक उर्वरक है। सामान्य उर्वरकों में जिन तीन तत्वों की सबसे अधिक आवश्यकता होती है वह नाइट्रोजन, फास्फोरस, फास्फोरस और पोटेशियम है, एनपीके जिसको कहते हैं। नाइट्रोजनी उर्वरक ये मृदा में नाइट्रोजन की कमी को पूरा करते हैं, जैसे urea, ammonia nitrate, calcium cyanamide. फास्फेटी उर्वरक ये मृदा में फास्फोरस की कमी को पूरा करते हैं, super phosphate, of lime, triple super phosphate आदि। पोटास उर्वरक ये पोटेशियम की कमी को पूरा करते हैं, potassium chloride, potassium nitrate, potassium sulphate. Potash उर्वरक ये मृदा में पोटेशियम कमी को पूरा करते हैं। गैसों की बात करें तो आग बुझाने में कौन सी गैस प्रयोग की जाती है? कार्बन डाइऑक्साइड, जो आपको अक्सर दिखती है हर बड़ी बिल्डिंग में। गोबर गैस का प्रमुख घटक है मीथेन, सबसे ज्यादा पाया जाता है। आग जलाने में सहायक गैस कौन सी है? ऑक्सीजन। ऑक्सीजन से ही जलन प्रक्रिया होती है। आग बुझाने में कौन सी गैस प्रयोग, अच्छा ये हो गया। पेड़ पौधे रात में कौन सी गैस निकालते हैं? कार्बन डाइऑक्साइड। दिन में ऑक्सीजन गैस निकालते हैं वो, और कार्बन ग्रहण करते हैं। रात में उल्टा हो जाता है। द्विपरमाणुक गैस कौन सी है? ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, ये द्विपरमाणुक है। एक परमाणु गैस हीलियम है।
अस्पतालों, हीलियम और इसके अलावा जितने भी अक्रिय गैसें हैं एक परमाणु हैं। अस्पतालों में कृत्रिम सांस के लिए प्रयुक्त सिलेंडरों में भरा होता है ऑक्सीजन एवं हीलियम का मिश्रण। कहते हैं ऑक्सीजन लो, ऑक्सीजन दो, लेकिन वो कृत्रिम सांस में उसमें हीलियम भी होता है, याद रखिए। स्ट्रेंजर गैस किसे कहते हैं दोस्तों? जेनान को स्ट्रेंजर गैस कहते हैं। क्रैकिंग गैस किसे कहते हैं? सल्फर डाइऑक्साइड को, ये इसको क्रैकिंग गैस भी कहते हैं। दम घोटू गैस किस गैस की उपमा है दोस्तों? कार्बन मोनोऑक्साइड की। अगर बंद कमरे में इसको कार्बन मोनोऑक्साइड की अगर का उत्सर्जन हो तो जो व्यक्ति रहेगा उसकी मृत्यु हो जाएगी। भोपाल गैस त्रासदी किस गैस रिसाव कारण हुई थी? मिथाइल आइसोसाइनेट, ये अक्सर पूछता है, याद रखिएगा। कच्चे फलों को कृत्रिम रूप में पकाने के लिए प्रयोग कौन सी गैस प्रयोग में लाई जाती है? एथिलीन। गुब्बारों को उड़ाने के लिए कौन सी गैस भरी जाती है? हीलियम गैस भरी जाती है। वायुयानों के टायरों में भी हीलियम गैस भरी जाती है। प्रकाशीय सजावट तथा विज्ञापन के लिए विसर्जन नलिकाओं में प्रयुक्त होने वाली गैस नियॉन गैस है। ठीक, नलिकाओं में कौन सी प्रयुक्त होती है गैस? नियॉन। आवर्त सारणी के शून्य वर्ग के तत्वों को अक्रिय गैस या उत्कृष्ट गैस कहते हैं, जो कौन कौन से हैं हमने आपको अभी बताया था। अक्रिय गैस रेडान वायुमंडल में नहीं पाई जाती है, जिसका उपयोग किसमें किया जाता है? कैंसर के उपचार में। तो वायुमंडल में कौन सी गैस नहीं पा-, पाई जाती है दोस्तों? रेडॉन। मोटर वाहनों के धुएं से निकलने वाली विषैली गैस कौन सी है दोस्तों? Carbon monoxide. रेफ्रिजरेटर में जल को ठंडा करने के लिए प्रयुक्त गैस है अमोनिया, याद रखिएगा। रेफ्रिजरेटर में जल को ठंडा किया जाता है, उसमें कौन सी गैस प्रयोग, प्रयोग की जाती है? अमोनिया। मीथेन गैस के स्रोत कहां कहां से हैं? दलदली भूमि, धान के खेत, इन सबसे मीथेन गैस का उत्सर्जन होता है। कोयले की खानों में प्राय विस्फोट के किसके कारण होते हैं दोस्तों? मीथेन के कारण ही होते हैं, इसीलिए इसको मार्श गैस, मार्श गैस भी कहा जाता है मीथेन को। कौन सी गैस अम्लीय वर्षा के लिए उत्तरदायी होती है? सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन का भी ऑक्साइड, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड ये अम्लीय वर्षा के लिए उत्तरदायी होते हैं। पेट्रोलियम देख लेते हैं, खनिज तेल के उदाहरण हैं पेट्रोल, डीजल, केरोसिन, ये सब। खनिज तेल पृथ्वी के अंदर पाए जाते हैं तथा ये विभिन्न हाइड्रोकार्बन का मिश्रण होते हैं, इन्हें पेट्रोलियम से प्राप्त करते हैं। पेट्रोलियम किन पदार्थों का एक जटिल मिश्रण होता है? हाइड्रोकार्बनों का। खनिज तेलों का उपयोग होता है ईंधन तथा विलायक के रूप में। खनिज तेल की विशेषता क्या है? वाष्पशील होते हैं, अत्यंत ज्वलन, जल-, ज्वलनशील होते हैं तथा विशिष्ट गंध उत्पन्न करते हैं। किस तत्व को मिट्टी के तेल में रखा जाता है? सोडियम को। हाइड्रोकार्बन का प्राकृतिक स्रोत क्या है? जीव भार। ठीक, जीव भार से हाइड्रोकार्बन पाए जाते हैं, या जिसको हम फॉसिल्स कहते हैं।
पेट्रोलियम की गुणवत्ता प्रदर्शित करने की जाती है किससे? ऑक्टेन संख्या से, ऑक्टेन नंबर से। और दोस्तों डीजल की अगर पूछा जाए पेट्रोल की तो ऑक्टेन से, डीजल की किससे? तो दोस्तों डीजल की सी टेन से, याद रखिएगा, ठीक है। कार कार के इंजन की नॉकिंग से बचने के लिए प्रयोग में लाया जाता है tetra ethyl lead, tetra ethyl lead, अपस्फोटन जिसको कहते हैं, अपस्फोटन से बचने के लिए। व्यापारिक वैसलीन किससे निकाला जाता है? पेट्रोलियम से। पैराफिन किसका उत्पाद है? पेट्रोलियम परिशोधन का। पेट्रोलियम तथा अल्कोहल के मिश्रण को क्या कहते हैं? गैसोहॉल। पेट्रोलियम से इसके विभिन्न अवयवों को किस विधि द्वारा अलग किया जाता है? प्रभाजी आसवन द्वारा। गैसोलीन के नमूने का गुणवत्ता का पता कैसे लगाया जाता है? इसके ऑक्टेन संख्या से। बायोडीजल बनाने में किस वनस्पति का उपयोग किया जाता है? रतन जोत जेट्रोफा का प्रयोग किया जाता है। प्राकृतिक ईंधन है दोस्तों पेट्रोलियम, ये प्राकृतिक ईंधन है, रसोई प्राकृतिक रूप से पाया जाता है। रसोई की गैस, जो आपकी रसोई गैस है, एलपीजी, ब्यूटेन और प्रोपेन का मिश्रण होती है। डीजल इंजन में प्रयुक्त ईंधन है डीजल की वाष्प और वायु। द्रव स्वर्ण किसे कहा जाता है? पेट्रोल को। देखिए कुछ जानकारियां, कुछ तथ्य ऐसे हैं जो हमने पीडीएफ में उपलब्ध कराए हैं, उसको पीडीएफ में देख लीजिएगा। जो परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण है आपके, जो बार बार पूछे जाते हैं, पूछे जा सकते हैं, वो सब हम बोल दे रहे हैं। बाकी कुछ तथ्य ऐसे हैं जो आपको पीडीएफ में भी अलग से मिल जाएंगे, जो पूछे जा सकते हैं कभी, ठीक है, अति संभावित नहीं है। ये सभी जो हम बोल रहे हैं ये अति संभावित हैं, बार बार पूछे जाते हैं। पॉलीथीन किससे बनता है? एथिलीन से। रेयान किससे बनाया जाता है? सेल्यूलोज से, याद रखिएगा। प्राकृतिक रबड़ का बहुलक कौन सा है? आइसोप्रीन, ये प्राकृतिक रबड़ का एक बहुलक है। रबड़ के व्यापारिक वल्कनीकरण में किसका प्रयोग होता है? गंधक का, अर्थात सल्फर का। वल्कनी वल्कनाइजेशन में गंधक का प्रयोग किया जाता है। ऊन, सेल्यूलोज, चमड़ा और रेशम क्या है? ये प्राकृतिक बहुलक हैं। ऊन, सेल्यूलोज, चमड़ा, रेशम, ये सभी प्राकृतिक बहुलक हैं, प्राकृतिक रूप से पाए जाते हैं। बहुलक जो विशेषतः बर्तनों पर न चिपकने वाली सतह के रूप में प्रयुक्त होता है, टेफ्लॉन, ये बर्तन पर न चिपकने वाली सतह के रूप में प्रयुक्त होता है। टेफ्लॉन का उपयोग होता है नॉन स्टिक कुकिंग बर्तन बनाने में। नॉन स्टिक कुकिंग बर्तन बनाने में किसका प्रयोग होता है? टेफ्लॉन का। रेयान, नायलॉन, पॉलिएस्टर, ये सभी संश्लिष्ट रेशे हैं। रेयान, नायलॉन, पॉलिएस्टर। ताप सहन करने की क्षमता के आधार पर प्लास्टिक को दो भागों में विभाजित करते हैं, थर्मोप्लास्टिक और थर्मोसेटिंग प्लास्टिक। थर्मोप्लास्टिक को बार बार पिघलाकर वस्तुएं बना सकते हैं, जबकि थर्मोसेटिंग प्लास्टिक को पहली बार गर्म करके इच्छित आकार में ढाल सकते हैं तथा इसे पुनः गर्म करके कोई इच्छित आकार नहीं दे सकते हैं। ये अंतर समझिएगा। थर्मोप्लास्टिक के उदाहरण पॉलीथीन, पॉलीविनाइल क्लोराइड। अभी लोअर का जो एग्जाम हुआ था 2016 वाला, उसमें पूछा था कि थर्मोसेटिंग प्लास्टिक किसका उदाहरण है, तो बैकेलाइट। रबड़ में लचीलापन बढ़ाने के लिए रबड़ में क्या मिलाया जाता है? सल्फर मिलाया जाता है।
सीट कवर, पर्स, बरसाती चादरें तथा बिजली के तार बनाने में किसका प्रयोग होता है? पॉलीविनाइल क्लोराइड का, पीवीसी का। संश्लिष्ट रबड़ के उदाहरण है नियोप्रीन, थायोकॉल, ये सिंथेटिक रबर के उदाहरण हैं। बुलेट प्रूफ वस्तुओं के निर्माण में जो बहुलक प्रयोग होता है दोस्तों वह है पॉलीकार्बोनेट्स। आइए औषधियों को देख लेते हैं। ऐसे पदार्थ जिनका उपयोग रोग के उपचार में होता है औषधि कहलाते हैं। औषधि की वह शाखा जिसमें संश्लिष्ट रासायनिक यौगिकों को शामिल किया जाता है, कौन से है? एलोपैथी। अक्सर मिलान के लिए पूछता है तो इसलिए महत्वपूर्ण है। ये औषधि सूक्ष्म जीवाणुओं, कवक आदि से निर्मित होती हैं। इनका उपयोग जीवाणुओं को मारने, उनकी वृद्धि को रोकने, रोकना है। प्रथम एंटीबायोटिक्स औषधि पेनिसिलिन के खोजकर्ता अलेक्जेंडर फ्लेमिंग है। प्रमुख एंटीबायोटिक पेनिसिलिन के अलावा कौन कौन सी औषधियां हैं? टेट्रासाइक्लिन, स्ट्रेप्टोमाइसिन, क्लोरोमाइसिटीन। एंटीपायरेटिक्स या ज्वरनाशी जो होते हैं बुखार में उतारने में प्रयोग होता है, तो एस्पिरिन, क्रोसिन, पैरासीटामॉल, ये सभी इसके उदाहरण हैं। एंटीसेप्टिक या जर्मनाशक दोस्तों, ये सूक्ष्म जीवाणुओं को मारने और उनकी वृद्धि को रोकने में इसका प्रयोग होता है। शरीर में कट जाने, घाव हो जाने पर इनका प्रयोग होता है। कुछ जो प्रमुख औषधियां हैं, phenol, hydrogen peroxide, tincture iodine, potassium permanganate, ethyl alcohol आदि। निश्चेतक इनका उपयोग संवेदना को कम करने में होता है। तो निश्चेतक इनका प्रयोग संवेदना को कम करने में होता है। शल्य चिकित्सा के दौरान प्रयुक्त की जाती हैं ये, जैसे उनको निश्चेत करने के लिए निश्चेतक क्लोरोफॉर्म का प्रयोग होता है, डाई एथिल एथर का, नाइट्रस ऑक्साइड, इन सब का प्रयोग। Sulphide, sulphides, sulpha drug, sorry sulpha drugs क्या होते हैं? ये औषधियां सल्फर एवं नाइट्रोजन तत्वों से निर्मित होती हैं। सल्फानिलमाइड, सल्फाडाइजीन, सल्फाथायोजाल आदि। प्रथम सल्फा औषधि पूछता है सल्फा नीलमाइड है। सल्फानिलमाइड ये प्रथम सल्फा औषधि है। इनका सल्फर ड्रग्स का उपयोग जो होता है दोस्तों याद रखिएगा कि ये जीवाणुरोधी होते हैं, ठीक है, जीवाणुरोधी होते हैं। प्रशांतक की बात की जाए दोस्तों, ट्रैंक्विलाइजर, ये औषधियां मानसिक दबाव, चिंता, चिड़चिड़ापन आदि में आराम पहुंचाती हैं। जो डिप्रेशन हो जाता है उसमें वेरोनल, सेकोनल, ल्यूमिनल, इन सब का प्रयोग, ये प्रशांतक हैं सभी। अब देख लेते हैं कुछ प्राकृतिक प्राकृतिक अम्ल कौन कौन से हैं, उनका स्रोत क्या है। तो एसिटिक अम्ल सिरके में पाया जाता है, सिरके में एसिटिक अम्ल पाया जाता है, संतरे में सिट्रिक अम्ल पाया जाता है, इमली में टार्टरिक अम्ल पाया जाता है, टमाटर में ऑक्सैलिक अम्ल पाया जाता है, दही या खट्टे दूध में, जिसको दही को ही खट्टा दूध भी कहते हैं, लैक्टिक अम्ल पाया जाता है, नींबू में सिट्रिक अम्ल पाया जाता है, चींटी का डंक में मैथेनाइक अम्ल पाया जाता है, या फार्मिक अम्ल भी उसको आप कह सकते हैं, फार्मिक अम्ल भी पाया जाता है। बिच्छू के डंक में मैथेनाइक अम्ल पाया जाता है।
तो फार्मिक अम्ल पूछेगा या मेथनाइक अम्ल पूछेगा, दोनों सही है, ठीक। मेथनाइक अम्ल या फार्मिक अम्ल, चींटी के डंक में, बिच्छू के डंक में, मधुमक्खी के डंक में, लाल चींटी के डंक में, सब बहुत पूछता है, ठीक है। मेथनाइक अम्ल या फार्मिक अम्ल दोनों ही सही है। कुछ सामान्य पदार्थों का पीएच मान पूछता है, समुद्री जल का 8.4, रक्त का 7.4, लार का 6.5। देखिए रक्त का बहुत ज्यादा पूछता है 7.4, जो लार है 6.5, दूध का पीएच मान 6.4, मूत्र का 6, शराब का 2.8, सिरके का 2.4, नींबू का 2.2। तो आज के लिए इतना ही, पूरा रसायन विज्ञान कवर कर दिया है। बहुत बहुत धन्यवाद। इसके पहले एक वीडियो हमने भौतिक विज्ञान का दिया था, एक रसायन विज्ञान का, और ये तीसरा वीडियो जीव विज्ञान का है स्पेशल। इसमें पूरे जीव विज्ञान के जितने भी प्रश्न बनते हैं परीक्षाओं में सब सम्मिलित हैं, आपको अन्यत्र कहीं इस पढ़ने की आवश्यकता नहीं। इस वीडियो को बार बार सुन लीजिए, जीव विज्ञान के सभी महत्वपूर्ण प्रश्न इसमें सम्मिलित हैं। तो आइए शुरू करते हैं। जीव विज्ञान दोस्तों विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत जीवधारियों का अध्ययन किया जाता है। जीव विज्ञान शब्द का सबसे पहले प्रयोग लैमार्क और ट्रेविरेनस नामक वैज्ञानिकों ने 1801 में किया था। जीव विज्ञान के दो भाग हैं, जंतु विज्ञान और वनस्पति विज्ञान। अरस्तु को जंतु विज्ञान का जनक और थियोफ्रेस्टस को वनस्पति विज्ञान का जनक कहा जाता है और हिप्पोक्रेटस को चिकित्सा शास्त्र का जनक कहा जाता है। ये कुछ शाखाएं हैं, उनके जन्मदाता हैं, याद रखिएगा, पूछ लेता है। जीव विज्ञान के अरस्तु, वनस्पति विज्ञान के थियोफ्रेस्टस, जंतु विज्ञान के भी अरस्तु, फिर जीवाश्मिकी के लियोनार्डो द विंसी, सुजनकी के एम गाल्टन, आधुनिक वनस्पति विज्ञान के लीनियस, प्रतिरक्षा विज्ञान के एडवर्ड जेनर, आनुवांशिकी के ग्रेगर जॉन मेंडल, आधुनिक आधुनिक आनुवांशिकी के टी एच मॉर्गन, कोशिका विज्ञान के रॉबर्ट हुक, जंतु विज्ञान के अरस्तु, वर्गिकी के लीनियस, चिकित्सा शास्त्र के हिप्पोक्रेटस, उत्परिवर्तनवाद के ह्यूगो डी व्रीज बहुत बार पूछता है, कवक विज्ञान के माइकेली, माइकोलॉजी नाम है माइकेली, ये तो याद रखने भी आसान है। पादप कार्य की प्लांट फिजियोलॉजी के स्टीफन हेल्स, जीवाणु विज्ञान के ल्यूवेन हॉक, सूक्ष्म जीव विज्ञान के लुई पाश्चर। चलिए कोशिका के बारे में। कोशिका जीवन की संरचनात्मक, स्ट्रक्चरल एवं कार्यात्मक फंक्शनल इकाई है। कोशिका के खोजकर्ता कौन है? Robert Hooke. सबसे छोटी कोशिका कौन सी है? माइकोप्लाज्मा गैलेस गैलोसेप्टिकम।
सबसे छोटी कोशिका कौन है? माइकोप्लाज्मा गैलोसेप्टिकम नामक जीवाणु की, तथा सबसे बड़ी कोशिका शुतुरमुर्ग के अंडे की होती है। सबसे लंबी कोशिका तंत्रिका कोशिकाएं जो नर्व सेल्स हैं, ये सबसे लंबी होती हैं। तो सबसे बड़ी, सबसे छोटी और सबसे लंबी कोशिका याद रखिएगा। कोशिका के जो भाग होते हैं, कोशिका भित्ति, सेल वाल, कोशिका भित्ति केवल वनस्पति कोशिकाओं में पाई जाती है दोस्तों, याद रखिएगा, जंतु कोशिकाओं में नहीं पाई जाती है। कोशिका भित्ति केवल पादप कोशिकाओं में उपस्थित रहती है, जंतु कोशिकाओं में इसका अभाव होता है। यह मुख्यतः सेलुलोज की बनी होती है। कोशिका भित्ति कोशिका अंगों की सुरक्षा हेतु निर्जीव पदार्थों से बनी संरचना है जो उनको घेरती है। जो कड़ी संरचना जो तने पे आप देखते हैं, ये सब कोशिका भित्ति का ही विकसित रूप है। राइबोसोम दोस्तों, इसका मुख्य कार्य प्रोटीन संश्लेषण करना है। इसे प्रोटीन की फैक्ट्री भी कहा जाता है। राइबोसोम इसका मुख्य कार्य प्रोटीन संश्लेषण करना, इसे प्रोटीन की फैक्ट्री भी कहा जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया कोशिका में ऑक्सीकरण इसी में होता है। इसमें डीएनए, आरएनए तथा राइबोसोम पाया जाता है। माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का ऊर्जा गृह या पावर हाउस कहा जाता है। यह एटीपी के अणुओं के रूप में ऊर्जा का उत्पादन करता है। गाल्जी काय दोस्तों, इसे कोशिका के अणुओं का यातायात प्रबंधक कहा जाता है। गाल्जी काय को कोशिका के अणुओं का यातायात प्रबंधक पूछता है कि इनमें से किसे कोशिका के अणुओं का यातायात प्रबंधन कहा जाता है, प्रबंधक कहा जाता है, manager of the molecules of cell, तो गाल्जी काय को। लाइसोसोम, इसे आत्महत्या की थैली भी कहा जाता है। आत्महत्या की थैली किसे कहा जाता है? लाइसोसोम को। जीव द्रव्य दोस्तों, जीव द्रव्य प्रत्येक कोशिका में कोशिका झिल्ली के अंदर पाए जाने वाला अर्ध पारदर्शक चिपचिपा एवं तरल पदार्थ है। इसमें कार्बनिक एवं अकार्बनिक पदार्थ पाए जाते हैं। तो जीव द्रव्य में क्या पाया जाता है? तो ऑप्शन रहेगा कार्बनिक, अकार्बनिक दोनों, इनमें से कोई नहीं, तो आप सी उत्तर लगाएंगे दोनों, कार्बनिक अकार्बनिक दोनों पदार्थ। कोशिका झिल्ली दोस्तों, सेल मेम्ब्रेन, यह एक अर्ध पारगम्य झिल्ली जिसका कार्य अणुओं का परिवहन करना है। यह लिपिड एवं प्रोटीन की बनी होती है कोशिका झिल्ली। जीव विज्ञान की शाखाओं के बारे में बात करें, जंतु विज्ञान अध्ययन करता है किसका? जीवित व मृत दोनों जानवरों का। जंतु विज्ञान जीवित और मृत दोनों जानवरों का अध्ययन करता है। याद रखिएगा, पूछता है कि जंतु विज्ञान अध्ययन करता है जीवित का, मृत का, दोनों का, या इनमें से कोई का, तो दोनों का, ठीक। एपीकल्चर दोस्तों मधुमक्खी पालन का अध्ययन करना करता है। सेरीकल्चर रेशम कीट पालन, पीसीकल्चर मत्स्य पालन, एंथोलॉजी फूलों का अध्ययन, एंटोमोलॉजी कीटों का अध्ययन, आर्निथोलॉजी पक्षियों का अध्ययन, ये सभी महत्वपूर्ण है। पेलिएंटोलॉजी जीवाश्मों का अध्ययन, पारिस्थितिकी ये जीवधारियों वातावरण का पारस्परिक अध्ययन, ओस्टियोलॉजी अस्थियों का अध्ययन, पोल्ट्री मुर्गी पालन का अध्ययन, पिगरी सुअर पालन का अध्ययन, टॉक्सिकोलॉजी विष विज्ञान, पैथोलॉजी रोगों की प्रकृति लक्षणों एवं कारणों का अध्ययन, जेरोंटोलॉजी प्राणियों के शरीर पर आयु का अध्ययन, पेलियोबॉटनी ये पादप कोशिकाओं का अध्ययन इसमें होता है, कार्डियोलॉजी हृदय और उसकी बीमारियों का अध्ययन, विटीकल्चर अंगूरों का उत्पादन एवं अध्ययन, ऑर्निथोलॉजी दोस्तों पक्षियों का अध्ययन, सर्पों के विषय में जानकारी प्राप्त करना कहलाता है सर्पेटोलॉजी। कौन सा विषय जनसंख्या एवं मानव जाति के महत्वपूर्ण आंकड़ों अध्ययन से संबंधित है? तो जनानिकी, जनांकिकी। विभिन्न संस्कृतियों के वैज्ञानिक वितरण के तुलनात्मक अध्ययन को क्या कहते हैं? इथनोलॉजी। विभिन्न संस्कृतियों के वैज्ञानिक वितरण के तुलनात्मक अध्ययन को इथनोलॉजी। पैडोलॉजी में किसका अध्ययन किया जाता है? मिट्टी का, कई बार पूछा गया है। जैविक जगत में होने वाले कार्य, गुण एवं पद्धति के अध्ययन के इस ज्ञान को मशीनी जगत में उपयोग करने को क्या कहते हैं? बायोनिक्स। अर्थात जैविक जगत में जो कार्य, गुण, पद्धति के अध्ययन है, इस ज्ञान को मशीनी जगत में उपयोग करने को क्या कहते हैं? बायोनिक्स। लेक्सिकोग्राफी का संबंध शब्दकोश के संयोजन से है। हाइड्रोपोनिक्स का संबंध है मृदा विहीन पादप संवर्धन से। लिथोट्रिप्सी ये गुर्दे की पथरी किरणों द्वारा तोड़ने को कहते हैं लिथोट्रिप्सी। वर्मी कल्चर में प्रयुक्त वर्म होता है अर्थवर्म। मर्मिकोलॉजी किसका वैज्ञानिक अध्ययन है? चींटियों का। सुजनक, सुजनन की ये किस, किससे संबंधित है? जन्म के पूर्व आनुवंशिकी के नियमों के आधार पर मानव जाति का सुधार, अर्थात जीन के द्वारा, इसको क्या कहते हैं? सुजनन की, जीन के द्वारा मानव जाति का जन्म के पूर्व ही आनुवंशिक नियमों के आधार पर सुधार। यूथेनिक्स जन्म के बाद अच्छा पोषण, अच्छी शिक्षा एवं अच्छा वातावरण उपलब्ध कराकर मानव जाति या उसकी क्वालिटी में सुधार। यू क्या कहता है? यूथेनिक्स। यूफेनिक्स क्या है? आनुवंशिक इंजीनियरिंग द्वारा सदोष आनुवंशिकता का उपचार, संदोष, सॉरी, संदोष आनुवंशिकता का उपचार, इससे मनुष्य जाति के सुधार में सहायता मिलती है। एरेनियोलॉजी दोस्तों मकड़ियों का अध्ययन, ये, ये, ये भी पूछा गया था पिछली बार जो यूपी ट्रिपल एस सी का exams हुआ था। बायोमेट्री दोस्तों गणित एवं सांख्यिकी की तकनीकों द्वारा जीव विज्ञान का अध्ययन। तो ये सब आपको याद रखना है, सभी महत्वपूर्ण है, कोई भी मैं ऐसा फैक्ट नहीं बताऊंगा इसमें जो महत्वपूर्ण ना हो, जो पूछा ना जाए। पोषक पदार्थ दोस्तों रासायनिक संगठन के आधार पर पोषक पदार्थ के जो प्रकार हैं, पोषक पदार्थ कौन कौन से हैं? कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा, जल, खनिज लवण, विटामिन। मुख्यतः इनमें से जल व खनिज तत्व अकार्बनिक होते हैं और शेष जो बचते हैं वो कार्बनिक होते हैं, अर्थात सब में कार्बन पाया जाता है, जल और खनिज तत्व जैसे सल्फर हो गया, कैल्शियम हो गया, ये सब छोड़ करके बाकी सब कार्बनिक है, बाकी सब में कार्बन पाया जाता है। ऊर्जा उत्पादक पदार्थ कौन कौन से हैं? कार्बोहाइड्रेट और वसा, ये ऊर्जा का उत्पादन करते हैं। शरीर की मरम्मत और निर्माण करने वाले जो पदार्थ हैं वो प्रोटीन है। रोगों से सुरक्षा या बचाव करने वाले पदार्थ कौन है? विटामिन एवं खनिज तत्व। कार्बोहाइड्रेट देख लेते हैं, ये कार्बन, हाइड्रोजन व ऑक्सीजन के यौगिक होते हैं, अक्सर एक, दो और एक के अनुपात में होते हैं। ये ऊर्जा के प्रमुख स्रोत होते हैं, जैसे आपका ग्लूकोज हो गया। शरीर की ऊर्जा की आवश्यकता का 50 से 75 प्रतिशत मात्रा की ये पूर्ति करते हैं। प्रमुख स्रोत जो है इनके गेहूं, चावल, आलू, शकरकंद, बाजरा, फल, दूध आदि हैं। एक ग्राम कार्बोहाइड्रेट से 4.1 कैलोरी ऊर्जा मुक्त होती है, पूछ सकता है, याद रखिएगा। कार्बोहाइड्रेट हमारे शरीर का लगभग एक प्रतिशत भाग बनाते हैं। कार्बोहाइड्रेट ऊर्जा प्रदान करने, आर्थ्रोपोडा में बाह्य कंकाल बनाने, पौधों की कोशिका भित्ति के निर्माण तथा आनुवांशिक पदार्थ के निर्माण का कार्य करते हैं। एक बात याद रखिएगा दोस्तों, यहाँ से एक प्रश्न पूछता है कि शरीर में जो है ऊर्जा में सबसे ज्यादा योगदान किसका रहता है? दोस्तों कार्बोहाइड्रेट सबसे ज्यादा ऊर्जा देता है शरीर को, लेकिन यदि पूछे कि प्रति ग्राम में सबसे ज्यादा ऊर्जा कौन देता है तो वसा पहले स्थान पे होगा, उसके बाद कार्बोहाइड्रेट का स्थान आएगा, तो कंफ्यूज मत होइएगा, ठीक है। कार्बोहाइड्रेट तीन प्रकार के होते हैं। मोनोसैकेराइड, ये स्वाद में मीठे और जल में विलेय होते हैं, जैसे ग्लूकोज, फ्रक्टोज, गैलेक्टोज। ग्लूकोज का जो सूत्र है, अणुसूत्र पूछ लेता है C six H twelve O six. यह पके हुए अंगूरों में पाया जाता है। मीठे फलों तथा शहद में मुख्यतः, देखिए पूछता है कि मीठे फलों तथा शहद में क्या पाया जाता है, तो फ्रक्टोज शर्करा, फ्रक्टोज सेकेराइड शर्करा पाई जाती है। सबसे मीठी शर्करा जो है दोस्तों ये भी पूछता है, तो फ्रक्टोज ही सबसे मीठी शर्करा होती है। अब बचा डाई डाइसैकेराइड क्या होता है, ये स्वाद में मीठे और जल में विलेय होते हैं, जैसे सुक्रोज, माल्टोज, लैक्टोज। सुक्रोज को, सुक्रोज का स्रोत क्या है, गन्ने तथा चुकंदर से प्राप्त करते हैं। माल्टोज अंकुरित बीजों तथा लैक्टोज जो है यह दूध की शर्करा होती है, लैक्टोज दूध की शर्करा होती है। दूध में एक अम्ल भी पाया जाता है जो खट्टा दूध होता है या दही होता है, उसमें लैक्टिक अम्ल पाया जाता है, ठीक है। मानव माता के दुग्ध में लैक्टोज की सर्वाधिक मात्रा होती है। मानव माता के दूध में लैक्टोज की सर्वाधिक मात्रा किसमें होती है, जो मानव माता है उनके दुग्ध में। पॉलीसैकेराइड दोस्तों ये स्वाद रहित और जल में अविलेय होते हैं, जैसे ग्लाइकोजन, स्टार्च एवं सेलुलोज।
मानव के यकृत में संचित रहने वाली शर्करा पूछता है कि मानव के यकृत में कौन सी शर्करा संचित रहती है, तो ग्लाइकोजन दोस्तों। ग्लाइकोजन यकृत में स्टार्च, आलू, अनाज, ये सभी भी, स्टार्च भी जो है आलू अनाज में पाया जाता है और ग्लाइकोजन यकृत में संचित रहती है, ठीक है। ये सभी पॉलीसेकेराइड हैं। प्रोटीन की बात करें दोस्तों, प्रोटीन शब्द बर्जीलियस ने दिया। किसने? बर्जीलियस ने। प्रोटीन अत्यंत जटिल तथा नाइट्रोजन युक्त पदार्थ है। प्रोटीन के जो स्रोत हैं, सबसे प्रमुख स्रोत प्रोटीन का सोयाबीन, फिर दालें, मछली, अंडा, मटर, सेम, पनीर आदि। प्रोटीन शरीर की वृद्धि तथा ऊतकों की टूट फूट के लिए आवश्यक होते हैं। प्रोटीन की कमी से बच्चों में क्वाशरकोर नामक, जबकि प्रोटीन व कैलोरी की कमी से, इन दोनों की कमी से मैरेमस रोग हो जाता है। तो क्वाशरकोर मैरेमस दोनों की, दोनों रोगों के, के लिए उत्तरदायी प्रोटीन है मुख्यतः, ठीक। मानव शरीर का लगभग पंद्रह प्रतिशत भाग प्रोटीन से ही निर्मित होता है। दूध आपका नाखून, बाल, ये सभी प्रोटीन का ही जो संचित रूप है। दूध में पाई जाने वाली जो प्रोटीन है, पूछता है दूध में क्या कौन सी प्रोटीन पाई जाती है, तो केसिन पाई जाती है। त्वचा नाखून के निर्माण में सहायक प्रोटीन कैरोटीन है। सभी ये पूछता है त्वचा और नाखून के निर्माण में कौन सी प्रोटीन पाई जाती है, कैरोटीन। सभी enzyme, antibodies, antigens, RH factor आदि प्रोटीन होते हैं। पूछता है सभी एंजाइम क्या है, प्रोटीन। सभी एंटीबॉडीज क्या है, प्रोटीन। एंटीजन्स क्या है, प्रोटीन। आरएच फैक्टर क्या है, प्रोटीन, ठीक। ये कार्बन, हाइड्रोजन तथा ऑक्सीजन के बने होते हैं। वसा, वसा की बात कर रहे हैं, फैट, ये कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के बने होते हैं। जल में अघुलनशील परंतु क्लोरोफार्म, बेंजीन, पेट्रोलियम आदि कार्बनिक विलायकों में ये घुलनशील होते हैं। एक ग्राम वसा में 9.3 कैलोरी ऊर्जा उत्पन्न होती है। ठीक, हमने बताया ना एक ग्राम में जो आपका कार्बोहाइड्रेट था ये कितना ऊर्जा उत्पन्न करता था, 4.1 कैलोरी। लेकिन वसा कितना उत्पन्न करता है, 9.3 कैलोरी ऊर्जा उत्पन्न होता है। वसाएँ ऊर्जा उत्पादन, शरीर के निश्चित ताप को बनाए रखने आदि का कार्य करती हैं। विटामिन की बात करें तो शरीर की रोगों से रक्षा करते हैं। विटामिन शब्द फंक ने प्रतिपादित किया, फंक इसके प्रतिपादक हैं, विटामिन के जनक। विटामिन से ऊर्जा नहीं मिलती है, याद रखिएगा, विटामिन से क्या नहीं मिलता, ऊर्जा नहीं मिलती है। सूर्य की किरणें, पराबैंगनी किरणें त्वचा में उपस्थित एर्गोस्टेरॉल को विटामिन डी में परिवर्तित कर देती है। तो त्वचा में कौन सा तत्व उपस्थित रहता है, एर्गोस्टेरॉल, इसको विटामिन डी में परिवर्तित करती है सूर्य की किरणें। हमारा शरीर विटामिन डी एवं डी एवं के का संश्लेषण कर सकता है, ठीक है। पूछता है हमारे शरीर में कौन सी विटामिन उत्पन्न हो सकती है, संश्लेषण हो सकता है, तो विटामिन डी एवं के का, ठीक है। विटामिन बी ट्वेल्व एवं cobalt, sorry vitamin B twelve, B twelve में कोबाल्ट पाया जाता है। इसके अलावा विटामिन बी और सी जल में घुलनशील है, बाकी ए, डी, ई, के ये सभी जो हैं वसा में घुलनशील है, ठीक है, ये सभी वसा में घुलनशील हैं, जबकि विटामिन बी और सी जल में घुलनशील हैं। आइए देखते हैं आजकल जो प्रश्न पूछे जा रहे हैं उसमें आपको विटामिन का नाम याद रखना है। तो विटामिन ए को रेटिनॉल कहते हैं, इससे रतौंधी नामक रोग हो जाता है विटा इसकी कमी से। विटामिन बी वन, ये इसको थायमीन कहते हैं, याद रखिएगा थायमीन नाम, और इससे बेरी बेरी इसकी कमी से रोग हो जाता है। विटामिन बी टू, इसको राइबोफ्लेविन कहते हैं, इससे त्वचा के फटने का रोग हो जाता है। विटामिन बी थ्री, इसको पेंटोथेनिक अम्ल कहते हैं। अभी exams में जो पूछा गया था प्रश्न यही पूछा गया था, पेंटोथेनिक अम्ल की कमी से कौन सा रोग हो जाता है, तो बाल सफेद होना। विटामिन बी सेवन दोस्तों, ये बायोटीन इसको कहते हैं, बालों का गिरना। विटामिन बी ट्वेल्व साइनोकोबालामिन इसको कहते हैं, एनीमिया रोग इसकी कमी से हो जाता है। विटामिन सी इसको एस्कॉर्बिक अम्ल कहते हैं, स्कर्वी नामक रोग इसकी कमी से हो जाता है। विटामिन डी को कैल्सीफेरॉल कहते हैं, रिकेट्स नामक रोग जो कि बच्चों में होता है प्रमुखतः हो जाता है। विटामिन ई इसको टोकोफेरॉल कहते हैं, जनन शक्ति क्षय, जनन शक्ति, जनन जो संबंधी बीमारियाँ होती हैं इसकी कमी से होती हैं। विटामिन ई के को फिलोक्विनिन कहते हैं और इससे रक्त का थक्का नहीं बनता इसकी कमी से, ठीक है, वो बीमारी हो जाती है। खनिज तत्व की बात करें, शरीर को कैल्शियम, फास्फोरस, पोटेशियम, सोडियम आदि की अधिक मात्रा में आवश्यकता होती है। शरीर को आयोडीन, लोहा, तांबा, कोबाल्ट आदि तत्वों की बहुत कम मात्रा में आवश्यकता होती है। आयरन की कमी से एनीमिया रोग, आयोडीन की कमी से घेंघा रोग हो जाता है। ये मानव शरीर के संगठक अवयव हैं। सबसे ज्यादा जल पैंसठ से पचहत्तर प्रतिशत, प्रोटीन पंद्रह प्रतिशत, वसा बारह प्रतिशत, कार्बोहाइड्रेट एक प्रतिशत, खनिज एवं विटामिन सात प्रतिशत। जल की बात करें दोस्तों, जल अकार्बनिक पदार्थ है। यह हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलकर बना होता है। मानव शरीर में पैंसठ से पचहत्तर प्रतिशत तक यह पाया जाता है। जल हमारे शरीर के ताप को स्वेदन, पसीना तथा वाष्पन विधि से नियंत्रण में रखता है, अर्थात ज्यादा हो जाता है तो स्वेद और वाष्प, वाष्पन विधि से यह बाहर निकलता है और शरीर के ताप को इस तरह से संतुलित करता है। जल की कमी से निर्जलीकरण हो जाता है। जल की कमी हो तो डिहाइड्रेशन या निर्जलीकरण हो जाता है। जल शरीर के अपशिष्ट पदार्थों के उत्सर्जन में योगदान देता है पसीने और मल के माध्यम से। दूषित जल में घुलित ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाती है। रुधिर दोस्तों, ब्लड आपका जो है रुधिर तरल संयोजी ऊतक है। क्या है? संयोजी ऊतक है, तरल है। मानव शरीर में रक्त की मात्रा शरीर के भार की लगभग सात से आठ प्रतिशत होती है, सात से आठ प्रतिशत लगभग होती है। रक्त एक क्षारीय विलयन है जिसका पीएच मान 7.4 होता है। स्वस्थ मनुष्य में पाँच से छह लीटर तक रक्त पाया जाता है। महिला कितना पाया जाता है पूछता है, पाँच से छह लीटर। महिलाओं में पुरुषों की तुलना में कम रक्त होता है। रक्त की उत्पत्ति भ्रूण के मीलोडर्म से होती है। किससे? भ्रूण के मीलोडर्म से रक्त की उत्पत्ति होती है। रक्त के दो प्रमुख घटक हैं, प्लाज्मा और रुधिराणु। रुधिराणु ये तीन प्रकार के होते हैं, रेड ब्लड सेल्स या इरिथ्रोसाइट्स, व्हाइट ब्लड सेल्स या ल्यूकोसाइट्स, रुधिर प्लेट्स या प्लेटलेट्स या थ्रोम्बोसाइट जिनको कहते हैं। प्लाज्मा की बात करें तो यह हल्के पीले रंग का तरल तत्व होता है एवं रक्त का 55 से 60 प्रतिशत भाग होता है। इसका 90 प्रतिशत भाग जल होता है, याद रखिएगा। सात प्रतिशत प्रोटीन और 0.9 परसेंट लवण और 0.1 परसेंट ग्लूकोज होता है। शेष पदार्थ बहुत कम मात्रा में इसमें होता है। प्लाज्मा में ही एंटीबॉडीज होते हैं। पचे हुए भोजन एवं हार्मोन का शरीर में संवहन प्लाज्मा का मुख्य कार्य। प्लाज्मा क्या करता है? पचे हुए भोजन एवं हार्मोन का शरीर में संवहन करता है। फाइब्रिनोजन, प्रोथ्रोम्बिन, ग्लो, ग्लोब्यूलिन, एल्ब्यूलिन आदि प्रमुख प्रोटीन है जो प्लाज्मा से, प्लाज्मा में ये मिलते हैं। रुधिराणु दोस्तों ये रक्त का लगभग 40 से 45 प्रतिशत भाग होते हैं। ये तीन प्रकार के होते हैं। लाल रुधिर कणिकाएं, रेड ब्लड कॉर्पुसेल्स अथवा इरेथ्रोसाइट्स। लाल रुधिर रुधिराणु जो है दोस्तों इनका निन्यानवे प्रतिशत भाग होता है। जो रुधिर है, जो रक्त है, उसका निन्यानवे प्रतिशत भाग रेड ब्लड ही होते हैं। इनका निर्माण अस्थि मज्जा में होता है। कहाँ होता है? अस्थि मज्जा में। महत्वपूर्ण है, पूछता है। इसका मुख्य कार्य शरीर की प्रत्येक कोशिका में ऑक्सीजन को पहुंचाना और कार्बन डाइऑक्साइड को वापस लाना है। आरबीसीज का जीवन काल लगभग 120 दिन होता है। जीवन काल भी पूछता है। इसमें केंद्रक नहीं पाया जाता है, किंतु महत्वपूर्ण है, ऊंट के आरबीसीज में केंद्रक होता है दोस्तों, ठीक है, ये अपवाद है। वैसे तो रेड ब्लड कार्पस्कल्स में केंद्रक नहीं होता है, लाल रुधिर कणिकाओं में केंद्रक नहीं पाया जाता है, लेकिन ऊंट के लाल रुधिर कण में केंद्रक पाया जाता है। आरबीसीज की संख्या हीमोसाइटोमीटर से ज्ञात की जाती है। आरबीसीज में हीमोग्लोबिन पाई जाती है। प्लीहा को आरबीसीज का कब्रगाह कहते हैं। प्लीहा को आरबीसीज का क्या कहते हैं? कब्रगाह। श्वेत रुधिर कणिकाएं दोस्तों या ल्यूकोसाइट्स, इसका मुख्य कार्य शरीर को रोगों के संक्रमण से बचाना है। इनकी संख्या लाल रुधिर कणिकाओं में कम होती है। मानव शरीर में यह 6000 से 9000 प्रति घन मिलीमीटर होता है। रोगी अवस्था में इनकी संख्या अधिक हो, जब रोगी श्वेत रक्त कणिकाएं और जो लाल रक्त कणिकाएं हैं, लाल रक्त कणिकाएं आपको बताया हमने, वो बहुत ज़्यादा मात्रा में होती हैं शरीर का, जो रक्त का 99% होती हैं। तो वहीं श्वेत रुधिर कणिकाएं दोस्तों रक्त का, शरीर में रक्त का एक प्रतिशत लगभग होती हैं, ठीक है। इनमें केंद्रक पाया जाता है, जबकि लाल रक्त कणिकाओं में केंद्रक नहीं पाया जाता है। दोस्तों अगर इसकी कमी हो जाए तो इसकी कमी से ही जो रक्त कैंसर है, पूछता है कि रक्त कैंसर में किसकी कमी, ब्लड कैंसर जो होता है उसमें जिसको ल्यूकेमिया भी कहा जाता है, ठीक है। तो श्वेत रक्त कणिकाएं अपने स्तर से जब कम बनने लगती हैं तो उसको ल्यूकेमिया कहते हैं, जिसे हम ब्लड कैंसर भी कहते हैं। इनका निर्माण दोस्तों कहाँ होता है? तो इनका निर्माण अस्थि मज्जा में होता है। इसी में जो है ये क्या करती है, इनका मुख्य कार्य क्या है दोस्तों? शरीर को रोगों के संक्रमण से बचाना है। ये एंटीजन और एंटीबॉडी का निर्माण करती हैं और इस प्रकार से प्रतिरक्षा तंत्र में भाग लेती हैं, ठीक। इनकी जो संख्या होती है दोस्तों एक लीटर में लगभग चार गुणते दस घाते नौ से लेकर के एक दशमलव एक गुणते दस के घाते दस के बीच होती हैं। इसके साथ ही दोस्तों यह पूछा जाता है कि लाल रुधिर कणिकाओं और श्वेत रुधिर कणिकाओं का अनुपात कितना होता है शरीर में, तो 600 अनुपाते एक होता है। यह अनुपात आपको याद रखना है। इसके अलावा जीवन काल पूछेगा तो दो से चार दिन या एक से चार दिन या दो से चार दिन, अमूमन देखिएगा दो से चार दिन जहां जो ऑप्शन में होगा वही टिक करिएगा। दो से चार दिन इनका जीवन काल होता है और इनकी मृत्यु जो है रक्त में ही हो जाती है। दोस्तों ये न सिर्फ ये सिर्फ अस्थिमज्जा में ही नहीं, इसके अलावा यकृत में भी इनका निर्माण होता है, यकृत में भी इनका निर्माण होता है। जबकि लाल रुधिर कणिकाओं का निर्माण कहाँ होता है? अस्थिमज्जा में, लेकिन उनकी मृत्यु यकृत और प्लीहा में हो जाती है, इसीलिए यकृत और प्लीहा को रक्त का कब्रगाह भी कहा जाता है। लाल रुधिर कणिकाओं का कब्रगाह भी उनको कहा जाता है। तो प्रश्न मेरे कहने का मतलब ये पूछेगा कि यकृत में किस सेल का, किस ब्लड सेल का निर्माण होता है, तो आप डब्ल्यूबीसी श्वेत रुधिर कणिकाएं लगाएंगे, ल्यूकोसाइट्स। फिर रुधिर प्लेटलेट्स आते हैं दोस्तों, आप सुने होंगे अक्सर कि डेंगू ज्वर में कमी हो जाती है इनकी बहुत ज़्यादा, जिससे मृत्यु भी हो जाती है व्यक्ति की, तो वो प्लेटलेट्स की कमी ही हो जाती है, थ्रोम्बोसाइट्स की कमी हो जाती है। इसका निर्माण दोस्तों अस्थि मज्जा में होता है, जबकि इसकी मृत्यु प्लीहा में होती है। रुधिर प्लेटलेट्स का जीवन तीन से पांच दिन का होता है। इसका मुख्य कार्य रक्त का थक्का बनाने में मदद करना है। इसमें केंद्रक नहीं पाया जाता है, इसमें भी केंद्रक नहीं पाया जाता आरबीसी की तरह, तो केंद्रक सिर्फ डब्ल्यूबीसी में पाया जाता है। यह केवल मनुष्य एवं अन्य स्तनधारियों के रक्त में ही पाया जाता है।
रक्त के कार्य क्या होते हैं? शरीर के ताप को नियंत्रित करना, रक्त का थक्का बनाना, O two C O two पचा हुआ भोजन, उत्सर्जी पदार्थ एवं हार्मोन का संवहन करना। O two C O two क्या है? ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड। रक्त रक्त समूह ब्लड ग्रुप की बात करें, रक्त समूह की खोज कार्ल लैंडस्टीनर ने किया था। एंटीजन आरबीसीज में पाए जाते हैं तथा एंटीबॉडी प्लाज्मा में पाए जाते हैं। तो मनुष्य में एंटीजन के आधार पर चार प्रकार के रक्त समूह पाए जाते हैं। रुधिर समूह ए में या ए ग्रुप में केवल ए एंटीजन पाया जाता है और एंटीबॉडी बी पाया जाता है। बी रुधिर समूह में केवल बी एंटीजन पाया जाता है और केवल ए जो है एंटीबॉडी पाया जाता है। ए बी ग्रुप में ए बी दोनों एंटीजन पाए जाते हैं और एंटीबॉडी कोई नहीं पाया जाता है। ओ ग्रुप में कोई एंटीजन नहीं पाया जाता है जबकि एंटीबॉडी दोनों पाए जाते हैं, इसीलिए ओ को किसी को भी दिया जा सकता है। रक्त समूह या ब्लड ग्रुप ओ को सर्वदाता यूनिवर्सल डोनर रक्त समूह कहते हैं क्योंकि इसमें कोई एंटीजन नहीं होता है। रक्त समूह ए बी को सर्वग्राही कहते हैं क्योंकि इसमें कोई एंटीबॉडीज नहीं होता है। रक्त के आधान ब्लड ट्रांसफ्यूजन के वक्त आर एच फैक्टर की भी जांच की जाती है। आर एच प्लस को आर एच प्लस का रक्त एवं आर एच माइनस को आर एच माइनस रक्त ही दिया जा सकता है। अर्थात ए बी पॉजिटिव है तो इसको ए बी पॉजिटिव या बी पॉजिटिव या ए पॉजिटिव, जिसमें आर एच फैक्टर प्लस रहेगा, ओ पॉजिटिव यही दिया जा सकता है, निगेटिव नहीं दिया सकता। अर्थात ए निगेटिव बी निगेटिव, जिसमें निगेटिव आर एच फैक्टर हो वो नहीं दिया जा सकता। यह आपको याद रखना है। यदि पिता का रक्त आर एच पॉजिटिव हो तथा माता का रक्त आर एच निगेटिव हो तो जन्म लेने वाले शिशु की गर्भावस्था अथवा जन्म लेने के तुरंत बाद मृत्यु हो जाती है। बहुत महत्वपूर्ण है, आर एच पॉजिटिव और आर एच निगेटिव नहीं होना चाहिए, ठीक है। और यह स्थिति आमतौर पर प्रथम संतान के जन्म के बाद आती है, यह भी आपको याद रखना है। माता एवं पिता के रक्त समूह के आधार पर बच्चों में संभावित तथा असंभावित जो रक्त समूह है याद रखिएगा। माता पिता का अगर ए और बी हो, कि एक का ए हो एक का बी हो, तो बच्चों में संभावित जो ब्लड ग्रुप होंगे या तो ओ होगा या ए होगा या बी होगा या ए बी, मतलब कोई भी हो सकता है, असंभावित कोई नहीं है, अर्थात कोई भी ब्लड ग्रुप संभव है अगर ए एक का हो माता का और पिता का बी हो, या पिता का ए हो माता का बी हो, तो दोनों का ए ए हो तो केवल ए और ओ बच्चों में संभावित जो ब्लड ग्रुप होगा ए और ओ, और बच्चों में असंभावित जो होगा बी और जो बचे दो वह संभावित। माता पिता में अगर दोनों में बी हो तो बी और ओ बच्चों में हो सकता है, या बी होगा या ओ होगा।
दोनों में ओ ओ हो तो हमेशा ओ ही होगा बच्चों में। ए बी दोनों में हो तो ए बी और ए बी, ओ नहीं हो सकता, ठीक है। अगर ए बी ए बी दोनों माता पिताओं में, माता पिता का blood group A B A B हो तो बच्चे में या तो ए होगा या तो बी होगा या ए बी होगा। इसी तरह एक का ओ हो और एक का ए हो तो वही दोनों बच्चों में हो सकता है। इसी तरह ओ बी में ओ या बी होगा, ओ ए बी में या तो ए होगा या बी, ओ नहीं हो सकता, ठीक है, ओ नहीं हो सकता और ए बी भी, भी नहीं हो सकता, या ए होगा या बी होगा। इसी तरह ए और ए बी हो तो A B A B, O नहीं हो सकता, बी और ए बी हो तो A B A B, O नहीं हो सकता। इस लिस्ट को आप याद रखिएगा। माता या पिता में से किसी एक का या दोनों का रक्त समूह ओ होने पर संतानों में ए बी रक्त समूह उपस्थित नहीं होगा, जैसा आपने ऊपर देखा लिस्ट में, ठीक, देख लीजिएगा। इनमें से दिया है कि रुधिर वर्ग है और किसको ये दे सकते हैं, ठीक है। ए जो है, ए तथा ए बी का रक्तदान कर सकता है, ए और ए बी को रक्तदान कर सकता है, बी, बी तथा ए बी को रक्तदान कर सकता है, ए बी किसी भी वर्ग को का रक्त प्राप्त कर सकता है लेकिन ए बी के ही व्यक्ति को यह रक्तदान कर सकता है। ओ किसी भी वर्ग को रक्तदान कर सकता है लेकिन केवल ओ से ही रक्तदान प्राप्त कर सकता है, लेकिन आर एच फैक्टर को ध्यान में रखेंगे। ह्यूमन डिजीज, मानव रोग देखेंगे, शरीर के किसी भी अंग या तंत्र में जब असामान्यता उत्पन्न हो जाती है तो उसे हम रोग कहते हैं। वे जीव जो रोग उत्पन्न करते हैं रोगाणु कहलाते हैं। रोग के प्रकार तथा कारण, संक्रामक रोग जो होते हैं जीवित रोगाणुओं जैसे जीवाणु, कवक, विषाणु, प्रोटोजोआ आदि के कारण होते हैं, जैसे टीबी, टाइफाइड, हैजा आदि। संक्रामक रोगों का फैलाव दूषित भोजन, दूषित जल, वायु, मक्खी, मच्छर आदि के द्वारा एक दूसरे दूसरी जगह फैलता है। संक्रामक मतलब संक्रमण से जो फैलते हो। ह्रासित रोग दो, दो होते हैं दोस्तों, उम्र बढ़ने के साथ विभिन्न शारीरिक अंगों की क्रियाशीलता में कम होना, ये ह्रास होने से जो रोग होता है जैसे हृदय रोग। हीनताजन्य रोग दोस्तों विभिन्न पोषक तत्वों की कमी से होते हैं, जैसे रिकेट्स, रतौंधी, बेरी बेरी एनीमिया। एलर्जी किसी पदार्थ के प्रति अत्यधिक संवेदनशीलता यदि किसी के भीतर होती है तो एलर्जी हो जाती है उसे। कैंसर ये अनियमित ऊतक वृद्धि के कारण होता है। आनुवांशिक रोग दोस्तों आनुवांशिक कारणों के कारण होते हैं, जैसे हीमोफीलिया, वर्णांधता। सामाजिक रोग जैसे मदिरापान तथा नशाखोरी, ये सभी सामाजिक रोग हैं। अब देखिए जीवाणु जनित रोग, जीवाणु से कौन कौन से रोग होते हैं, जीवाणुओं का नाम। हैजा विब्रियो कोलेरी नामक जीवाणु से होता है, ये प्रभावित अंग भी पूछता है दोस्तों, याद रखिएगा, तो आंत इससे प्रभावित होता है। जैसे डिप्थीरिया ये कारण बैक्टीरियम डिप्थीरियाई से होता है और श्वास नली को प्रभावित करता है। क्षय रोग या टीबी माइकोबैक्टीरियम नामक जीवाणु से होता है और फेफड़े को प्रभावित करता है।
तो इसके जीवाणु का नाम क्या है? Mycobacterium tuberculosis, Mycobacterium tuberculosis. कोढ़ दोस्तों माइकोबैक्टीरियम लेप्री से होता है, तंत्रिका तंत्र और त्वचा इससे प्रभावित होता है। टिटनेस दोस्तों क्लोस्ट्रीडियम टिटेनी से होता है, तंत्रिका तंत्र प्रभावित होता है। टाइफाइड साल्मोनेला टाइफोसा से होता है, आंत प्रभावित होता है। प्लेग पास्चुरेला पेस्टिस से होता है। ये सभी जीवाणु हैं और फेफड़ा और आंख को प्रभावित करता है, दोनों पैर के बीच कांख दोस्तों, जो कांख होती है दोनों पैर को मध्य में मिलाने वाली। काली खांसी ये बॉर्डेटेला पर्टुसिस स्वतंत्र तंत्र को प्रभावित करते हैं। काली खांसी बॉर्डेटेला पर्टुसिस श्वसन तंत्र को प्रभावित करती है। न्यूमोनिया का जो है किस जीवाणु से होता है? डिप्लोकोकल न्यूमोनी से फेफड़े को प्रभावित करता है। गोनोरिया यह मूत्र मार्ग को प्रभावित करता है। निसेरिया गोनोरहिया ये जीवाणु से होता है। सिफिलिस दोस्तों ट्रेपोनेमा पैलेडियम नामक जीवाणु से फैलता है और शिश्न को यह प्रभावित करता है। विषाणु की बात करें, विषाणु द्वारा उत्पन्न मानव सिफिलिस याद रखिएगा, बहुत लोग विषाणु लगा देते हैं लेकिन यह जीवाणु से होता है, बैक्टीरिया से। विषाणु द्वारा उत्पन्न जो रोग हैं ये एड्स दोस्तों प्रतिरक्षी प्रणाली को प्रभावित करता है। पोलियो केंद्रीय तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है। रेबीज केंद्रीय तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है। हेपेटाइटिस यकृत को प्रभावित करता है। पीलिया यकृत को प्रभावित करता है। मेनिंजाइटिस मस्तिष्क को प्रभावित करता है और चेचक दो है जो है मुख्यतः त्वचा को प्रभावित करता है। परजीवी प्रोटोजोआ द्वारा उत्पन्न रोग दोस्तों कालाजार, इससे प्रभावित जो अंग है दोस्तों अस्थि मज्जा है। और किस परजीवी से होता है? लिशमैनिया डोनावानी से, इसका वाहक बालू मक्खी है। पायरिया दोस्तों मसूड़े को प्रभावित करता है। एंट अमीबा जिंजीवेलिस इसका जो है परजीवी है। मलेरिया दोस्तों तितली एवं आरबीसीज को प्रभावित करता है और प्लाज्मोडियम इसका वाहक है, प्लाज्मोडियम या प्लाज्मोडियम वाइवैक्स। मादा एनिफ्लीज मच्छर इसका वाहक है। पेचिस दोस्तों ये आंत को प्रभावित करता है। एंट अमीबा हिस्टोलिटिका इसका परजीवी है। निद्रा रोग दोस्तों मस्तिष्क को प्रभावित करता है। ट्रिपो, ट्रिपेनोसोमा यह परजीवी से इसका रोग होता है और सीसी मक्खी इसका वाहक है। फफूंद फंगल से जो रोग फैलते हैं, गंजापन है, बाल्डनेस किस कवक कारण होता है? टीनिया कैपिटिस, याद रखिएगा टीनिया कैपिटिस नामक कवक से होता है। दाद दोस्तों रिंग वार्म जिसको कहते हैं, किस कवक कारण होता है? ट्राइकोफाइटान नामक कवक से। खाज दोस्तों किस कवक कारण होता है? एकेरस स्केबीज से।
कक कवक या फफूंद जनित रोग कौन कौन से हैं? गंजापन, दाद, दमा, एथलीट फुट, खाज आदि। दमा किस कवक कारण होता है? एस्परजिलस फ्यूमिगेटस नामक कवक से। आनुवांशिक रोग दोस्तों जो है, वर्णांधता, इसमें इसके रोगी लाल एवं हरे रंग में भेद नहीं कर पाते हैं। यह रोग एक्स गुण गुणसूत्र पर उपस्थित रहता है। किसमें? एक्स गुणसूत्र पर। यदि वर्णांध पुरुष की शादी सामान्य महिला से होती है तो उसके बच्चों में लड़कियां इस रोग के जीन की वाहक होंगी तथा लड़के सामान्य होंगे। हीमोफीलिया दोस्तों रोग केवल पुरुषों में पाया जाता है, महिलाएं इस रोग के जीन की वाहक होती हैं। और हीमोफीलिया रोग होता क्या दोस्तों? इस रोग में व्यक्ति चोट लगने पर आधा घंटा से 24 घंटे तक रक्त में थक्का ही नहीं बनता है, ठीक है। और यह मुख्यतः जैसा कि हमने बताया पुरुषों में होता है। स्त्रियों में यह रोग तभी होता है जब उसके दोनों गुणसूत्र जो है इससे प्रभावित हो, नहीं तो नहीं होता है। और इस रोग की वाहक दोस्तों स्त्रियां होती हैं। ऐसा नहीं कि स्त्रियों में होता ही नहीं, लेकिन तभी होता है जब दोनों गुणसूत्र अर्थात दोनों एक्स एक्स प्रभावित हों तभी होता है। टर्नर सिंड्रोम एक और रोग होता है दोस्तों, याद रखिएगा। Turner syndrome, Klinefelter syndrome, Down syndrome, Patau syndrome, ये सब भी आनुवंशिक रोग हैं। टर्नर सिंड्रोम में जो स्त्रियां हैं वो ग्रसित होती हैं, इनमें गुणसूत्रों की संख्या 45 होती है। तो टर्नर सिंड्रोम ये स्त्रियों में रोग होता है। इसमें शरीर अल्प विकसित हो जाए, कद छोटा हो जाता है, वक्ष चपटा हो जाता है, जननांग प्रायः अविकसित हो जाता है जिससे वे बांझ हो जाती हैं। क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम दोस्तों यह रोग पुरुषों में होता है, याद रखिएगा। टर्नर स्त्रियों में, क्लाइनफेल्टर इस पुरुषों में। इस रोग से ग्रसित पुरुषों में गुणसूत्रों की संख्या सैंतालीस हो जाती है। कितनी हो जाती है? सैंतालीस। टर्नर में एक कम हो जाती है अर्थात पैंतालीस हो जाती है, मुख्यतः कितनी होती है? छियालीस। और क्लाइनफेल्टर में एक गुणसूत्र बढ़ जाता है, सैंतालीस हो जाती है। इसमें पुरुषों का वृषण अल्प विकसित एवं स्तन स्त्रियों के समान विकसित हो जाता है। इस रोग से ग्रसित पुरुष नपुंसक होता है, ठीक, थर्ड जेंडर जिसको कहते हैं। इसी तरह डाउन सिंड्रोम एक होता है दोस्तों। इस रोग में क्या होता है, जो रोगी होता है मंद बुद्धि का होता है, आंखें टेढ़ी हो जाती हैं, जीभ मोटी हो जाती है, अनियमित शारीरिक ढांचा हो जाता है जिसे मंगोलिज्म भी कहा जाता है। पटाओ सिंड्रोम दोस्तों एक होता है, इसमें रोगी का ऊपर का होंठ बीच से कट जाता है, इसको पटाओ सिंड्रोम कहते हैं। तालू में उसके दरार हो जाता है। इस रोग में रोगी मंद बुद्धि का नेत्र रोग आज से प्रभावित भी हो सकता है। तो ये सभी गुणसूत्र आनुवांशिक रोग हैं। मानव रोग संबंधी जो प्रमुख तथ्य exams के लिए इंपॉर्टेंट है, डीपीटी का टीका अथवा ट्रिपल एंटीजन किन बीमारियों के बचाव हेतु लगाया जाता है दोस्तों? ट्रिपल एंटीजन डिप्थीरिया, काली खांसी तथा टिटनेस। डिप्थीरिया, काली खांसी तथा टिटनेस, डीपीटी का टीका। एमएमआर का टीका दोस्तों किस बीमारी हेतु दिया जाता है? खसरा, गलसुआ और रुबेला, मीसल, मम्स और रुबेला, एमएमआर। हीमोफीलिया आनुवंशिक रोग है, इससे क्या होता है, इसी इस रोग में रक्त का थक्का नहीं जमता है, ए बनता। एपिडर्मिक रोग संबंधित है त्वचा से, एपिडर्मिक डर्म जहां लग गया वहां त्वचा आ गया। एस्टिग्मेटिज्म दोस्तों की कैसी बीमारी है, आंखों की। ओंकोलॉजी दोस्तों किसका अध्ययन है, कैंसर का अध्ययन। किस मनोरोग, ओंकोलॉजी दोस्तों कभी-कभी कैंसर देता है, कभी-कभी ऑप्शन में कैंसर नहीं रहेगा तो ट्यूमर रहेगा, तो ट्यूमर भी सही रहेगा। किस मनोरोग को पागल की संज्ञा दी जाती है, तो साइकोसिस, साइको है ना। अपनी महानता के बारे में झूठा विश्वास कौन है, पैरानोनिया, पूछा गया है आईएएस के exams में। अपनी महानता के बारे में झूठा विश्वास paranoia. Hysteria, schizophrenia, psychoneurosis, साइकोसिस, पैरानोनिया, पीडोफिलिया आदि ये सभी मानसिक रोग हैं, इनको याद रखना है आपको। प्रदूषण जनित रोग दोस्तों कौन से हैं, मीना माता, इटाई रोग, blue baby syndrome, black foot आदि। मीना माता रोग पारा की अधिकता के कारण हो जाता है, इटाई इटाई रोग कैडमियम के कारण, ब्लू बेबी सिंड्रोम जल में नाइट्रेट की अधिकता के कारण, ब्लैक फुट आर्सेनिक के कारण होता है। याद रखिएगा, पूछता ही पूछता है। एथेरोस्क्लेरोसिस ये किसके द्वारा होता है, किस पदार्थ के अधिक सेवन से होता है, तो संतृप्त वसा के सेवन, अधिक सेवन से एथेरोस्क्लेरोसिस हो जाता है। मेनिनजाइटिस रोग का संबंध किस अंग से होता है, मस्तिष्क से होता है। ऐसा S A R S severe acute respiratory syndrome का संबंध होता है दोस्तों श्वसन तंत्र से। किस विवाह संबंध में एरिथ्रोब्लास्टोसिस फीटेलिस रोग की संभावना है, यदि आर एच प्लस पुरुष हो जाए और आर एच माइनस स्त्री हो जाए। बीएमडी परीक्षण किया जाता है दोस्तों किसकी पहचान के लिए, ऑस्टियोपोरोसिस के ही, ऑस्टियोपोरोसिस जो अस्थि में खनिज की मात्रा है उसके पहचान के लिए, जिसको बोन मिनरल डेंसिटी कहा जाता है। क्या कहा जाता है, बीएमडी का फुल फॉर्म ही पूछता है, बोन मिनरल डेंसिटी, तो ऑस्टियोपोरोसिस को कहा जाता है इसके परीक्षण को। एनोस्मिया कहते हैं दोस्तों घ्राण संवेदना कमी को। मनुष्य में जीवाणु जनित रोग जो हैं हैजा, डिप्थीरिया, कोढ़, टिटनेस, टाइफाइड, अभी हम, हमने आपको बताया। विषाणु जनित रोग एड्स, रेबीज, पीलिया, पोलियो, हेपेटाइटिस, मेनिनजाइटिस, चेचक आदि। प्रोटोजोआ जनित, फफूंद जनित, ये सब बताया अभी आपको। पाचन तंत्र है आपका, भोजन के पाचन की संपूर्ण प्रक्रिया पांच अवस्थाओं में होती है, किसमें अंतर्ग्रहण, पाचन, अवशोषण, स्वागीकरण और मल परित्याग। अंतर्ग्रहण भोजन को मुख गुहा में ले जाना, अंतर्ग्रहण भोजन को जब आप मुख में ले जाते हैं तो उसी को अंतर्ग्रहण कहा जाता है। यह पहला, पहली प्रक्रिया होती है भोजन ग्रहण करने की। मनुष्य में पाचन क्रिया निम्नलिखित अंगों द्वारा संपन्न होती है, मुख गुहा द्वारा, फिर भोजन नली, आमाशय, फिर छोटी आंत, फिर बड़ी आंत, फिर मलाशय एवं गुदा। भोजन का अवशोषण छोटी आंत में होता है। कहां होता है अवशोषण? छोटी आंत में। पचे हुए भोजन को रुधिर में पहुंचाना अवशोषण कहलाता है।
जो पचा हुआ भोजन है उसको रुधिर में पहुंचाना, प्लाज्मा फिर इसका संवहन करता है बॉडी में। अवशोषित भोजन का शरीर के उपयोग में लाना क्या कहलाता है? स्वांगीकरण कहलाता है। अपच भोजन बड़ी आंत में पहुंचता है, जहां जीवाणु इसे मल में बदल देते हैं, जिसे गुदा द्वारा बाहर निकाल दिया जाता है। टायलिन दोस्तों, ये शरीर के एंजाइम की बात करें, टायलिन एंजाइम यह लार में पाया जाता है या भोजन की मंड को माल्टोज में बदल देता है। तो टायलिन कहाँ पाया जाता है? स्लाइवा में। पेप्सिन यह आमाशय में जठर ग्रंथियों से स्रावित होता है, यह प्रोटीन को पेप्टोन्स में बदल देता है। रेनिन दोस्तों यह आमाशय में जठर ग्रंथियों से स्रावित होता है, यह दूध को पचाता है। दूध को प्रोटीन, दूध की जो प्रोटीन है कैसीन, उसको कैल्शियम पैराकेसिनेट में बदल देता है। तो दूध को पचाने में कौन प्रोटीन आवश्यक है? रेनिन। ट्रिप्सिन दोस्तों यह अग्नाशयी रस में पाया जाता है, अग्नाशय में पाया जाता है, यह प्रोटीन को पॉलीपेप्टाइड्स में बदल देता है। किसमें? पॉलीपेप्टाइड्स में। लाइपेज या वसा को वसीय अम्ल एवं ग्लिसरॉल में बदल देता है। ये सभी एंजाइम दोस्तों क्या होते हैं? एंजाइम हमने बताया आपको प्रोटीन ही होते हैं। यकृत, यकृत मानव शरीर की सबसे बहुत महत्वपूर्ण है, लीवर से प्रश्न बनता ही बनता है। यकृत मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है, जिसका भार डेढ़ किलोग्राम से दो किलोग्राम के मध्य होता है। यकृत में आवश्यक से, आवश्यकता से अधिक शर्करा कार्बोहाइड्रेट ग्लाइकोजन के रूप में संचित रहती है। जरूरत पड़ने पर यह पुनः ग्लूकोज में परिवर्तित हो जाती है। यह प्रोटीन उपापचन में सक्रिय रूप से भाग लेता है। प्रोटीन उपापचन में कौन सक्रिय रूप से भाग लेता है? यकृत। प्रोटीन के विघटन के परिणाम स्वरूप निकले विषैले अमोनिया को यह यूरिया में परिवर्तित कर देता है। रक्त का थक्का बनने में मदद करने वाले प्रोटीन फाइब्रिनोजन, फाइब्रिनोजन तथा प्रोथ्रोम्बिन का संश्लेषण एवं संग्रह भी यकृत में होता है। यकृत हिपेरिन नामक मुख्य पदार्थ बनाता है जो रक्त वाहिनियों में रक्त के जमने को रोकता है। पित्त रस का स्राव कहां से होता है? यकृत से होता है। यह क्षारीय द्रव होता है पित्तरस। पित्त का संचय पित्ताशय में होता है, पित्त की थैली या पित्ताशय में होता है, संचय होता है, लेकिन स्रावण यकृत से होता है, याद रखिएगा। यकृत में विटामिन पूछता है पित्त का स्रावण कहां से होता है, तो आप लगा देंगे पित्त की थैली या पित्ताशय लगा देंगे, गलत हो जाएगा, यकृत से होता है। यकृत में विटामिन ए व विटामिन डी संचित रहता है। यदि आवश्यकता से अधिक ग्लूकोज रक्त में आ जाता है तो यकृत में यह ग्लाइकोजन में परिवर्तित हो जाता है। यह क्रिया क्या कहलाती है? ग्लाइकोजेनेसिस। जब रक्त में ग्लूकोज की मात्रा कमी हो जाती है तो ग्लाइकोजन का परिवर्तन ग्लूकोज में हो जाता है। यह क्रिया क्या कहलाती है? ग्लाइकोजिनोसिस। तो ग्लाइकोजिनोसिस और ग्लाइकोजेनेसिस में अंतर समझिएगा। भोजन में जहर से व्यक्ति की मौत होने पर पोस्टमार्टम में किसकी जांच की जाती है? लीवर की, यकृत की। पीलिया एवं हेपेटाइटिस रोग में प्रभावित अंग जो दोस्तों यकृत है।
जीभ से संबंधित जीवा पर लगभग दस हजार स्वाद कलिकाएं होती हैं। ये अधिकतर छोटे उभारों के रूप में जीभ पर और उसके किनारों पर होते हैं। जीभ के विभिन्न भाग पर चार विभिन्न प्रकार के स्वादों के प्रति अलग-अलग संवेदनशील होते हैं। जीवा के दोनों किनारों पर स्थित टेस्ट बड्स दोस्तों खट्टेपन का एहसास कराते हैं। जीवा के पिछले भाग पर जो स्थित बड्स होते हैं कड़वेपन का एहसास कराते हैं। जीवा के अग्रभाग में स्थित बड्स होते हैं नमकीन व मीठे का जो अग्रभाग में होते हैं एहसास कराते हैं। और जीवा के मध्य भाग किसी प्रकार के स्वाद का अनुभव नहीं करता है। लड़कियों में स्वादा कलिकाएं अधिक होती हैं, याद रखिएगा। अब कंकाल के तंत्र की बात करें, शरीर का ढांचा हड्डियों का बना होता है। मनुष्य के शरीर में 206 हड्डियां सामान्यतः पाई जाती हैं। जन्म के समय पूछता है, जन्म के समय शिशु में लगभग 300 छोटी बड़ी हड्डियां कितनी होती हैं? लगभग 300 हड्डियां होती हैं। चेहरे में अस्थियों की कुल संख्या दोस्तों कितनी होती है? चेहरे में 14, जबकि खोपड़ी में कितनी होती हैं? 8 अस्थियां होती हैं। कंकाल तंत्र शरीर को निश्चित आकार एवं आकृति प्रदान करता है, शरीर का ढांचा सुदृढ़ करता है। शरीर की सबसे बड़ी हड्डी कौन ही है? फीमर है, जांघ की हड्डी, तथा सबसे छोटी हड्डी स्टेपीज जो कि कान की हड्डी है। मांसपेशी एवं अस्थि के जोड़ को क्या कहते हैं? टेंडन कहा जाता है। अस्थि से अस्थि के जोड़ को लिगामेंट कहा जाता है। मनुष्य में कुहनी की संधि को हिज संधि कहते हैं। उत्सर्जन तंत्र की बात करें तो वृक्क, त्वचा, यकृत, फेफड़ा, नाक, बड़ी आंत मनुष्य के उत्सर्जित अंग होते हैं। ये मनुष्य के उत्सर्जी अंग है। वृक्क की कार्यात्मक इकाई दोस्तों क्या होती है? पूछता है नेफ्रॉन जो है वृक्क की कार्यात्मक इकाई होती है। मूत्र हल्का अम्लीय होता है, अर्थात पीएच सेवन, पीएच सिक्स इसका होता है पीएच मान, तथा पीले रंग का यह होता है। मूत्र का रंग उसमें उपस्थित वर्णक यूरोक्रोम के फलस्वरूप होता है। यूरोक्रोम कहाँ पाया जाता है? तो मूत्र में। हीमोग्लोबिन के विखंडन से यह बनता है। हीमोग्लोबिन में क्या पाया जाता है दोस्तों? मुख्यतः आयरन पाया जाता है, ठीक है। मूत्र में लगभग पचानवे प्रतिशत जल, दो प्रतिशत लवण, two point seven percent urea एवं जीरो पॉइंट थ्री परसेंट यूरिक अम्ल उपस्थित होता है। वृक्क में बनने वाली पथरी कैल्शियम ऑक्सलेट का, किसका? कैल्शियम ऑक्सलेट का बना होता है। वृक्क को कम काम न करने पर व्यक्ति को डायलिसिस करवाना पड़ता है। यकृत का कार्य रुधिर की अमोनिया को यूरिया में परिवर्तित करके उत्सर्जन में मुख्य भूमिका निभाना होता है। यकृत। फेफड़े की बात करें तो फेफड़े का कार्य कार्बन डाइऑक्साइड एवं जल को जलवाष्प के रूप में बाहर करना होता है। आंत का कार्य अनपचे भोजन एवं अन्य उत्सर्जी पदार्थों को मल के रूप में बाहर करना होता है। त्वचा का कार्य दोस्तों, त्वचा की स्वेद ग्रंथियां ये जो हैं पसीने का स्रावण करती हैं। तो ये सभी उत्सर्जन तंत्र हैं। उत्सर्जन मतलब निकालना, ठीक है ना।
तंत्रिका तंत्र की बात करें, तंत्रिका तंत्र के भाग दोस्तों मस्तिष्क, मेरुरज्जु तथा तंत्रिकाएँ होती हैं। समन्वयन एवं नियंत्रण में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका तंत्रिका तंत्र के अंतर्गत मस्तिष्क की होती है। मस्तिष्क को तीन भागों में विभाजित किया जाता है। तीनों भागों को आपको याद रखना है क्या? प्रमस्तिष्क या सेरिब्रम। यह मस्तिष्क का सबसे बड़ा और सबसे महत्वपूर्ण भाग होता है। सेरिब्रम सभी मानसिक क्रियाओं का नियंत्रण करता है। यह इच्छा शक्ति, स्मरण शक्ति, अनुभव, सुनना, देखना, सूंघना, बोलना, शरीर में चेतना के कार्यों का नियंत्रण करता है। अनुमस्तिष्क दूसरा भाग होता है या सेरिबेलम जिसको कहते हैं। यह शरीर का संतुलन बनाए रखता है एवं ऐच्छिक पेशियों के संतुलन पर, संकुचन पर नियंत्रण करता है। ऐच्छिक पेशियाँ क्या होती हैं? जो हमारी इच्छा से नियंत्रण में होती हैं। मेडुला आब्लोगोंटा, यह मस्तिष्क का सबसे पीछे का भाग होता है। यह हृदय की धड़कन, पाचन अंगों एवं श्वसन अंगों के कार्यों का नियंत्रण करता है। मेडुला ऑब्लोंगेटा। मनुष्य के मस्तिष्क का वजन लगभग 1400 ग्राम होता है। तन की तंत्रिका ऊतक की इकाई को क्या कहते हैं दोस्तों? न्यूरॉन कहते हैं। प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण मेरु रज्जु का महत्वपूर्ण का प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण किसका प्रमुख कारण है? मेरु रज्जु का, मेरुदंड। अब बहिस्रावी ग्रंथियाँ क्या होती हैं? यह नलिका युक्त डक्ट ग्लैंड्स होती है, इससे एंजाइम का स्राव, इससे क्या होता है? बहिस्रावी ग्रंथियों से एंजाइम का स्राव होता है, जैसे दुग्ध ग्रंथि, स्वेद ग्रंथि, अश्रु ग्रंथि, लार ग्रंथि, ये सभी एंजाइम निकालती हैं, ठीक है ना। वहीं अंतःस्रावी ग्रंथि क्या होता है दोस्तों? यह नलिका विहीन ग्रंथि होती है, इसमें नलिका नहीं पाई जाती है। इससे हार्मोन का स्राव होता है। यह हार्मोन रक्त प्लाज्मा के द्वारा शरीर के विभिन्न भागों में जाता है, जैसे pituitary gland, thyroid gland, adrenal gland, ये सभी अंतःस्रावी ग्रंथियाँ, इसमें नलिका नहीं पाई जाती है। नल और बहिस्रावी ग्रंथियों में नलिका पाई जाती है, इसमें एंजाइम का स्राव होता है। तो बहिस्रावी से एंजाइम का स्राव होता है, अंतःस्रावी से हार्मोन का स्राव होता है। वहीं कुछ मिश्रित ग्रंथियाँ भी होती हैं, इनसे एंजाइम और हार्मोन दोनों का स्राव होता है। तो शरीर में कौन सी मिश्रित ग्रंथि उपलब्ध है? तो अग्नाशय, पैंक्रियाज, ये बहिस्रावी अंतःस्रावी दोनों है, अर्थात मिश्रित ग्रंथियाँ हैं, ठीक। तो अंतःस्रावी ग्रंथियाँ, पीयूष ग्रंथि यह ग्रंथि मस्तिष्क में होती है। पीयूष ग्रंथि को मास्टर ग्लैंड भी कहा जाता है, सबसे छोटी ग्रंथि है। थायराइड ग्रंथि यह ग्रंथि गले में स्थित होती है। पीनियल कॉम यह ग्रंथि मस्तिष्क में स्थित होती है। पैराथायराइड ग्रंथि थायराइड में धंसी एवं गले में स्थित होती है। थाइमस ग्रंथि यह ग्रंथि वक्ष में स्थित होती है। थाइमस एड्रिनल ग्रंथि यह पेट में, उदर में स्थित होती है। रक्तदाब की बात करें तो मनुष्य का जो रक्तदाब है सामान्य मनुष्य का 180 से 80 मिलीमीटर पारा होती है। ये एच क्या है? पारा है, पूछता है एच क्या है? पारा है। स्वस्थ मनुष्य का रक्तदाब होता है एक सौ अस्सी मिलीमीटर एच तथा 80 मिलीमीटर H G. M M का अर्थ क्या है? मिलीमीटर, एच जी का अर्थ है मरकरी या पारा। उच्च रक्तदाब दोस्तों यह क्या है? अधिक शारीरिक कार्य, चिंता, घबराहट, ये उच्च रक्तदाब जिसको आप अक्सर हाई ब्लड प्रेशर कहते हैं। एच अधिक शारीरिक कार्य किए करने से, चिंता करने से, घबराहट आदि की स्थिति में धमनी का व्यास कम हो जाता है, जिसके कारण यह होता है। अंगों तक रुधिर पहुंचाने में हृदय को अधिक बल लगाना पड़ता है, इसके कारण भी उच्च रक्तचाप होता हो, होता है। यदि कोई व्यक्ति लगातार उच्च रुधिर दाब से पीड़ित है, अर्थात 150 या 90 पीड़ित है, तो यह अवस्था हाइपरटेंशन कहलाती है। वैसे सामान्यतः क्या होता है, 80 से 140 यह दाब होता है, लेकिन 150 से एक सौ न-, एक सौ, एक सौ पचास से 90 होने पर क्या होगा, वह उच्च रुधिर दाब से पीड़ित होता है। यह अवस्था क्या कहलाती है, हाइपरटेंशन की। वहीं निम्न रक्तदाब में क्या होता है, कुपोषण से, थकान एवं रुधिर की कमी के कारण यह होता है। हृदय कम दाब से रक्त को धमनियों में भेजता है, जिससे सभी अंगों में आवश्यकता अनुसार रक्त नहीं पहुंच पाता है। यदि कोई व्यक्ति लगातार निम्न रक्तदाब से पीड़ित है तो यह अवस्था हाइपोटेंशन कहलाती है। क्या? हाइपोटेंशन। पौधे के भाग की बात करें तो जड़ का विकास मूलांकुर से, जबकि तना का विकास प्रांकुर से होता है। जड़ का विकास मूलांकुर से, तने का विकास प्रांकुर से होता है। जड़ का कार्य पौधे को भूमि में स्थिर रखना, जल एवं खनिज लवण को अवशोषित करना है। जड़ दो प्रकार की होती है, मूसला जड़ तथा अपस्थानिक जड़। मूसला जड़ का रूपांतरण दोस्तों शंकु आकार का जब मूसला जड़ हो जाता है तो गाजर, कुंभी रूप में शलजम, चुकंदर आप देखते हैं, तुकु रूप में मूली देखते हैं, तुर्कू रूप में मूली। भूमिगत तनों का रूपांतरण देखिए, ये तनों का रूपांतरण है, पूछता है कि हल्दी, आलू, बंडा, जिमीकंद, शलकर, ये सभी क्या है, तो ये सभी तने हैं, ठीक है। इनका रूपांतरित रूप हम लोग प्रयोग करते हैं। तो प्रकंद जैसे हल्दी, अदरक हो गया, कंद आलू हो गया, घनकंद, बंडा, जिमीकंद, शल्ककंद, प्याज, लहसुन, ये सभी शल्ककंद हैं। पत्तियों का कार्य अक्सर पूछता भी है, यह प्रकाश संश्लेषण द्वारा भोजन का निर्माण, वायु विनिमय, जल का वाष्पन और संचय आदि ये सभी पत्तियों का कार्य होता है। वाष्पन का कार्य भी पत्तियां करती हैं, ठीक है। यह पौधे का जनन अंग है। पुष्प जनन अंग कौन है? पत-, पौधे का पत्तियां। पुष्प में बाह्य दलपुंज, दलपुंज, पुमंग और जायांग पाए जाते हैं। पुमंग दोस्तों नर जननांग, जबकि जायांग मादा जननांग होते हैं। फल की बात करें तो परिपक्व अंडाशय को, परिपक्व ओवेरी को ही फल कहते हैं। फल के प्रकार याद रखिए, सत्य फल, इन फलों के निर्माण में सिर्फ अंडाशय भाग लेता है, जैसे आम, मटर, ये सभी सत्य फल हैं। असत्य फल जो होते हैं, इन फलों के निर्माण में अंडाशय के अतिरिक्त पुष्पासन, बाह्य दल आदि सभी भाग लेते हैं, जैसे सेब, नाशपाती, कटहल, काजू आदि।
गर्भवती महिला को भोजन से प्रतिदिन लगभग कितनी मात्रा में आयरन मिलनी चाहिए? कितनी दोस्तों? 40 मिलीग्राम are, आ, इनको आयरन मिलनी चाहिए। ये सभी देखिए फल हैं, उनके खाने योग्य भाग हैं, इनको आप याद रखिएगा, पूछता है। सेब का पुष्पासन, नाशपाती का खाने योग्य भाग पुष्पासन, आम का मध्य फल भित्ति खाया जाता है, लीची का एरिल भाग खाया जाता है, अमरूद का फल भित्ति एवं बीजांडसन खाया जाता है, पपीता का मध्य फल भित्ति खाया जाता है, नारियल का भ्रूणपोष, अनार का रसीले बीज चोल खाए जाते हैं और अंगूर का फल भित्ति खाया जाता है, टमाटर का फल भित्ति एवं बीजांडसन खाया जाता है। पादप हार्मोन भी पूछेगा, बहुत महत्वपूर्ण है। ऑक्सिन जो हार्मोन होता है या तने की वृद्धि में, ये वृद्धि हार्मोन होता है ऑक्सिन, तने की वृद्धि में सहायक होता है। पत्तियों के झड़ने और फलों के गिरने पर यह नियंत्रण रखता है। यह खरपतवार को भी नष्ट करता है। जिब्रेलिन यह प्रमुख रूप से पौधों की लंबाई में ही वृद्धि करता है। यह भी एक वृद्धि हार्मोन। साइटोकाइनिन दोस्तों क्षारीय प्रकृति का हार्मोन होता है जो मुख्य रूप से कोशिका विभाजन एवं विकास में मदद करता है, साइटोकाइनिन। एथिलीन दोस्तों यह फलों को पकाने वाला हार्मोन होता है, एथिलीन। एफसीसी की यह बीजों के सुसुप्तावस्था में बनाया रहता है, बीजों को क्या करता है, सुसुप्तावस्था में बनाए रखता है। फ्लोरिजेंस दोस्तों क्या होता है, पत्ती में यह बनता है। फूलों को खिलाने में, ये फूल जो खिलते हैं उनमें फ्लोरिजेंस, फ्लोरी, फ्लोर से याद रखिएगा, फ्लावर से याद रखिएगा, इसीलिए इसे फूल खिलाने वाला हार्मोन भी कहा जाता है फ्लोरिजेंस को। एल्केलाइड्स क्या होता है, एल्केलाइड्स होते हैं नाइट्रोजन युक्त कार्बनिक पदार्थ, स्वाद में कड़ुआ होता है या बीज, छाल, पत्तियों आदि में पाए जाते हैं। Atropine, nicotine, caffeine, reserpine, quinine, morphine आदि ये सभी एल्केलाइड्स हैं। मानव आंखों की पुतली जिस एल्कलाइड के अति तनु विलयन से फैलाई जाती है दोस्तों क्या है, एट्रापीन, याद रखिएगा। एट्रापिन एट्रोपा बेलाडोना पौधे की जड़ से प्राप्त है। किससे? एट्रोपा बेलाडोना की जड़ से प्राप्त होता है। कुनैन दोस्तों आपको पता हो मलेरिया के इलाज में प्रयोग किया जाता है। सिनकोना जो पेड़ है उसके छाल से प्राप्त होता है कुनैन। सिनकोना की छाल से प्राप्त औषधि को मलेरिया उपचार के लिए प्रयुक्त किया जाता था। जिस कृत्रिम औषधि ने इस प्राकृतिक उत्पाद को प्रतिस्थापित किया है वह यह भी पूछा जाता है क्लोरोक्विन ने, यह कृत्रिम है। मॉर्फिन दोस्तों यह भी एक एल्कलाइड है। मॉर्फिन पोस्ते के बिना पके फलों से प्राप्त, क्या पोस्ते के जो पोस्ता होता है उसके बिना पके फलों से प्राप्त होता है। दर्द एवं नींद में इसका प्रयोग होता है। तंबाकू की पत्तियों में क्या पाया जाता है दोस्तों? निकोटीन पाया जाता है। चाय एवं कॉफी का उत्तेजक गुण का जो कारण है कैफीन पाया जाता है, ठीक। चाय एवं कॉफी दोनों में पाया जाता है, ठीक। इसके अलावा कॉफी में केवल थीन पाया जाता है, कॉफी में थीन भी पाया जाता है, लेकिन चाय और कॉफी दोनों में कैफीन पाया जाता है। व्याख्या, चाय पत्तियों से एवं कॉफी बीजों से मिलती है। चाय पत्तियों से प्राप्त होती है, कॉफी बीजों से मिलती है। रेसरपीन नामक रक्तचाप औषधि किस पौधे से प्राप्त होती है? राउल्फिया सर्पेंटाइन्स। रक्तचाप औषधि रेसरपीन क्या है? रक्तचाप औषधि किससे पाई जाती है? राउल्फिया सर्पेंटाइन से।
रेसरपिन अधिक रक्तचाप को कम करता है जो राउल्फिया सर्पेंटाइन की जड़ में मिलता है। चाय का रंग एवं इसका तीखा स्वाद किसका कारण क्या है दोस्तों? टैनिन, ठीक है। तीखा स्वाद होता है चाय का, अगर आप चाय की पत्ती का सेवन ही करें, बाद में उस दूध और चीनी वगैरह मिलाकर मीठा बना देते हैं, स्वाद युक्त बना देते हैं। चाय की पत्तियों में क्या पाया जाता है? टैनिन पाया जाता है। यह स्वाद में कड़ुआ व तीखा होता है, यह कच्चे फलों में अधिक पाया जाता है। ये छाल व पत्तियों में पाए जाते हैं। इसका प्रयोग चमड़े को सख्त बनाने, स्याही एवं औषधि बनाने में होता है। हींग एवं तारपीन का तेल क्या है दोस्तों? ये रेजिन है। कुछ शंकु पौधों से रेजिन निकाला जाता है। हींग फेरुला एसे फोटिडा की जड़ में एवं तारपीन का तेल चीड़ के तने से प्राप्त होता है। याद रखिएगा, रेजिन का प्रयोग चमड़ा, औषधि, पेंट, वार्निश, तारपीन का तेल आदि में होता है। प्राकृतिक रबड़ को कुछ विशिष्ट जाति के पौधों से निकले दूध से बनाया जाता है, जिसे क्या कहते हैं? लैटेक्स कहते हैं। तो लैटेक्स उस वृक्ष का पौधों का नाम है। हैवेया ब्राजिलियंस तथा फाइकस स्टालिया पौधे से निकले दूध से रबड़ बनती है। रबड़ आइसोप्रीन का बहुलक है। किसका? आइसोप्रीन का बहुलक है। जड़, पत्ती एवं फूल में अफीम पौधों के फूल भाग से प्राप्त होती है। जड़, पत्ती एवं फूल में अफीम पौधे के फूल से प्राप्त होती है। ऑप्शन दिया रहेगा कि अफीम कहाँ से प्राप्त होती है, जड़ से, पत्ती से या फूल से, तो फूल भाग से अफीम प्राप्त होती है। हशीश पौधे के तने तथा नर पुष्पक्रम के निस्राव से प्राप्त होती है। इसके अलावा तारपीन का जो तेल है किस वृक्ष से निकाला जाता है आपको पता है, चीड़ से। चीड़ के पेड़ से पेड़ से तारपीन का तेल, देवदार के पेड़ से सेड्रस तेल प्राप्त किया जाता है। लौंग कहाँ से प्राप्त किया जाता है? फूल की कली से। लौंग के तेल का प्रमुख घटक क्या है? यूरेनॉल। दांत का दर्द दूर करने में लौंग के तेल का उपयोग होता है। दालचीनी पेड़ के किस भाग से प्राप्त की जाती है दोस्तों? छाल से। कॉफी पाउडर के साथ मिलाए जाने वाला चिकोरी चूर्ण प्राप्त होता है जड़ों से। व्याख्या, चिकोरी एस्टोरिसी कुल के सिकोरियम इंटीबसी की जड़ों को पीसकर पाउडर के रूप में बनाया जाता है। अब भाई एग्जाम पॉइंट्स तेजी से देख लेते हैं, हालाँकि थोड़ा लंबा वीडियो हो गया, लेकिन आप सोचिए कि जीव विज्ञान एक अपने आप में सबसे बड़ा पोर्शन है। सभी परीक्षाओं में सबसे ज्यादा प्रश्न यहीं से पूछे जाते हैं, तो इसलिए आपके बहुत लाभ का है। चलिए तेजी से पढ़ देते हैं। शरीर में सबसे मजबूत तत्व दांतों का क्या होता है? एनेमल भाग। सबसे मजबूत तत्व क्या होता है शरीर में? दांतों में जो एनामेल होता है वो। मनुष्य में लिंग निर्धारण पुरुष के क्रोमोसोम पर निर्भर करता है, न कि स्त्रियों के क्रोमोसोम से। बच्चों में हृदय की धड़कन वयस्क व्यक्ति से अधिक होती है।
तो बच्चों में हृदय की जो धड़कन दर है वो व्यक्त वयस्क व्यक्ति से अधिक होती है। वयस्क व्यक्ति या सामान्य मनुष्य का जो हृदय है एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है। वहीं बच्चों की बात करें तो जन्म से पहले अर्थात गर्भावस्था में लगभग 150 बार एक मिनट धड़कता है और जन्म होने के बाद बच्चों में लगभग 100 से 100 से लेकर 130 तक एक मिनट में 100 से लेकर 130 बार तक धड़कता है। तो बच्चों में मनुष्य से ज्यादा अधिक होती है। जीवन की उत्पत्ति के समय ऑक्सीजन नहीं था। कौन सा तत्व नहीं था जीवन की उत्पत्ति के समय? तो दोस्तों ऑक्सीजन नहीं था। ऑक्सीजन जब आया तभी जीवन की उत्पत्ति संभव हुई। मनुष्य का हृदय कितना कोष्ठीय में हमने आपको बताया था पिछले वीडियो में रसायन वाले में, कितना कोष्ठी होता है? चार कोष्ठी होता है। यीस्ट का प्रयोग देखिए, हमारा कोई वीडियो आप छोड़िएगा मत, चाहे छोटा है चाहे बड़ा है, आप देखिएगा जरूर। यीस्ट का प्रयोग डबल रोटी बनाने में, तो डबल रोटी बनाने में किसका प्रयोग होता है? यीस्ट का। पेनिसिलिन नामक प्रतिजैविक कवक से मिलता है। मनुष्य के रक्त में हीमोग्लोबिन पाया जाता है जिसमें लोहा पाया जाता है। कवक और जीवाणु अपघटक का काम करते हैं। अपघटक का काम कौन करते हैं? कवक और जीवाणु। लौंग फूल की कली से प्राप्त होता है। कहां से? फूल फूल की कली से, एक प्रकार से फूल से। हीरोइन अफीम पोस्ता से प्राप्त होती है। केसर मसाला बनाने में पौधों का वर्तिकाग्र भाग काम में आता है। केसर का मसाला बनाने में पौधों का वर्तिकाग्र काम में आता है। जाइलम फ्लोएम दो भाग होते हैं पत्तों के। तो जाइलम का कार्य क्या होता है? ऊतक जड़ों से अवशोषित जल एवं खनिज लवणों को पौधे के विभिन्न भागों तक यह पहुंचाता है। और फ्लोएम क्या होता है? इसका मुख्य कार्य पत्तियों द्वारा बनाया गया भोजन पौधों के अन्य भागों में पहुंचाना। तो फ्लोएम का संबंध पत्तियों से होता है। पत्तियों द्वारा बनाया गया भोजन पौधे के अन्य भागों में पहुंचाता है। जो प्रकाश संश्लेषण क्रिया होती है उसमें फ्लोएम का कार्य होता है जो भोजन बना है उसको अन्य भागों तक पहुंचाना। वहीं जाइलम क्या होता है? ये ऊतक जड़ों से अवशोषित जल एवं खनिज लवणों को पौधे के विभिन्न भागों में पहुंचाता है तने के माध्यम से। शरीर में ताप का नियमन मस्तिष्क के हाइपोथैलेमस नामक अंग से प्राप्त होता है। वनस्पति तथा जंतु किसी प्रदेश या क्षेत्र में पाए जाने वाले पेड़ पौधे को फ्लोरा कहते हैं, जबकि उस क्षेत्र के जंतु को फौना कहते हैं, फ्लोरा एंड फौना। प्रकाश संश्लेषण एक उपचयन अपचयन क्रिया है। ठीक है, क्या है? उपचयन अपचयन दोनों क्रिया है। इसमें जल का उपचयन होता है, ऑक्सीडेशन होता है, ऑक्सीजन के बनने में तथा कार्बन डाइऑक्साइड का अपचयन शर्करा के निर्माण में होता है। तो जल का जो ऑक्सीडेशन होता है इससे ऑक्सीजन का निर्माण होता है, कार्बन डाइऑक्साइड का अपचयन जो होता है उससे शर्करा ग्लूकोज का निर्माण होता है। प्रकाश संश्लेषण में कार्बन डाइऑक्साइड गैस भाग लेती है जबकि ऑक्सीजन गैस विमुक्त होती है। पूछता है प्रकाश संश्लेषण में क्या क्या भाग लेता है, तो कार्बन डाइऑक्साइड भाग लेती है, ऑक्सीजन भाग नहीं लेता, याद रखिएगा।
प्रकाश संश्लेषण की क्रिया लाल एवं नीले प्रकाश में सबसे अधिक होती है। किसमें? लाल और नीले में सबसे अधिक होती है। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में सूर्य प्रकाश की विकिरण ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करता है। सूर्य प्रकाश क्या होता है? इसकी जो विकिरण ऊर्जा होती है वो रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित होती है। लाइकेन कवक और शैवाल दोनों से मिलकर बनती है। कवक और शैवाल मिलकर लाइकेन का निर्माण करते हैं। इसमें कवक तथा शैवालों का संबंध परस्पर सहजीवी जैसा होता है। कवक जल, खनिज लवण, विटामिन आदि शैवाल को देता है और शैवाल प्रकाश संश्लेषण की क्रिया द्वारा कार्बोहाइड्रेट का निर्माण कर कवक को देता है। तो दोनों एक दूसरे का सहयोग करते हैं विकास में। लाइकेन क्या होता है? वायु प्रदूषक के संकेतक होते हैं। जहाँ वायु प्रदूषण अधिक होता है वहाँ पर लाइकेन नहीं उगते हैं। तो लाइकेन क्या है? वायु प्रदूषण के संकेतक। लिटमस पेपर रोसेला नामक लाइकेन से मिलती है, जिससे अम्ल और क्षार का पता लगाते हैं लिटमस पेपर। बंडा, प्याज, आलू, अदरक, हल्दी ये सभी तना है। गाजर, सलजम, चुकंदर, मूली ये सभी जड़ के उदाहरण हैं। जीवाणु की खोज किसने की थी? ल्यूवेनहॉक के। राइजोबियम नामक, ये सभी पूछे गए प्रश्न हैं दोस्तों exams में, तो आप एक बार मैं इसीलिए पढ़ रहा हूं, याद रखिएगा। राइजोबियम नामक बैक्टीरिया दलहनी फसलों के जड़ में पाया जाता है, याद रखिएगा, दलहनी फसलों के, जो वायुमंडल की नाइट्रोजन लेकर नाइट्रेट में बदल देता है, जिससे पौधों की नाइट्रोजन आवश्यकता पूर्ण होती है। बैक्टीरिया भूमि की उर्वरता को बढ़ाते हैं। लैक्टोबैसिलस बैक्टीरिया दूध से दही बनाने में योगदान देता है। वायरस की रचना में प्रोटीन के आवरण से घिरा न्यूक्लिक अम्ल डीएनए व आरएनए। वायरस क्या होता है? रचना में प्रोटीन के आवरण से घिरा न्यूक्लिक अम्ल या डीएनए या फिर आरएनए होता है। वायरस याद रखिए, पादप वायरस में मुख्यतः आरएनए तथा जंतु वायरस में मुख्यतः डीएनए पाया जाता है। डीएनए आनुवांशिक गुणों को माता पिता से संतानों में पहुंचाते हैं, जबकि आरएनए का कार्य का प्रोटीन संश्लेषण है। अग्नाशय यकृत के बाद शरीर की सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथि है। मिश्रित ग्रंथि मतलब जो अंतःस्रावी बहिःस्रावी दोनों है, ठीक। तो दूसरी सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथि है। यह एक साथ अंतःस्रावी और बहिःस्रावी ग्रंथि है। इससे अग्नाशयी रस निकलता है। लैंगरहैंस की दीपिका यह क्या करती है? इंसुलिन और ग्लूकेगॉन नामक हार्मोन का स्रावण करती है। इंसुलिन रक्त में शर्करा की मात्रा को, ग्लूकोज की मात्रा को नियंत्रित करता है। इसके अल्प स्रावण से मधुमेह रोग हो जाता है। इसमें रक्त में ग्लूकोज की मात्रा बढ़ने लगती है। इंसुलिन के अधिक स्रावण से हाइपोग्लाइसीमिया रोग हो जाता है, जिससे जनन क्षमता एवं दृष्टि ज्ञान की कमी हो जाती है। तो ज्यादा और कम दोनों ही नुकसानदेह है। शरीर का सबसे बड़ा अंग जो है दोस्तों वो त्वचा होता है। शरीर पर त्वचा की मोटाई सभी जगह एक समान नहीं होती है, याद रखिएगा। पैरों के तलवे एवं हथेलियों की त्वचा सबसे मोटी होती है और आंखों की पलकों की त्वचा सबसे कम मोटी होती है। त्वचा के द्वारा ताप, शीत, स्पर्श, पीड़ा तथा दाब की अनुभूति करते हैं। हमारे होंठ में तेल ग्रंथियां नहीं होती हैं, होंठ में तेल ग्रंथियां नहीं होती हैं, इसलिए ठंडे मौसम में सबसे पहले होठ ही फटते हैं। मानव त्वचा को रंग देने वाला वर्णक कौन सा है? मेलानिन। त्वचा की सबसे ऊपरी परत को क्या कहते हैं? एपिडर्मिस। एक बात याद रखिएगा, मेलानिन की कमी से दोस्तों लोग गोरे हो जाते हैं। मेलानिन पर्याप्त मात्रा में तो लोग सांवले और बहुत ज्यादा मात्रा में तो काले होते हैं। त्वचा की सबसे ऊपरी परत को क्या कहते हैं? एपिडर्मिस कहते हैं। अश्रु का स्रावण लैक्राइमल ग्रंथियां करती हैं। अश्रु का स्रावण कौन सी ग्रंथियां? लैक्राइमल ग्रंथियां। हाइड्रोफाइट एक जलीय पौधा है या जलीय पौधों को हाइड्रोफाइट कहते हैं। धमनी रुधिर को हृदय से अंगों की ओर ले जाती है और जबकि शिरा रुधिर को अंगों से हृदय में आता है, ठीक है ना। अंग हृदय, तो धमनी क्या करेगी? रुधिर को हृदय से अंगों की तरफ ले जाएगी और शिरा क्या करेगी? रुधिर को अन्य अंगों से हृदय में लाती है। एंट्रोजन, एस्ट्रोजन व प्रोजेस्ट्रॉन, एस्ट्रोजन प्रोजेस्ट्रॉन ये स्त्री सेक्स हार्मोन है। पूछता है कौन स्त्री सेक्स हार्मोन है, कौन पुरुष सेक्स हार्मोन है। बर्ड फ्लू बीमारी H five N one virus से फैलती है। स्वाइन फ्लू बीमारी H one N one virus से फैलती है। मैमथ पूर्वज है किसका? हाथी का। डायनासोर क्या थे? मेसोजोइक सरीसृप। कब? मेसोजोइक सरीसृप थे। पांडा भी उसी कुल का है जिस कुल का है भालू, दोनों एक, एक ही कुल के हैं। जीनोम चित्रण का संबंध किससे है दोस्तों? जीन्स के चित्रण से। कौन सा हार्मोन लड़ो, कौन सा हार्मोन, सॉरी यहाँ सा हार्मोन लिख दिया है, कौन सा हार्मोन लड़ो या उड़ो हार्मोन कहते हैं किसको? एड्रीनेलिन को। एक मनुष्य दुर्घटनाग्रस्त हो जाता है और उसे रक्ताधान की आवश्यकता होती है, किंतु उसके रक्त समूह का परीक्षण करने का समय नहीं है, तो उसे कौन सा रक्त समूह दिया जा सकता है? ओ, क्योंकि यह सर्वत्र दाता है। ओ में एंटीजन एवं आर एच फैक्टर अनुपस्थित होता है, अर्थात आर एच फैक्टर भी नहीं होता है। इसे देने से रक्त का थक्का नहीं बनेगा। प्रोटीनों के पाचन में सहायक एंजाइम है ट्रिप्सिन। एथलीट फुट बीमारी होती है किससे? फफूंद से। रानी खेत बीमारी संबंधित है मुर्गियों से। समुद्री घोड़ा क्या है? यह एक मछली है। अमरूद की प्रमुख शर्करा क्या है दोस्तों? फ्रक्टोज। फ्रक्टोज सभी फलों में पाया जाता है। मनुष्य के शरीर में हृदय को एक बार धड़कने के लिए कितना समय लगता है दोस्तों? 0.8 सेकेंड। दिल का दौरा किस कारण होता है? हृदय में रक्त की आपूर्ति में कमी या रक्त न पहुंचने के कारण। उस विटामिन का नाम बताइए जो किसी भी मांसाहारी भोजन में नहीं मिलता है। विटामिन सी किसी भी मांसाहारी भोजन में नहीं मिलता है, प्लस दूध में भी विटामिन सी नहीं मिलता है दोस्तों। उस विटामिन का नाम बताइए जो किसी भी मांसाहारी भोजन में। दुग्धजनक हार्मोन का स्रावक कहाँ पर होता है? दुग्धजनक हार्मोन जो है उनका स्रावण पीयूष ग्रंथि में होता है। टमाटर का लाल रंग किस पिगमेंट कारण होता है? लाइकोपीन कारण। पौधों में बैगीन, बैगनी रंग किससे उत्पन्न होता है? एंथोसाइनिन पिगमेंट से, एंथोसाइनिन से, ठीक है, ये पिगमेंट है। सेब के फल में लाल का कारण है एंथोसाइनिन। संतृप्त वसा के लगातार सेवन से कौन सा रोग होता है? एथेरोस्क्लेरोसिस।
वृक्ष की आयु वर्षों में निर्धारित की जाती है, इसमें वार्षिक वलयों की संख्या के आधार पर, जो तनों पर वार्षिक वलय होते हैं उनकी संख्या के आधार पर उनका आयु वर्ष बताते हैं। बायोडीजल बनाने में किस वनस्पति का प्रयोग किया जाता है? रतन जोत या जेट्रोफा का। विटामिन के का रासायनिक नाम नेफ्थेक्विनोन, विटामिन बी सिक्स का रासायनिक नाम पायरिडिक्सिन, पायरिडॉक्सिन। फ्लोरोसोसिस रोग का क्या लक्षण है? दांत चितकबरे हो जाते हैं फ्लोरोसिस में। शिशुओं में सर्वप्रथम कौन सा दांत निकलता है? मध्यवर्ती इंसाइजर। हिपेरिन नामक प्रोटीन का निर्माण कहाँ होता है दोस्तों? यकृत में, ठीक है, ये रक्त में पाए जाते हैं। पेशियों में थकावट किसके जमा होने से होता है? लैक्टिक अम्ल के कारण। रुधिर को कई लोग यूरिया लगा देते हैं, गलत हो जाता है। रुधिर को वाहिनियों में जमने से कौन रोकता है? हिपेरियन, हिपेरिन। रक्तदाब मापने का उपकरण है स्पिग्नोमेनोमीटर। नेत्रदान में नेत्र का कौन सा भाग दान किया जाता है? तो कार्निया। मनुष्य में भ्रूण का पोषण किसके द्वारा होता है? प्लेसेंटा के द्वारा। नेबुलाइजर क्या होता है? एक फेस मास्क के द्वारा दवा को धुंध के रूप में प्रस्तुत करता है नेबुलाइजर। पौधे नाइट्रोजन किस रूप में ग्रहण करते हैं? नाइट्रेट्स के रूप में। पूछता है प्रोटीन तथा कैलोरी दोनों की कमी से होता है मेरेमस रोग, और सिर्फ प्रोटीन की कमी से क्वासर कोर। मेरेमस रोग के लक्षण है कमजोर शरीर, धसी हुई आंखें, दुर्बल चेहरा एवं सिकुड़ा हुआ शरीर। क्वासर रोग होता है प्रोटीन की कमी से। क्वासर कोर रोग के लक्षण है शरीर में सूजन आना, हाथ पैर कमजोर तथा पेट बाहर निकल आता है। कौन सा तत्व वृक्क में पथरी को बनने से रोकता है? मैग्नीशियम। कौन सा खनिज तत्व अधिकतर एंजाइम्स का संगठक होता है? जिंक। रिक्त के जमने में सहायक खनिज तत्व है कैल्शियम। किस खनिज तत्व की कमी से क्रिटिनिज्म, मंद बुद्धि एवं बौना रोग हो जाता है? तो आयोडीन कमी से। हृदय की धड़कन को नियंत्रित करने के लिए आवश्यक तत्व है पोटेशियम, याद रखेगा, धड़कन को नियंत्रित करने के लिए। रक्त दाब को नियंत्रित करने के लिए पूछेगा तो सोडियम, ठीक, नोट कर लीजिएगा। सिलिकोसिस क्या है? फेफड़े संबंधित बीमारी है। सिलिका कणों से सिलिकोसिस रोग होता है। सांस द्वारा सिलिका कणों के फेफड़ों में पहुंचने के कारण यह रोग होता है। इसके बचाव के लिए खानों में काम करने वाले को एल्युमिनियम चूर्ण सूंघने को दिया जाता है, याद रखिएगा। एल्युमिनियम चूर्ण के कारण सिलिका कण निष्क्रिय हो जाता है और फेफड़े में अपना प्रभाव नहीं डाल पाता है। इटाई इटाई रोग किसके दीर्घकालीन विषाक्तन से होता है? तो कैडमियम के। इटाई इटाई रोग कैडमियम प्रदूषण से होता है। यह अस्थि एवं जोड़ों की बीमारी है। ब्लू बेबी नामक बीमारी पीने वाले जल में किसके अधिक विद्यमान होने के कारण होती है? नाइट्रेट के। यह बीमारी पेयजल में नाइट्रेट की अधिकता से होती है। इसमें नवजात शिशु नीला पड़ जाता है। मिनी मा, मीना माता रोग पारा की पारा से होता है। शरीर में पारा की अधिकता के कारण होता है। ब्लैक फुट बीमारी दोस्तों आर्सेनिक से होती है। यदि मूत्र में एल्बुमिन आ रहा हो तो व्यक्ति के किस अंग के फेल हो जाने से पीड़ित होने की संभावना होती है? किडनी, ठीक है, तो एल्बुमिन की इसीलिए जांच होती है। ट्यूमर की पहचान हेतु प्रयुक्त रेडियोधर्मी समस्थानिक कौन सा है?
आर्सेनिक 74। इबोला नामक बीमार, बीमारी होती है वायरस से, ठीक है, इबोला, इबोला वायरस। यह बीमारी पहले जंगली जानवरों और चमगादड़ों में होती थी, इनसे यह मनुष्यों में फैल जाती है। अफ्रीका के कांगो देश में स्थित इबोला नदी, नदी के नाम पर ही इस वायरस का नाम इबोला वायरस पड़ा। हाल में केरल इससे कुछ वर्षों पहले प्रभावित था। बीएमडी बोन मिनरल डेंसिटी परीक्षण किया जाता है पहचान करने के लिए ऑस्टियोपोरोसिस की। ऑस्टियोपोरोसिस क्या है? अस्थि रोग है। ऑस्टियो का अर्थ होता है अस्थि और पोरोसिस का अर्थ होता है कमजोर या मुलायम या छिद्र युक्त, अर्थात जिस बीमारी से हड्डियाँ कमजोर होने लगती हैं, हड्डियों का घनत्व कम होने लगता है एवं अस्थि मज्जा की संरचना में ह्रास से हड्डियाँ कमजोर हो जाती हैं तथा टूटने का खतरा बढ़ जाता है। इसके उपचार के लिए डॉक्टर की सलाह से कैल्शियम एवं विटामिन डी लेना चाहिए। शराब का सेवन न करें और नमक कम खाएं। बोन डेंसिटोमीटर हड्डी सघनता जांच यंत्र की सहायता से अस्थि खनिज सघनता की जांच करने के बाद, अर्थात बोन मिनरल, मिनरल डेंसिटी की जांच करने के बाद ऑस्टियोपोरोसिस की पहचान की जा सकती है। ऑस्टियोपोरोसिस होने पर बीएमडी में कमी आ जाती है। भोजन में विटामिन, प्रोटीन, विटामिन डी एवं कैल्शियम की कमी है इसका कारण। अस्थि संबंधित अन्य रोग हैं ऑस्टियोमलेशिया, रिकेट, रिकेट्स जिसको कहते हैं ऑस्टियोपोरोसिस अर्थात रायरिस वैस्कुलर निक्रोसिस। वे जंतु जो अपना भोजन केवल पौधों से प्राप्त करते हैं शाकाहारी कहलाते हैं। मांसाहारी आप जानते हैं किसे कहते हैं, और सर्वाहारी जो दोनों से प्राप्त करते हैं। मेढक किस वर्ग में आता है? एम्फीबिया वर्ग में। यह कोल्ड ब्लड एनिमल होता है, एम्फीबिया वर्ग में आता है। एम्फीबिया वर्ग के सभी प्राणी जो होते हैं उभयचर होते हैं और असमतापी होते हैं। उभयचर अर्थात जो जल और स्थल दोनों पे चल सकें। इसमें श्वसन क्लोम, त्वचा एवं फेफड़ों द्वारा होता है। श्वसन किसके द्वारा? क्लोमो, त्वचा एवं फेफड़ों द्वारा होता है। इस वर्ग के जीवों के हृदय तीन वेशमी, दो आलिंद और एक नीले होता है, अर्थात तीन कोष्ठ होते हैं हृदय में। इंसुलिन हार्मोन्स का स्रावण होता है लैंगरहैंस की दीपिका के द्वारा। अभी आपने देखा। रक्त ग्लूकोज स्तर सामान्यतः व्यक्त किया, व्यक्त किया जाता है मिलीग्राम प्रति डेसीलीटर में रक्त ग्लूकोज व्यक्त किया जाता है। तो इंसुलिन द्वारा रक्त में ग्लूकोज को नियंत्रित किया जाता है। इंसुलिन अग्नाशय के भाग लैंगरहैंस की दीपिकाओं द्वारा स्रावित हार्मोन है। रक्त में शर्करा की मात्रा भोजन के पूर्व यही चेक किया जाता है, 70 से 100 मिलीग्राम प्रति डेसीलीटर तथा भोजन के 2 घंटे बाद 140 मिलीग्राम प्रति डेसीलीटर से अगर अधिक हो जाए तो मधुमेह की डायबिटीज की पुष्टि होती है। इंसुलिन की अधिक मात्रा हाइपरग्लाइसीमिया रोगी में बेहोशी के लक्षण प्रकट करती है, जबकि इंसुलिन की कम मात्रा होने पर रोगी को बेचैनी, सिरदर्द, तेज धड़कन के लक्षण आते हैं। दूध को पचाने वाला एंजाइम कौन सा है दोस्तों? रेनिन, हमने चर्चा किया था। प्राकृतिक चयन के सिद्धांत का प्रतिपादन किसने किया था? चार्ल्स डार्विन ने। मृदा की उर्वरकता को बनाए रखने के लिए जो विधि अपनाई जाती है उसे कहते हैं फसल चक्र।
लाख क्या है? एक कीट के शरीर से निकला हुआ स्राव है। रिवर फॉर लाइफ विश्व वन्य जीव कोष द्वारा डॉल्फिन को बचाने है। देखिए, लाख पूछता है किसी पेड़ के छाल से, तने से, जड़ से, कीट से, तो कीट से। रिवर फॉर लाइफ विश्व वन्य जीव कोष द्वारा डॉल्फिन को बचाने हेतु चलाया जा रहा अभियान है river for life. Mission Indradhanush क्या है? केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने सात टीका अर्थात पोलियो, टिटनेस, कुकुर खांसी, डिप्थीरिया, टीबी, चेचक, हेपेटाइटिस बी योजना जिसमें 2020 तक इन बीमारियों का उन्मूलन करना है। सात टीका कार्यक्रम है। हीनताजन्य रोग जैसे रिकेट्स, बेरी बेरी आदि होते हैं पोषक तत्वों के कमी के कारण। कैंसर किसके होता है? कोशिकाओं की अनियमित अनियमित वृद्धि के कारण या ऊतकों की अनियमित अनियमित वृद्धि के कारण। कैंसर उन सभी अंगों में हो सकता है जिसकी कोशिकाएँ विभाजन की क्षमता रखती हैं। कैंसर होने की सबसे कम संभावना यकृत एवं मस्तिष्क में होती है, सबसे कम संभावना, क्योंकि वयस्कावस्था में इनकी कोशिकाओं में विभाजन नहीं या न के बराबर होता है। ए बी रक्त समूह के व्यक्ति को यूनिवर्सल रेसिपिएंट सर्वग्राही कहते हैं, उसके रक्त में एंटीबॉडी न पाए जाने के कारण। ठीक है, पूछेगा एंटीजन न पाए जा कारण, न पाए जाने के कारण या एंटीबॉडी न पाए जाने के कारण, तो इसमें एंटीबॉडी नहीं पाया जाता, एंटीजन दोनों पाए जाते हैं। बेकरी में ब्रेड बनाने के लिए यीस्ट का प्रयोग किया जाता है, ब्रेड को मुलायम और लचीला बनाने के लिए। धमनियों तथा शिराओं में रक्त क्यों नहीं जमता है? तो हिपेरिन कारण। रक्त का रंग लाल दिखाई पड़ता है हीमोग्लोबिन कारण। मानव मूत्र का पीला रंग होता है यूरोक्रोम वर्णक की उपस्थिति के कारण। एफ्लाटॉक्सिन नामक खाद्य विषाक्तता होती है कवक के कारण। मकड़ी कीट से भिन्न है, मकड़ी में आठ टांगे पाए जाने के कारण। ये सबसे छोटा सबसे बड़ा जो है जीव विज्ञान क्षेत्र में उसका लिस्ट दिया हुआ है, इसको आप देख लीजिएगा। इसका मैं उपलब्ध करा दे रहा हूं आपको पूरा पीडीएफ। सबसे बड़ा पक्षी शुतुरमुर्ग पक्षी, सबसे छोटा पक्षी हमिंगबर्ड, सबसे बड़ा वर्तमान जंतु नीली वेल है, सबसे छोटा जंतु अमीबा है, सबसे बड़ा स्थलीय जंतु हाथी है, सबसे छोटा स्तनधारी छुछुंदर है, सबसे लंबा स्तनधारी जिराफ है, सबसे बड़ा सर्प अजगर है, सबसे बड़ा पुष्प रेफ्लिसेया है, सबसे छोटा पुष्प वुल्फिया है, सबसे बड़ी डब्ल्यूबीसी मोनोसाइट है, सबसे छोटी डब्ल्यूबीसी यानी सफेद रक्त कणिका लिम्फोसाइट है, सबसे बड़ी शिरा इंफीरियर वेना केवा है, सबसे बड़ी धमनी एब्डोमिनल एरोटा है, सबसे बड़ी ग्रंथि यकृत है, सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि दोस्तों थायराइड ग्रंथि है। शैवालों से जो विभिन्न प्रश्न पूछे जाते हैं, शैवालों के अध्ययन को फाइकोलॉजी कहते हैं। शैवाल प्रायः पर्णहरिम युक्त संवहन ऊतक रहित स्वपोषी सेलुलोज भित्ति वाले होते हैं। ये अधिकांशतः जलीय होते हैं, ठीक है, समुद्री तथा अलवण जलीय दोनों ही।
अर्थात ये सभी प्रकार के जलों में एक प्रकार से पाए जाते हैं। इसमें खाद्य पदार्थ प्रायः मंड के रूप में संचित रहता है। ये प्रकाश संश्लेषण क्रिया से भोजन का निर्माण करते हैं। साइनोबैक्टीरिया कहलाते हैं नील हरित शैवाल, इनको साइनोबैक्टीरिया भी कहते हैं। ऐसा माना जाता है कि इनके कारण पृथ्वी वायुवीय हो पाई, साइनोबैक्टीरिया के कारण। वायुमंडल के निर्माण का श्रेय इन्हीं को दिया जाता है, याद रखिएगा। नॉस्टॉक साइनोबैक्टीरिया मिट्टी में रहकर नाइट्रोजन स्थिरीकरण का कार्य करते हैं, याद रखिएगा। नॉस्टॉक साइनोबैक्टीरिया ये मिट्टी में पाए जाते हैं और नाइट्रोजन स्थिरीकरण का कार्य करते हैं। साइनोबैक्टीरिया अर्थात असाधारणतः प्रकाश संश्लेषी जीवधारी होते हैं। शैवाल ताजे जल, समुद्री जल, गर्म जल के झरनों, नमी युक्त स्थानों, भीगी मिट्टी, कीचड़, नदियों, तालाबों, पेड़ के तनों, चट्टानों आदि में पाए जाते हैं। शैवालों का उपयोग भोजन के रूप में, व्यवसाय में, कृषि क्षेत्र, अनुसंधान, औषधि के रूप में होता है। शैवालों में कार्बोहाइड्रेट, कार, अकार्बनिक पदार्थ तथा विटामिन्स जैसे ए, सी, डी आदि प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं, जिस कारण इनका प्रयोग भोजन के रूप में होता है। लेमिनेरिया नामक समुद्री शैवाल से आयोडीन पाया जाता है। नॉस्ट कहाँ से? लेमिनेरिया नामक समुद्री शैवाल से। नॉस्टॉक, एनाबीना आदि शैवाल वायुमंडल के नाइट्रोजन का स्थिरीकरण करते हैं। अंतरिक्ष यात्री अंतरिक्ष में अपने साथ क्लोरेला नामक शैवाल को ले जाते हैं। इससे प्रोटीन युक्त भोजन, जल और अन्य जो पोषक पदार्थ हैं वो उनकी प्राप्ति होती है। ये सभी इंस्टीट्यूट हैं जो पूछे जाते हैं बार बार, इनको जूम करके आप लोग एक बार पढ़ लीजिए। तो ये रहा पूरा जीव विज्ञान। पूरा जीव विज्ञान, इससे अधिक, इससे अतिरिक्त तो कुछ पूछा नहीं जाएगा। सभी परीक्षाओं में सिर्फ यहीं से प्रश्न पूछे जाते हैं। एक आध प्रश्न, एक दो प्रश्न अगर पूछ लिया जाता है तो अलग बात है, वरना यहीं से प्रश्न पूछे जाएंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।